सबसे पहला प्रश्न है कि 1 जनवरी 2022 को अंडर 19 एशिया कप खिताब किसने जीता? भारत ने जीता, ये ध्यान रखिएगा, भारत ने जीता अंडर 19 एशिया कप। चौंसठवां स्थापना दिवस किसने मनाया? चौंसठवां स्थापना दिवस डीआरडीओ ने, जिसकी स्थापना 1958 में की गई थी। जनवरी 2022 में 1 जनवरी 2022 को किस देश ने 2026 तक कृत्रिम सूर्य बनाने की घोषणा की है? तो दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया, ये ध्यान रखिएगा। और दक्षिण कोरिया वो पहला देश था जिसने तैरता हुआ शहर भी बनाया था, ये ध्यान रखिएगा। महारानी एलिजाबेथ के नाम पर द्वीप, द्वीपों का नाम बदलने की घोषणा किसने की है? ऑस्ट्रेलिया ने किया था, ये ध्यान रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया ने। आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल इसमें देखिए क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए, यह है कि 2 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने सवारा कड्डू, सवारा कुड्डू है कुड्डू, सवारा कुड्डू जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन किस राज्य में किया? हिमाचल प्रदेश। सवारा कुड्डू हिमाचल प्रदेश। किस राज्य की हाईकोर्ट देश की पहली पेपरलेस अदालत बन चुकी है? पेपरलेस अदालत बन चुकी है केरल, पेपरलेस अदालत बन चुकी है केरल। 2 जनवरी 2022 को साहित्य अकादमी के, साहित्य अकादमी ने किस भाषा के लिए दयाप्रकाश सिन्हा को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 चुना है? तो हिंदी भाषा के लिए। साहित्य अकादमी पुरस्कार का जो हिंदी, हिं, यानी कि हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला है? दयाप्रकाश सिन्हा को। और अगर इंग्लिश की बात करें तो नामिता गोखले, ये दोनों याद रखिएगा, ठीक है, नामिता गोखले। और इसके बाद एक प्रश्न और बनता है, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि शौचालय की स्थिति सुधारने के लिए राइट टू पी अभियान स्टार्ट किया है किसने? महाराष्ट्र ने। राइट टू पी अभियान महाराष्ट्र ने। बिल्कुल भी आपका समय खराब नहीं होने वाला, बस वीडियो के साथ बने रहिए, वो सभी क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट मिल जाएगी जो एग्जाम्स में जानना के लिए ज़रूरी है। किस देश में फ्लोरोना संक्रमण का पहला मामला सामने आया है? तो फ्लोरोना, फ्लोरोना, ठीक है, इसराइल, ये बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न यहाँ पे बनता है कि केबीई, केबीई सम्मान से सम्मानित किसे किया गया? अजय कुमार कक्कड़, अजय कुमार कक्कड़ को। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार बाघ, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितने बाघों की मृत्यु हो गई है? तो 126 बाघों की मृत्यु हो गई है, जिसमें सबसे ज़्यादा बाघों की मृत्यु मध्य प्रदेश में देखने को मिला था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि देश का पहला जो कि राज्य, यानी कि कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी युक्त धुआं मुक्त राज्य बन चुका है? Himachal Pradesh, Himachal Pradesh. Better health smoke free अभियान किसने स्टार्ट किया? यानी कि यूके, यूके मतलब ब्रिटेन ने, ठीक है, ब्रिटेन ने स्टार्ट किया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि बिहार विभूति सम्मान से किसे सम्मान किया गया? रोहित कुमार को, रोहित कुमार को। 4 जनवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व ब्रेल दिवस के रूप में मनाया जाता है, ब्रेल दिवस, ठीक है। कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट आई एच यू की खोज किस देश में की गई थी? फ्रांस में की गई थी, फ्रांस में। आगे देखिए नेक्स्ट वन क्या है कि 4 जनवरी 2022 को इस साल शिखर सम्मेलन की मेज़बानी करने के लिए जी सेवन की अध्यक्षता संभाली है। जी सेवन की अध्यक्षता किसने की है? तो जर्मनी ने की है, ये ध्यान रखिएगा, जर्मनी ने। जिला स्तरीय सुशासन सूचकांक वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन चुका है? जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर। स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय जो मिशन है इसके महानिदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? जी कुमार, सॉरी, जी अशोक कुमार, जी अशोक कुमार। सबसे अधिक ओ डी एफ गाँव कौन सा शीर्ष स्थान पर आ? तो तेलंगाना, तेलंगाना, ठीक है।
उसके बाद अगला सवाल बनता है लोसार महोत्सव। लोसार महोत्सव जो कि लद्दाख में, और फोटो पत्रकारिता में किसने रामनाथ गोयनका पुरस्कार जीता है? तो जीसान ए लतीफ़, जीसान ए लतीफ़। उसके बाद यहाँ पे हम आता है नेक्स्ट वन देख सकते हैं, दक्षिण ध्रुव पर एकल यात्रा करने वाली पहली भारतीय मूल की महिला कौन बनी है? हरप्रीत चंडी, हरप्रीत चंडी। ओमिक्रॉन वेरिएंट की जांच के लिए पहली स्वदेशी किट विकसित किया है, जिसका नाम क्या है? ओमीश्योर, ओमीश्योर, ठीक है, ओमीश्योर यहाँ पे करेक्ट होगा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बनता है कि किस राज्य का गंजम जिला अब बाल विवाह मुक्त घोषित किया गया? बाल विवाह मुक्त गंजम जिला कहाँ पे? उड़ीसा में पड़ता है, इसे याद रहेगा, उड़ीसा में। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट के नए टर्मिनल का उद्घाटन किया? Tripura is the right answer, Tripura correct होगा। अब देखिए अगला सवाल क्या है कि 6 जनवरी 2022 को किसने 500 मिलियन डॉलर से इजरायली साइबर सुरक्षा स्टार्टअप सिंपली सिंप्लीफाई, ये ध्यान रहेगा पूछा जा सकता है, सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किया किसने? गूगल ने किया है। मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 किसने दिया गया? तो डेनमार्क को दिया गया था, और अगर व्यक्ति में पूछे तो अनिल प्रकाश जोशी थे, ये ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट सवाल बनता है आईएसए यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल होने वाला अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन है, शामिल होने वाला 102वां देश कौन सा बना है? तो एंटीगुआ और बारबुडा, एंटीगुआ और बारबुडा जो है ये बना है, और 101वां देश था अमेरिका, ये ध्यान रहेगा। भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? हैदराबाद में, हैदराबाद राइट होगा। अगला प्रश्न है कि शीर्ष 10 वैश्विक सूची में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र हवाई अड्डा कौन सा बना है? तो चेन्नई हवाई अड्डा, ये ध्यान रहेगा, चेन्नई हवाई अड्डा। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है, अगला प्रश्न है कि भारत और किस देश ने त्रिकोमाली तेल टैंक फार्म के पुनर्विकास के लिए समझौता किया? भारत और श्रीलंका, त्रिकोमाली श्रीलंका, ठीक है, ये याद रखेंगे। जल संरक्षण प्रयासों में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में किसे चुना गया? उत्तराखंड। जल संरक्षण प्रयासों में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में किसे चुना गया? उत्तर प्रदेश, यहाँ पे सॉरी उत्तर प्रदेश बिल्कुल सही होगा, इसे याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है 9 जनवरी 2000, यानी कि 9 जनवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है भारतीय प्रवासी दिवस। और अगर हम बात करें विश्व प्रवासी दिवस तो आपका 18 दिसंबर होता है, यानी कि पह 9 जनवरी मंथ का पहला 9 जनवरी जो हो गया आपका प्रवासी भारतीय दिवस, और साल का अंतिम जो होता है अट्ठारह, नौ दूना अठारह, अठारह दिसंबर वो होता है विश्व प्रवासी दिवस, ठीक है। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखने की घोषणा की है। खेलो इंडिया गेम्स 2023 जो कि किस राज्य में घोषणा की गई है, किस राज्य में? तो मध्य प्रदेश। आप कमेंट करके बताइए कि 2022 में इसका आयोजन कहाँ पे किया गया, 2022 में इसका आयोजन कहाँ पे किया गया। चलिए इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला सवाल हमारा ये बनता है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने कहाँ परियोजना निरामय शुरू किया? परियोजना निरामय को शुरू किया असम सरकार ने। असम सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने परियोजना निरामय को शुरू किया असम में। उसके बाद विश्व हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है, जबकि राष्ट्रीय के रूप में हम लोग 14 सितंबर को मनाते हैं। राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को। आगे देखते हैं, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 10 जनवरी 2022 को किस राज्य सरकार ने नेपाल सीमा के पास चार गांव को राजस्व गांव घोषित किया है? चार गांव को राजस्व गांव, उत्तर प्रदेश। डेल्टा क्रॉन नामक नया कोविड वेरिएंट कहाँ पाया गया? तो डेल्टा क्रॉन साइप्रस, साइप्रस की राजधानी निकोसिया। 10 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री मोदी ने बाल वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की है। तो ध्यान रखिएगा वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की गई है 26 दिसंबर, ठीक है, 26 दिसंबर करेक्ट होगा। और उसके बाद लोसांग महोत्सव कहाँ मनाया गया? सिक्किम में, जबकि लोसार होता है आपका लद्दाख में। चलिए उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या किया गया? केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर किया गया Ekta Nagar railway station, Ekta Nagar railway station, right. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय युवा दिवस तो आपको पता ही है 12 जनवरी, इसमें बताने की जरूरत नहीं है। रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ ने खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए एक मिशन लॉन्च किया जिसका नाम क्या है? मिशन अमानत, मिशन अमानत। उसके बाद हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? जापान और सिंगापुर, जापान और सिंगापुर। जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कौन सा बन चुका है? कोच्चि, पहला शहर कोच्चि। बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार, बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार किसे मिला? हर्षाली मल्होत्रा, हर्षाली मल्होत्रा, ठीक है। किस बैंक ने एमएसएमई के लिए तत्काल ऋण स्वीकृति पोर्टल लॉन्च किया? फेडरल बैंक, फेडरल बैंक, इसे याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि किस देश के खिलाड़ी क्रिस मॉरिस ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों संन्यास की घोषणा की है? तो क्रिस मॉरिस दक्षिण अफ्रीका करेक्ट होगा। भारत में सबसे पुराने भालू जिसका नाम था गुलाबो का निधन हो गया, वो मध्य प्रदेश में, गुलाबो मध्य प्रदेश में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि 13 जनवरी 2022 को दक्षिण कोरिया के पॉस्को ने किस राज्य में स्टील मिल स्थापित करने के लिए अडानी समूह से समझौता किया? तो गुजरात यहाँ पे करेक्ट होगा, दक्षिण कोरिया के पॉस्को ने, दक्षिण कोरिया के पॉस्को ने। 14 जनवरी 2022 को किस देश ने अपनी पहली राष्ट्रीय सुरक्षा नीति शुरू की है? पहली राष्ट्रीय सुरक्षा नीति पाकिस्तान ने, पाकिस्तान ने शुरू किया। उसके बाद नेक्स्ट वन है किस राज्य यानी कि 14 जनवरी को किस राज्य का कुबलांगी गांव भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव बन चुका है? Kerala is the right answer, ठीक है। उसके बाद है नई नर्स नर्सिंग नीति को किसने मंजूरी दी है? हरियाणा ने। नई सर नर्सिंग नीति को मंजूरी दी है हरियाणा ने। अठारहवां कचाई लेमन फेस्टिवल, अठारहवां कचाई लेमन फेस्टिवल जो कि मणिपुर के साथ, यहाँ पे ध्यान रखिएगा मणिपुर के साथ। सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक के लिए नामित जो हुआ, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या कह रहा है कि सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक के रूप में नामित जो है वो क्या है, किया गया एच डी एफ सी बैंक, ठीक है, H D F C bank. Next question क्या कह रहा है कि 15 जनवरी 2022 को किस देश में तैयार दुनिया के सबसे भारी सुपरसोनिक लड़ाकू विमान white swan T U one sixty M bomber ने पहली उड़ान भरी है? रूस बिल्कुल सही होगा। प्रधानमंत्री सुरक्षा चूक मामले की जांच समिति के अध्यक्ष किसे बनाया गया? इंदु मल्होत्रा, इंदु मल्होत्रा यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन है कि भारतीय रेलवे ने ट्रेन गार्ड के पद के नाम को बदल करके क्या कर दिया? तो ये सभी तो आपको पता ही होगा, ट्रेन मैनेजर। भारत से ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल खरीदने की घोषणा किस देश ने की है? फिलीपींस ने। और हाल ही में यहाँ पे राय तूफान भी आया हुआ था, ये काफ़ी प्रभावित रहा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि 15 जनवरी 2022 को कौन अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला बन चुकी है? माया एंजेलो, माया एंजेलो, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया था? 16 जनवरी को मनाया जाता है, इसे याद रखिएगा। रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान आधारित ई पासपोर्ट पेश किया किसने? भारत ने पेश किया। रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान आधारित ई पासपोर्ट जो कि भारत ने। कौशल आधारित व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करने के लिए सीएससी ने कौन सा ऐप लॉन्च किया? योग्यता ऐप को लॉन्च किया। किस, कौन सा ऐप? योग्यता ऐप को लॉन्च किया गया। 17 जनवरी 2022 को किस देश के पूर्व क्रिकेटर क्लाइव लॉयड को नाइटहुड मिला है? क्लाइव लॉयड को नाइटहुड मिला है, वेस्ट इंडीज राइट होगा, वेस्ट इंडीज। किस राज्य की पुलिस ने अपना पहला पॉडकास्ट किस्सा खाकी का लॉन्च किया? तो दिल्ली ने, दिल्ली ने लॉन्च किया। भारतीय महिला टीम की, भारतीय महिला हॉकी टीम की कैप्टन कौन बनी है? भारतीय महिला हॉकी टीम की कैप्टन बनी है सविता पुनिया। कौन? सविता पुनिया। इसका पीडीएफ यानी यही वाला पीडीएफ आपको Telegram पर डाल दिया जाएगा, आप चाहो तो प्रिंट आउट करा कर पढ़ सकते हैं, बुक होगा तो आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है? ऊँटों के लिए, ऊँटों के लिए दुनिया का पहला होटल बनाया गया कहाँ पे? सऊदी अरब में, सऊदी अरब राइट होगा। उसके बाद आपका होता है पर्याय महोत्सव। पर्याय महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो कर्नाटक में। और इससे पहले हमने देखा था चौवालीसवां जो कि बागला जो महोत्सव है वो कहाँ पर? मेघालय में, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट वन है कि किस राज्य ने देश की पहली न्याय घड़ी लगाई है? न्याय घड़ी गुजरात, गुजरात राइट होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, नौवीं महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 शुरू हुई है कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का खिताब किसने जीता है? रॉबर्ट लेवांडोव्स्की, रॉबर्ट लेवांडोव्स्की यहाँ कहाँ गए हैं? ये पोलैंड के प्लेयर हैं, पोलैंड के। नेक्स्ट वन है कि किसे प्रतिष्ठित जेनेसिस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? जेनेसिस पुरस्कार से सम्मानित किया गया एल्बर्ट बॉर्ला, एल्बर्ट बॉर्ला। तो आशा करते हैं कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह के बाकी के अमाउंट को भी हम आपको कंप्लीट करा देंगे, कोई चिंता नहीं करना है। एग्जाम से पहले अब तक मतलब सितंबर चल रहा है तो आपको हम कोशिश करेंगे कि अगस्त तक कंप्लीट करा दें ताकि आप एग्जाम्स में जाओ निश्चिंत होकर के क्वेश्चंस करके आओ, ठीक है। बिहार Current Affairs तो चल ही रहा है, बिहार Current Affairs आप देखिए और यहाँ पर आपका नेशनल इंटरनेशनल कवर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल क्या है, बाईस सॉरी बीस जनवरी 2022 को किसकी अध्यक्षता में 2022 की पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक की गई थी? तो चाइना बिल्कुल सही होगा। उसके बाद है कि एरो थ्री परीक्षण पूरा किया, किस देश ने एरो थ्री परीक्षण पूरा किया? इजराइल करेक्ट होगा, इजराइल। नुसंतारा को किस देश ने अपनी नई राजधानी बनाई है? इंडोनेशिया। और नुसंतारा किस द्वीप पर? बोर्नियो द्वीप पर, बोर्नियो द्वीप पर। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस देश के वैज्ञानिकों ने एक्सरे से कोरोना पता लगाने की घोषणा की है? Scotland is the right answer. X-ray से कोरोना का पता लगाने की जो घोषणा की गई है वो स्कॉटलैंड में। एक मेट्रो स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पर रखा गया कहाँ पे? मॉरिशस में, मॉरिशस में। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने 2021 का children word of the year किसे घोषित किया? एनजाइटी को, एनजाइटी, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला सवाल क्या बनता है कि 22 जनवरी 2022 को सारा गिल किस देश की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर बनी है? ट्रांसजेंडर डॉक्टर बनी है सारा गिल, ये पाकिस्तान की, ठीक है।
22 जनवरी 2022 को दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? सबसे कम उम्र की महिला जरा रदरफोर्ड, जरा रदरफोर्ड। जेरी हेल्म, जेरी हैमलेट को किस प्रदेश का दूध गांव घोषित किया गया? दूध गांव घोषित किया गया आपका जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट वन है कि किसने international association of working women का अवार्ड जीता है? International association of working women का अवार्ड जीता है सुस्मिता सेन, सुस्मिता सेन। 22 जनवरी 2022 को किस राज्य के सुंदरवन मिनी चिड़ियाघर ने adopt an animal, adopt an animal पहल शुरू किया? तो सुंदरवन मिनी जो चिड़ियाघर है वो आपका गुजरात राइट होगा, गुजरात। 125वीं जयंती मनाई गई सुभाष चंद्र बोस जी की 125वीं जयंती, प्रत्येक वर्ष 23 जनवरी को इनकी जयंती मनाई जाती है, ध्यान रखिएगा। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को नेताजी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? जापान, जापान के जो कि पूर्व प्रधानमंत्री थे। अगला सवाल है कि ऑपरेशन खात्मा नामक पुस्तक किसने लिखी है? ऑपरेशन खात्मा पुस्तक को लिखा गया आरसी गंजू और अश्विनी भटनागर के द्वारा, अश्विनी भटनागर के द्वारा। Syed Modi international badminton tournament, Syed Modi international badminton tournament का खिताब किसने जीता? पीवी सिंधु ने जीता, ये याद रखेंगे। और भारत की पहली यूएनडीपी युवा जलवायु चैंपियंस कौन बनी है? प्राजक्ता कोहली। यूएनडीपी का फुल फॉर्म अक्सर पूछा जाता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट वन आता है कि 23 जनवरी 2022 को किस स्पेस एजेंसी ने उनचास स्टारलिंक उपग्रहों को लॉन्च किया? स्पेस एक्स, स्पेस एक्स, ठीक है। घोषणा के अनुसार असम वैभव सम्मान, असम वैभव सम्मान किसे दिया गया? रतन टाटा जी को मिला है। बीएसएफ ने, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने कहा ऑपरेशन सर्द हवा शुरू किया? ऑपरेशन सर्द हवा शुरू किया राजस्थान में, ठीक है। 24 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को मनाया जाता है और उत्तर प्रदेश दिवस भी 24 जनवरी को ही मनाया जाता है। अगला सवाल क्या बनता है कि 24 जनवरी 2022 को भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकेडमी कहाँ पर खोली गई है? पहली पैरा बैडमिंटन अकेडमी खोली गई है लखनऊ में, लखनऊ में, ठीक है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अपना कागड़ा ऐप को लॉन्च किया? अपना कागड़ा ऐप हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे सही होगा। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि दुनिया भर में ककड़ी और खीरा का सबसे बड़ा निर्यातक कौन बन चुका है? भारत बन चुका है। ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस भारतीय फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? कुंझांगल, ठीक है, कुंझांगल यहाँ पे करेक्ट होगा। भारत ने किस राज्य में बने living root bridge, living root bridge को यूनेस्को के विश्व धरोहर टैग की मांग की है? तो ये मेघालय में है, लिविंग रूट ब्रिज मेघालय में। 25 जनवरी को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है, जबकि 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाते हैं और 25 जनवरी को मतदाता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। 25 जनवरी 2022 को राजकोट के अंदर ब्रिज का नाम, ब्रिज का नाम किसके नाम पर रखा गया? तो जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया। आदि बद्री बांध के निर्माण के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने किस राज्य के साथ समझौता किया? हरियाणा के साथ समझौता किया। तो याद रख लीजिएगा, हिमा ने हरि के साथ जो कि समझौता किया, ठीक है, हिमा ने हरि के साथ आदि बद्री बांध के लिए समझौता किया, ये याद रख सकते हैं। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि 25 जनवरी को किस राज्य को देश का पहला ग्राफिन सेंटर मिला है? तो केरल यहाँ पे राइट आंसर होगा, ग्राफिन सेंटर केरल बिल्कुल सही होगा।
अगला प्रश्न है कि लखनऊ आईपीएल टीम ने अपना आधिकारिक नाम क्या घोषित किया? लखनऊ सुपर जॉइंट्स। भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2021 में जो कि शीर्ष पर रहा डेनमार्क। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल क्या बनता है? नेक्स्ट वन है कि किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री ने पद्म विभूषण पुरस्कार से इनकार कर दिया, लेने से इनकार कर दिया था? पश्चिम बंगाल। और उनका नाम क्या था? बुद्धदेव भट्टाचार्य। बुद्धदेव भट्टाचार्य इन्होंने पद्म भूषण पुरस्कार लेने से मना कर दिया था। किस राज्य सरकार ने तेरह नए जिले के निर्माण की घोषणा की है? आंध्र प्रदेश। गणतंत्र दिवस परेड में पहली महिला राफेल फाइटर जेट पायलट कौन बनी है? तो शिवांगी सिंह। शिवांगी सिंह। कितने बच्चों को प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2022 सम्मानित किया गया? उनतीस बच्चों को। उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सत्ताईस जनवरी 2022 को रामगढ़ वन्य रामगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य को किस राज्य के चौथे बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया? तो राजस्थान करेक्ट होगा। और पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस किस किसे मिला है? तो केरल को मिला है, ये भी याद रखिएगा। अगला सवाल, सत्ताईस जनवरी 2022 को चीन, रूस, चीन और किस देश ने संयुक्त नौसैनिक अभ्यास चिरू 2022 शुरू किया? तो यहाँ पे ईरान हो जाएगा। रूस, चीन और ईरान ने चिरू 2022 को शुरू किया। अगला प्रश्न की लाल लाजपत राय की कौन सी जयंती मनाई गई? अट्ठाईस जनवरी को एक सौ सत्तावनवीं जयंती मनाई गई। टाटा स्काई ने अपना नाम बदल करके क्या रखा है? टाटा प्ले रखा है। दक्षिण मोबुआंग, दक्षिण मोबुआंग किस राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव बन चुका है? ओडीएफ प्लस गांव मिजोरम, दक्षिण मोबुआंग मिजोरम, ठीक है। एयर एशिया ने अपना नाम बदल करके कैपिटल ए किया है, कहाँ पर, किस देश के एयर एशिया ने? तो यहाँ पे मलेशिया होगा। अगला प्रश्न कि किस देश ने तेल रिसाव के कारण पर्यावरण आपातकाल घोषित किया? पेरू। पेरू की राजधानी लीमा। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व ने टी एक्स टू पुरस्कार जीता है, तो ये आपका सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व का संबंध किस स्टेट से? तो तमिलनाडु। ये ध्यान रखिए, पूछा जाता है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व कहाँ पर पड़ता है? तो तमिलनाडु में। online सेफ्टी बिल लागू किया है किस देश ने? ऑस्ट्रेलिया ने, ऑस्ट्रेलिया ने, ठीक है। डिजिटल संसद नामक एक ऐप लॉन्च किया किसने? लोकसभा सचिवालय ने, लोकसभा सचिवालय ने। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल कि भारत का सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर खोला गया? ईवी चार्जिंग स्टेशन गुरुग्राम में। गुरुग्राम में ग्रीन एटीएम भी खोला गया, ये भी ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ा कैनाल लॉक का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? नीदरलैंड में, नीदरलैंड में। हॉकी महिला एशिया कप भारत ने कौन सा पदक जीता? कांस्य पदक ने जीता, कांस्य पदक जीता, ठीक है। उसके बाद अगला सवाल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 का पुरुष और महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो पुरुष एकल में राफेल नडाल और महिला में बात करें तो एस्ले बार्टी बिल्कुल सही होगा, एस्ले बार्टी। संयुक्त समुद्री अभ्यास पश्चिमी लहर एक्सपीएल 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया, किसने किया? तो भारतीय नौसेना ने किया, भारतीय नौसेना ने, ठीक है।
अगला सवाल ये बनता है कि स्पुतक गुस्टर, स्पुतक गुस्टर फेस्टिवल 2022 कहाँ शुरू किया गया? लद्दाख में। देखिए एक तो आपका लोसांग, ठीक है, लोसांग भी आपका यही बनाया गया था लद्दाख में, ये भी याद रखिएगा। पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न कंपनी कौन सी बन गई है? पहला sports unicorn company Chennai Super King बन चुका है। और उसके बाद महिला एशिया कप 2022 का विजेता कौन रहा? जापान रहा, ये ध्यान रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखिए क्या है कि पी आर श्रीजेश। क्वेश्चंस नेक्स्ट ऊपर वाले पेज पे था तो मैं आपको क्वेश्चंस बता देता हूँ। एक फरवरी 2022 को world game athlete of the year का पुरस्कार 2021 का पुरस्कार जो किसे मिला था? पी आर श्रीजेश, ये याद रहेगा पी आर श्रीजेश। सेकेंड फरवरी की बात करते हैं, दो फरवरी 2022 को climate action plan, climate action plan प्राप्त करने वाला शहर कौन सा बना है? नासिक, नासिक, ठीक है, नासिक याद रहेगा, महाराष्ट्र का नासिक। दो फरवरी 2022 को विश्व आर्द्र भूमि दिवस के रूप में मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। तो इस वर्ष का थीम क्या था? 2022 का थीम क्या है? Wetlands action for people and nature. एकदम वीवीआई रहने वाला, इसको याद रखेंगे, ठीक है, एकदम याद रखिएगा। इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा बन चुका है? चाइना। इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा बन चुका है? चाइना। फ्रेंड्स छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर पाओ। यहाँ पे जो भी क्वेश्चंस कराए जाएंगे वो इंपॉर्टेंट ही रहने वाला है। देखिए सूचना अनुसार भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ बनेगा? जियोलॉजिकल पार्क बनेगा मध्य प्रदेश के जबलपुर में। सबसे शक्तिशाली बैलिस्टिक मिसाइल होसोंग ट्वेल्व, होसोंग ट्वेल्व का परीक्षण किसने किया है? उत्तर कोरिया, उत्तर कोरिया, ये ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है? नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अमेरिका ने किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी रूप में घोषित किया? कतर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तोरग्या महोत्सव, तोरग्या महोत्सव कहाँ मनाया गया? अरुणाचल प्रदेश। तोरग्या महोत्सव अरुणाचल प्रदेश, ये याद रखिएगा। बुलेट ट्रेन का पहला जो स्टेशन होगा, आ, मतलब कि देश का जो पहली बुलेट ट्रेन चलेगी, इसका पहला स्टेशन कहाँ बनेगा? सूरत में बनने वाला है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि खिजड़िया जो पक्षी अभ्यारण्य है इसको रामसर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया, ये किस राज्य में है? ये गुजरात में है, गुजरात में। और वर्तमान में हम बात करें आर्द्र भूमि जो है कितना है, आर्द्र भूमि यानी कि रामसर साइट की बात करते हैं तो टोटल भारत में रामसर साइट पचहत्तर हो चुका है। आगे देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि तीन फरवरी 2022 को कौन सी क्रिकेट टीम एक हज़ारवां वनडे मैच खेलने वाली दुनिया की पहली टीम बन चुकी है? वो आपका इंडिया है। आप कमेंट करके बताएंगे कि किसके खिलाफ एक हज़ारवां मैच खेला गया, कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न की लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड के लिए नामित किए गए थे किसे? नीरज चोपड़ा को नामित किया गया था। तीन फरवरी 2022 को किस राज्य ने शासन में सुधार के लिए, शासन में सुधार के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना, प्रोजेक्ट सद्भावना को स्टार्ट किया? असम ने। अच्छा, सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? वीडियो को रोक करके जल्दी से बताइए, अदरवाइज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए, सद्भावना दिवस प्रत्येक वर्ष, सद्भावना दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है बीस अगस्त को, ठीक है। राजीव, राजीव गांधी की जयंती के रूप में ये मनाया जाता है। अगला ऑप्शन क्या कह रहा है?
तीन फरवरी 2022 को जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे मूल्यवान जो ब्रांड बीमा है, बीमा ब्रांड कौन सा बन चुका है? पिंग इन इंश्योरेंस चाइना की है, पिंग इन इंश्योरेंस। दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट का नाम क्या है? हाइड्रोजन सॉरी किस देश ने ये आपका बनाया, लॉन्च किया? यूएई ने लॉन्च किया। किसने? यूएई ने लॉन्च किया। जस्टिस उमर बंदियाल, जस्टिस उमर बंदियाल जो कि किस देश के नए चीफ जस्टिस बने? तो ये पाकिस्तान के। और इससे पहले वाली वीडियो यानी कि जो हमने देखा था जनवरी 2022 का, तो उसमें सारा गिल आपने नाम सुना होगा, पाकिस्तान की जो ट्रांसजेंडर डॉक्टर बनी है सारा गिल, ये नाम भी याद रख लीजिएगा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, चार फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी विश्व कैंसर दिवस प्रत्येक वर्ष चार फरवरी को मनाया जाता है। किस राज्य सरकार ने ओपन एयर क्लासरूम परम शिक्षालय, परम शिक्षालय को आ, जो कि स्टार्ट किया, तो ये आपका पश्चिम बंगाल होगा, परम शिक्षालय पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न कि गणतंत्र दिवस परेड में, गणतंत्र दिवस परेड में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार किससे दिया गया या फिर चयन किया गया? तो सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला उत्तर प्रदेश को, सेकेंड रैंक पे कर्नाटक, थर्ड रैंक पे मेघालय, ये भी याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है? नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन ये कह रहा है कि ईयर ऑफ टाइगर में प्रवेश करने वाला जो कि, ये देखिए ध्यान दीजिएगा, किस देश ने नौ वर्ष ईयर ऑफ टाइगर प्रवेश किया है? तो आपका चाइना हो जाएगा। ICC spirit of the cricket award 2021 किसे मिला? तो डेरिल मिशेल को मिला है, डेरिल मिशेल, ये याद रखेंगे। अब देखिए अगला प्रश्न क्या है कि चार फरवरी 2022 को किस राज्य में राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय, ध्यान रखिएगा, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना छत्तीसगढ़, ये बिल्कुल सही आंसर होगा छत्तीसगढ़। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न ये है कि सूचना अनुसार जनवरी 2022 में सबसे कम बेरोजगारी दर्ज कहाँ दर्ज की गई है? तो सबसे कम बेरोजगारी दर दर्ज की गई है तेलंगाना में। ठीक है, तेलंगाना में बात यहाँ पे की जा रही है जनवरी 2022 की। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? भारत ने जीता है। आयोजन कहाँ पर हुआ था? वेस्ट इंडीज़ में। और हराया किसे? तो इंग्लैंड को हरा करके खिताब जीता है अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का। शीतकालीन ओलंपिक 2022 का पहला गोल्ड मेडल किस खिलाड़ी ने जीता था? तो थेरेसी जोहांग जो कि नॉर्वे से है, ये याद रखेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर परम प्रवेगा किस जो कि राष्ट्रीय संस्था में स्थापित किया गया? तो आईआईएससी बेंगलुरु, आईआईएससी बेंगलुरु में स्थापित किया गया। चलिए उसके बाद हमारा अगला प्रश्न बनता है, सात फरवरी 2022 को भारत सरकार ने किस राज्य में तीन स्थानों होशंगाबाद, शिवपुरी और बाबाई बाबई के नाम बदलने की मंजूरी दे दी है? यह आपका मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश होगा। स्कीयर ने, यानी कि कौन से स्कीयर ने, भारत के कौन से स्कीयर ने शीतकालीन ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल की अगुवाई की थी? तो मोहम्मद आरिफ खान, ये नाम याद रखिएगा। स्कीयर कौन थे? मोहम्मद आरिफ खान। लता मंगेशकर पुरस्कार की घोषणा की है किसने? मध्य प्रदेश की सरकार ने। तानसेन सम्मान, कालिदास सम्मान, ये सभी मध्य प्रदेश की सरकार ही देती है, ये भी याद रखिएगा। चलिए उसके बाद हमारा क्या है कि रथ सप्तमी, रथ, रथ सप्तमी जो कि मनाया गया कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में मनाया गया। मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए आहट जो है वो ऑपरेशन स्टार्ट किया किसने? आरपीएफ ने स्टार्ट किया आहट। अगला प्रश्न कि भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा? जम्मू कश्मीर। आपके पास अगर बुक है, अगर एक्स्ट्रा, अगर आप इससे एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं तो आप बुक से पढ़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके पास बुक नहीं है तो वीडियो को रोक करके सारे क्वेश्चंस को भी पढ़ लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, मर्जी आपकी है जैसे पढ़ने। लेकिन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है वो मैंने हाईलाइटेड कर दिया है। मोस्टली एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस यही है कि पूछे जाएंगे। इसके अलावा आपकी मर्जी है, आप जैसे पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। फिलहाल देखिए यहाँ पे एक और प्रश्न हमारा ये बनता है कि कंचोत पर्व, कंचोत पर्व मनाया गया कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में, ये याद रखिएगा। उसके बाद हमारा अगला सवाल कह रहा है 9 फरवरी 2022 को सिंगल विंडो सिस्टम के साथ एकीकृत होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? जम्मू कश्मीर, यह भी सही होगा। सूचना अनुसार भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्थापित होगा? मध्य प्रदेश में, ये याद रखिएगा, मध्य प्रदेश में। और जबलपुर हमने क्या देखा था? जबलपुर में देखे थे जियोलॉजिकल पार्क, ठीक है, जियोलॉजिकल पार्क, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न क्या है कि अठारहवां स्वर्गीय माधवराव लिमये पुरस्कार किसे दिया गया? नितिन गडकरी को, नितिन गडकरी को। चक्रवात जो कि बिसराई किस देश को सबसे अधिक प्रभावित किया? मेडागास्कर, मेडागास्कर। और इससे पहले मैं हमने आपको बताया भी था फिलीपींस राय जो है, राय जो चक्रवात है वो फिलीपींस को प्रभावित किया था, ये याद रखिएगा। उसके बाद हमारा अगला सवाल क्या है कि विश्व का सबसे बड़ा इग्लू कैफ़े, इग्लू कैफ़े कहाँ पे खोला गया? जम्मू कश्मीर में इग्लू कैफ़े सबसे बड़ा खोला गया। और राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस कब मनाया जाता है? 12 फरवरी, ये याद रख सकते हैं। यहाँ पे ये है कि ई आई यू के लोकतंत्र सूचकांक 2021 में कौन से स्थान पर रहा? जो कि टॉप पे रहा नॉर्वे, भारत का स्थान 46 था, भारत का स्थान 46 था। चलिए अगला सवाल क्या है, 12 फरवरी 2022 को किस संस्था ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम को लॉन्च किया? जीवा कार्यक्रम को लॉन्च किया नाबार्ड ने। अगला प्रश्न कि किस देश के कोआला को लोकप्रिय प्रजाति के रूप में नामित किया गया? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ये याद रखिएगा। अगला सवाल क्या है, महासागरों को संरक्षित करने के लिए वन ओशन शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसने की है? फ्रांस ने की है, ये याद रखिएगा, फ्रांस ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 13 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? रेडियो, विश्व रेडियो दिवस, यहाँ पे राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में भी मनाते हैं, ये याद रखना है। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को होता है। नासा के पार्कर सोलर प्रोब ने अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष से किस ग्रह की सतह की चित्र लिए हैं? तो ये आपका शुक्र, ठीक है, शुक्र। अगला सवाल, इनसैक्ट फोर बी उपग्रह को निष्क्रिय कर दिया किसने? इसरो ने, इसरो ने इनसैक्ट फोर बी को निष्क्रिय कर दिया। उसके बाद हमारा अगला प्रश्न है कि 14 फरवरी 2022 को मरु उत्सव कहाँ मनाया गया? मरु उत्सव मनाया गया राजस्थान के जैसलमेर में, ठीक है, मरु उत्सव। उसके बाद है 15 फरवरी 2022 को पैसा बाजार और किस बैंक ने पैसा ऑन डिमांड क्रेडिट कार्ड की पेशकश के लिए समझौता किया? RBL bank, RBL bank, पैसा ऑन डिमांड क्रेडिट कार्ड के लिए आरबीएल बैंक, ठीक है।
नेक्स्ट वन की सौभाग्य योजना सौर विद्युतीकरण योजना में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? सौभाग्य योजना सौर विद्युतीकरण योजना में शीर्ष स्थान पर रहा राजस्थान, राजस्थान करेक्ट होगा। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि नागरिक हवाई, ठीक है, नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला पहला देश कौन सा बन चुका है? इजरायल, इजरायल बन चुका है। और इससे पहले वाले अगर हमने बात करें जनवरी में तो उसमें मैंने क्या बताया था आपको? फ्लोरोना संक्रमण, ठीक है, फ्लोरोना संक्रमण का पहला मामला इजरायल में ही देखने को मिला है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए उसके बाद हमारा अगला सवाल क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि किस देश के प्रधानमंत्री ने पहली बार आपातकालीन अधिनियम लागू किया? आपातकालीन अधिनियम को लागू किया किसने? कनाडा के प्रधानमंत्री ने। 16 फरवरी 2022 को तुर्की ने अपना नाम बदल करके क्या कर दिया है? तुर्की, तुर्की कर दिया है। ये नाम थोड़ा ध्यान रखिएगा, तुर्की। चलिए उसके बाद क्या है? 16 फरवरी 2022 को कहाँ मेदाराम जतरा महोत्सव, मेदाराम जतरा महोत्सव मनाया गया? तेलंगाना, तेलंगाना, ठीक है, ये याद रखेंगे तेलंगाना। और ऊपर में क्या देखे थे आंध्र प्रदेश के संबंध में? रथ सप्तमी, ठीक है, रथ सप्तमी त्यौहार हमने देखा था। और कंचोत पर्व जम्मू कश्मीर में, ठीक है। बांग्ला मैंने आपको बताया था बांग्ला उत्सव कहाँ पर? मेघालय में। अगला प्रश्न किया, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि किसने विकलांग व्यक्तियों के लिए कुसियोम, कुसियोम योजना को स्टार्ट किया? तो लद्दाख ने स्टार्ट किया, कुसियोम योजना को लद्दाख ने स्टार्ट किया। 17 फरवरी 2022 को किसने तंबाकू छोड़ो ऐप लॉन्च किया? तंबाकू छोड़ो ऐप डब्ल्यू एच ओ ने लॉन्च किया था। एशिया का सबसे बड़ा बायो सी एन जी संयंत्र कहाँ लगेगा? मध्य प्रदेश में लगेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की 17 फरवरी 2022 को वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन कार्यक्रम शुरू किया किसने? सिडबी ने शुरू किया वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन। किस देश ने सोलोमन द्वीप पर अपना दूतावास खोलने की बात कही है? यहाँ पे अमेरिका बन जाएगा करेक्ट आंसर। 18 फरवरी 2022 को भुगतान प्लेटफॉर्म के रूप में भारत के यूपीआई सिस्टम को अपनाने वाला पहला विदेशी देश कौन सा बन चुका है? Nepal is the right answer, ये याद रखेगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वन है कि 19 फरवरी 2022 को कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप परामर्श 2022 का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो ये बीकानेर, राजस्थान के बीकानेर में किया गया परामर्श 2022। रणजी ट्रॉफी 2022 में 13 शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? सकीबुल गनी। सकीबुल गनी बिहार से संबंध रखते हैं। बिहार के किस जिले से, ये आप कमेंट करके बताइएगा। बिहार Current Affairs में आपको बताया गया। और रणजी ट्रॉफी 2022 की अगर हम बात करें तो ये एमपी ने जीता, इसे याद रखिएगा, एमपी ने जीता है मुंबई को हरा कर, ठीक है, मुंबई को ही हरा करके जीता है। अगला सवाल, 20 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी कि 20 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व सामाजिक न्याय दिवस। विश्व सामाजिक न्याय दिवस। किस राज्य सरकार ने नई जैव प्रौद्योगिकी नीति का अनावरण किया? नई जैव प्रौद्योगिकी नीति का अनावरण किया किसने? गुजरात ने। गुजरात ने किया। और 20 फरवरी 2022 को प्रधानमंत्री मोदी ने कहा एशिया के सबसे बड़े गोवर्धन प्लांट का लोकार्पण किया? ये आपका हो जाएगा इंदौर में, मध्य प्रदेश के इंदौर में।
नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि किसे business standard banker of the year 2020-21 के लिए चुना गया? संदीप बख्शी। संदीप बख्शी के लिए को business standard banker of the year 2020-21 के लिए चुना गया। क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक कहाँ आयोजित की गई? ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया में क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, अच्छा आप कमेंट करके बताइए क्वाड में कौन कौन से देश शामिल है, पिछले बार एग्जाम्स में पूछा गया था, ठीक है, Bssc में पूछा गया, तो आप बताइए क्वाड में कौन कौन से देश शामिल है, कमेंट करिए। अगला सवाल क्या है कि आंध्र प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, याद रखना याद रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि देश की पहली सॉरी देश की हाँ ठीक है कि किस देश यानी किस देश की महिला एचआईवी से ठीक होने वाली विश्व की पहली महिला बन चुकी है? एचआईवी से ठीक होने वाली पहली महिला बन चुकी है America. America is the right answer. 21 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया, राइट। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद हमारा नेक्स्ट सवाल देखिए यहाँ पे क्या दिया गया। अगला सवाल है कि Dada Saheb Phalke international film festival 2022 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है? तो शेरशाह को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला। पोलियो उन्मूलन के प्रयासों के लिए हिलाल ए पाकिस्तान, हिलाल ए पाकिस्तान से किसे सम्मानित किया गया? बिल गेट्स को। हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? बिल गेट्स को। चलिए उसके बाद हमारा अगला सवाल क्या बनता है कि किसने किसान ऐप लॉन्च किया? किस किसान ऐप को किसने लॉन्च किया? आईआईटी रुड़की ने लॉन्च किया। कहाँ पर? उत्तराखंड में इसको लॉन्च किया गया। वयस्कों की शिक्षा के लिए न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को किसने शुरू किया? न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को शुरू किया है शिक्षा मंत्रालय ने। शिक्षा मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया, इसे याद रखिएगा। अगला सवाल देखिए क्या है। नेक्स्ट वन है कि 22 फरवरी 2022 को संपन्न बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में किसने सर्वाधिक पदक जीते? तो नॉर्वे ने। दूसरा कौन रहा? जर्मनी रहा। भारतीय रेलवे कहाँ देश का पहला केबल ब्रिज, जो कि केबल रेल ब्रिज बना रहा है? तो जम्मू कश्मीर, ये करेक्ट होगा। किस मंत्रालय ने मेरी पॉलिसी मेरा हाथ अभियान शुरू किया? कृषि मंत्रालय ने। मेरी पॉलिसी मेरा अभियान, सॉरी मेरा हाथ है, मेरी पॉलिसी मेरा हाथ। हिमाचल प्रदेश को कहाँ जो कि पहला जैव विविधता पार्क मिला है? पहला जैव विविधता पार्क मिला है मंडी में, मंडी में, हिमाचल प्रदेश के मंडी में। अगला क्वेश्चन देखिए, 22 फरवरी 2022 को हाइड्रोजन ईंधन सेल के लिए अडानी समूह ने किस देश के, ये नाम याद रखना है, किस देश के बलार्ड पावर स्टेशन सिस्टम है, बलार्ड पावर सिस्टम के साथ समझौता किया? कनाडा, कनाडा ये करेक्ट होगा। उसके बाद अगला सवाल देखिए क्या नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश ने अपनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च किया? हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन को लॉन्च किया जापान ने, ठीक है। और हाइड्रोजन से चलने वाली जो फ्लाइंग बोट किसने बनाया था? ऊपर हमने देखा था यूएई, यूएई ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न कि कहाँ बनी documentary before I die, before I die को जर्मनी में अवार्ड मिला है? हरियाणा में ये आपका डॉक्यूमेंट्री बना था। भारत और किस देश ने नीली अर्थव्यवस्था के रोड मैप पर हस्ताक्षर किया? फ्रांस, फ्रांस ने।
उसके बाद अगला सवाल, नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? असम बना है। Night navigation mobile app launch करने वाला असम बना है और प्रोजेक्ट सद्भावना असम ही था, ऊपर में देखे थे। 24 फरवरी को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस के रूप में मनाया जाता है, एकदम वीवीआई ये पूछा जाता है। उसके बाद अगला सवाल है कि आईआईटी रुड़की ने कहा किसान मोबाइल ऐप को लॉन्च किया था? ऊपर मैंने आपको बताया उत्तराखंड में लॉन्च किया था। किस देश ने सी डोम नामक नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली सफलतापूर्वक लॉन्च किया? सी डोम ये याद रखना है इजराइल, सी डोम इजराइल। किस राज्य के चंबा जिले में सौवा हर घर जल जिला बन गया? सौवा हर घर जल जिला बन गया हिमाचल प्रदेश। उसके बाद नेक्स्ट वन है, भारत सरकार ने कहा जन भागीदारी अधिकारिता पोर्टल लॉन्च किया? जन भागीदारी अधिकारिता पोर्टल लॉन्च किया जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर। आगे देखिए नेक्स्ट वन है कि शतरंज में विश्व कप, विश्व के नंबर वन, विश्व के नंबर वन खिलाड़ी मैग्नसन कार्लसन, जो कि ये नॉर्वे से संबंध रखते हैं, याद रखिएगा, को हराने वाले सबसे पहले युवा भारतीय कौन बने? तो ये आर प्रज्ञानंदन बने। आर प्रज्ञानंदन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसे याद रखिएगा। किस राज्य की कैबिनेट ने ई कचरे से निपटने के लिए किस दे, देश के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दी है? ध्यान दीजिएगा, किस राज्य की कैबिनेट ने ई कचरे से निपटने के लिए देश के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दी है? दिल्ली। रामानुजन पुरस्कार किसे दिया गया? नीना गुप्ता को। रामानुजन पुरस्कार किसे मिला है? नीना गुप्ता को। समुद्री जीवों के संरक्षण के लिए मरीन एलिट फोर्स का गठन किसने किया? मरीन एलिट फोर्स का गठन किया गया तमिलनाडु के द्वारा, ठीक है। और डुगोंग संरक्षण आपको पता होगा, डुगोंग के लिए भी संरक्षण तमिलनाडु ने किया था। किसने महात्मा गांधी नरे, नरेगा के लिए लोकपाल ऐप को लॉन्च किया? गिरिराज सिंह। लोकपाल ऐप को गिरिराज सिंह। भारतीय मंदिर वास्तुकला देवायतनम, देवायतनम पर एक सम्मेलन का उद्घाटन किया गया कहाँ? कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक में। आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल कि भारत का पहला एल्कोहल म्यूजियम कहाँ बनेगा? एल्कोहल म्यूजियम बनेगा गोवा में, एल्कोहल म्यूजियम गोवा में। आगे देखिए, स्थापित किया गया, बन चुका है। देखिए, युद्धग्रस्त यूक्रेन से भारतीय नागरिकों को लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चला गया था? ऑपरेशन गंगा। और अफगानिस्तान के लिए देवी शक्ति, ठीक है, अफगानिस्तान के लिए देवी शक्ति। अगला प्रश्न कि किस राज्य सरकार ने नई कृषि नीति लागू की है? नई कृषि नीति लागू की है किसने? महाराष्ट्र ने, ये याद रखिएगा Maharashtra. Muse, museum of the future, museum of the future कहाँ खोला गया? दुबई। दुबई याद रखना है, म्यूजियम ऑफ फ्यूचर कहाँ खोला है? दुबई में। उर्दू भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला? उर्दू भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला किसे? चंद्रभान ख्याल, चंद्रभान ख्याल। और हिंदी के लिए दयाप्रकाश सिन्हा और इंग्लिश के लिए नमिता गोखले। देखिए यहाँ पे लिखा गया चंद्रभान ख्याल, जिनको क्या मिला अभी मैंने आपको जस्ट बताया कि उर्दू भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न की 27 फरवरी 2022 को मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेट वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता। धर्म गार्जियन 2022 सैन्य अभ्यास कहाँ पर हुआ? कर्नाटक के बेलगांव में हुआ। और ये किसके बीच होता है? धर्म गार्जियन जो होता है भारत और जापान के बीच होता है, हमेशा भारत और जापान के बीच होता है।
अगला प्रश्न कि आईएएफ ने किस देश में बहुपक्षीय हवाई अभ्यास कोरबा वॉरियर के नाम से वाप, वापस लिया है? तो ये आपका यूके, ठीक है, यूके करेक्ट होगा। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? 43, प्रथम स्थान पर कौन सा है? अमेरिका। प्रत्येक वर्ष जो कि 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसे याद रखना है। और आज के इस वीडियो का आखिरी प्रश्न हमारा बनता है कि 28 फरवरी 2022 को कौन सा देश चक्रवात इमनाती से चपेट में आया था? चक्रवात इमनाती के चपेट में आया था कौन? मेडागास्कर। और मेडागास्कर के संबंध में और हमने क्या बताया था? बिस जो बिसराई है वो भी आपका बिसराई की चपेट में भी आया था मेडागास्कर ही। राय जो था वो किसके संबंध में था? राय कमेंट करके बताइए। राय मैंने भी जस्ट आपको बताया था। राय से प्रभावित कौन सा देश था? एक मार्च है। एक मार्च 2022 को पुरुषों की एटीपी रैंकिंग में कौन से स्थान पर पहुंच चुके हैं? तो डैनियल मेदवेदेव यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा। आईओसी ने किस देश के राष्ट्रपति से शीर्ष ओलंपिक सम्मान वापस ले लिया? रूस यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है? सड़कों पर रहने वाले जानवरों के लिए पहली एम्बुलेंस कहाँ शुरू की गई है? तो ये आपका चेन्नई में शुरू की गई है, चेन्नई में। क्लियर। विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन्यजीव दिवस प्रत्येक वर्ष तीन मार्च को मनाते हैं, इसे याद रखना है। तीन मार्च को प्रत्येक वर्ष विश्व वन्यजीव दिवस के रूप में मनाया जाता है। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तर पर अरबपतियों की आबादी की संख्या के मामले में कौन शीर्ष स्थान पर है? तो यूएसए अरबपतियों के मामले में शीर्ष स्थान पर है, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेरथ महोत्सव। हेरथ महोत्सव कहाँ मनाया गया? जम्मू कश्मीर, ये याद रखना है, हेरथ महोत्सव जम्मू कश्मीर। और इससे पहले हमने देखा था कंचोथ महोत्सव, कंचोथ महोत्सव भी इसी में होता है जम्मू कश्मीर में। सतत विकास सूचकांक 2021 में शीर्ष स्थान पर है फिनलैंड। किस आईआईटी द्वारा बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल विकसित किया गया? तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी कानपुर, ठीक है, आईआईटी कानपुर। अगला प्रश्न क्या है कि कलियाटम उत्सव, कलियाटम उत्सव किस राज्य में शुरू हुआ है? तो ये आपका केरल हो जाएगा, केरल, ठीक है। प्रो कबड्डी लीग सीजन आठ का खिताब किस टीम ने जीता है? तो दबंग दिल्ली ने किसे हरा करके, पटना पा-, पायरेट्स को हरा करके ये खिताब जीता है। तो यहाँ पे दोनों इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखेगा। चलिए उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो सवाल इंपॉर्टेंट है वो देखिए क्या है। अगला प्रश्न ये है कि 6 मार्च 2022 को F A, F A T F यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल किया? तो ये आपका यूएई, पाकिस्तान पहले से ही है इसमें, तो ग्रे लिस्ट में शामिल हुआ यूएई हाल ही में, ठीक है, मार्च 2022 में। अगला प्रश्न क्या है? नेक्स्ट सवाल बनता है कि भारत का पहला smart managed EV charging station कहाँ बनाया गया? तो ये आपका शुरू हुआ है नई दिल्ली में, ठीक है। भारत का पहला smart managed EV electric vehicle होता है, ईवी मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन कहाँ शुरू हुआ है? तो नई दिल्ली में। पहले स्वदेश, स्वदेशी flying trainer aircraft Hansa NG, NG का मतलब न्यू जनरेशन होता है, का ट्रायल कहाँ शुरू हुआ है? पूरा हुआ ये पुडुचेरी में हुआ है। किस राज्य सरकार ने अम्मा और बाहिनी योजना, अम्मा और बहिनी, बहिनी है, अम्मा और बहिनी योजना को स्टार्ट किया? तो Sikkim is the right answer, ठीक है, सिक्किम याद रखेंगे। उसके बाद अगला सवाल क्या, सिक्किम से सिक्किम में यानी कि आपको अम्मा और वहिनी याद रखना है। प्रति व्यक्ति शुद्ध आय के मामले में शीर्ष स्थान पर कौन सा है? तेलंगाना। प्रति व्यक्ति शुद्ध आय के मामले में शीर्ष स्थान पर तेलंगाना। भारत श्रीलंका नौसेना अभ्यास स्लिनेक्स, स्लिनेक्स डायरेक्ट पूछा जाता है किसका किसका है, तो भारत और श्रीलंका का नौसैनिक अभ्यास है स्लिनेक्स। कहाँ हुआ? तो ये नौवां संस्करण था, नौवां संस्करण विशाखापट्टनम में। क्लियर। सूचना अनुसार किस अंतरिक्ष एजेंसी ने यूरोपा क्लिपर अभियान अंतरिक्ष यान, ठीक है, यूरोपा क्लिपर अंतरिक्ष यान विकसित करने का आ, करना शुरू किया है? तो ये आपका नासा होगा, यूरोपा। अच्छा, यूरोपा किसका उपग्रह है, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। यूरोपा जो है वो किस ग्रह का उपग्रह माना जाता है, आप कमेंट करके बताएंगे। चलिए अगला सवाल क्या है, 7 मार्च 2022 को किसे पंडित हरिप्रसाद चौरसिया, हरिप्रसाद चौरसिया किससे संबंधित थे? बांसुरी वादक से। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो उस्ताद अमजद अली खान, ये सरोद वादक हैं। ध्यान दीजिएगा, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है ये किसे मिला है? उस्ताद अमजद अली खान को। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये बार्सिलोना में हुआ है, ये याद रखना है। उसके बाद अगला सवाल है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है 8 मार्च को, जबकि इससे पहले हमने देखा था राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी को मनाते हैं, ठीक है, 13 फरवरी। नेक्स्ट वन क्या है कि नान मधुलवन, ठीक है, नान मधुलवन जो योजना ये स्टार्ट किया कहाँ पर? तमिलनाडु में स्टार्ट किया गया, तमिलनाडु में। माइक्रोसॉफ्ट कहाँ भारत में भारत का सबसे बड़ा डेटा सेंटर स्थापित करेगा? तो ये हैदराबाद में स्थापित करेगा। कौन? माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। Donate a pension, donate a pension पहल को शुरू किया किसने? श्रम मंत्रालय ने शुरू किया, इसे याद रहेगा, श्रम मंत्रालय ने शुरू किया। उसके बाद अगला सवाल क्या बनता है? नेक्स्ट वन है कि सूचना अनुसार 2022 के लिए यूएस अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार किसे मिला? ध्यान दीजिएगा, यूएस अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार मिला है रिजवाना हसन को, रिजवाना हसन को। किस राज्य सरकार ने मातृशक्ति उद्यमिता योजना को स्टार्ट किया? मातृशक्ति उद्यमिता योजना को स्टार्ट किया हरियाणा की सरकार ने। सूचना अनुसार भगवान बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी सियान मुद्रा की मूर्ति का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो ये आपका बोध गया में किया जा रहा है, बोध गया में, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या, किस राज्य सरकार द्वारा कौशल्या मातृत्व योजना स्टार्ट किया गया? कौशल्या मातृत्व योजना आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़। दूसरे सैन्य उपग्रह नूर टू, दूसरे सैन्य उपग्रह नूर टू का सफल परीक्षण किया गया ईरान में, सफल परीक्षण ईरान में किया गया। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको छोटा सा पॉइंट बताता हूँ। जनवरी और फरवरी दोनों का पीडीएफ आपको Telegram पर डाल दिया गया, सेम टू सेम यही पीडीएफ, कलरफुल पीडीएफ आपको मिलेगा, यानी कि जो आपको याद करना है वही आप वहाँ पे पीडीएफ में देख करके याद रख सकते हैं, ठीक है। और इसका पीडीएफ मैं आपको अपलोड कर दूंगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, बस आप अच्छे तरीके से पढ़िए और वीडियो को शेयर किया करिए। यार आप लोगों से एक छोटा सा उम्मीद ही रखते हैं तो आप लोग वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, और आप लोगों से क्या हम उम्मीद रख सकते हैं, यही कि आप लोग लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तो इतना आप लोग कर दीजिए। अगला प्रश्न क्या है कि एफ एल ओ, यानी कि एफ एल ओ का मतलब देखिए क्या है, फ्लो कह सकते हैं, फ्लो औद्योगिक पार्क, तो इसका मतलब होता है फिक्की लेडीज़ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको फ्लो कहते हैं, ठीक है। औद्योगिक पार्क का उद्घाटन कहाँ किया जा रहा है? तो ये आपका तेलंगाना में किया जा रहा है, तेलंगाना में, ठीक है। अगला प्रश्न, सबसे बड़ा कच्चे तेल का उत्पादक देश कौन सा बना है? सबसे बड़ा कच्चे तेल का उत्पादक देश बन चुका है अमेरिका, अमेरिका। पाल दधवान, ठीक है, पाल दध दधवाव है, पाल दधवाव जो नरसंहार हुआ था इसके 100 साल पूरे हो गए। किस राज्य में हुआ था ये? गुजरात में हुआ था। पाल दधवाव नरसंहार गुजरात में हुआ था जिसके 100 साल पूरे हो गए। नेक्स्ट वन है कि किस राज्य ने मिशन इंद्रधनुष में पहला स्थान हासिल किया? पहला स्थान हासिल किया उड़ीसा, बिल्कुल सही होगा उड़ीसा। अगला सवाल क्या कह रहा है, 10 मार्च 2022 को किस राज्य की सरकार ने भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना का उद्घाटन किया? भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा का उद्घाटन किया तमिलनाडु में, तमिलनाडु। अगला सवाल क्या है कि किस राज्य सरकार ने महिला एट एट द रेट कार्य कार्यक्रम शुरू किया? इस कार्यक्रम को किसने स्टार्ट किया? तो ये कर्नाटक ने शुरू किया। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने महिलाओं के लिए सुषमा स्वराज पुरस्कार स्टार्ट किया? सुषमा स्वराज पुरस्कार को स्टार्ट किया किसने? तो हरियाणा की सरकार ने। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने महिलाओं के लिए सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की है? तो ये आपका हरियाणा करेक्ट होगा। उसके बाद Skoch state of governance ranking 2021 में किसे पहला स्थान मिला है? आंध्र प्रदेश को। Skoch state of governance ranking में 2021 में किसे मिला है? तो आंध्र प्रदेश को। किस आईआईटी ने परम गंगा सुपर कंप्यूटर स्थापित किया? तो ये आपका स्थापित किया है आईआईटी रुड़की में। और इससे पहले हमने देखा था परम प्रवेगा, परम प्रवेगा का मतलब जो कि आपका ये सुपर कंप्यूटर था आईआईएससी, यानी कि ये बेंगलोर में जो है इसमें स्थापित किया गया था, इसे याद रखेगा। चलिए उसके बाद क्या बनता है, नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है कि जारी सूचना अनुसार कौन सा राज्य सरकार डिजिटल भूमि अभिलेखों की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू करेगा? तो करेक्ट हो जाएगा जो कि बिहार, ठीक है। नेक्स्ट वन है कि भारतीय रेलवे के पहले गतिशक्ति कार्गो टर्म, टर्मिनल कहाँ शुरू किया जा रहा है? तो ये थापर न, जो कि थापर नगर झारखंड में, वहाँ से स्टार्ट किया जा रहा है भारतीय रेलवे के पहले गतिशक्ति कार्गो टर्मिनल थापर नगर झारखंड से। अगला सवाल, चारधाम परियोजना समिति का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया? चारधाम परियोजना समिति का नया अध्यक्ष बनाया गया जस्टिस ए के सिकरी को, जस्टिस ए के सिकरी को। शिक्षा मंत्रालय ने किसके सहयोग से, ये ध्यान रहेगा किस मंत्रालय ने, शिक्षा मंत्रालय ने किसके सहयोग से कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव अभियान लॉन्च किया? यूनिसेफ, ठीक है, यूनिसेफ। भारत का पहला unicorn sports enterprise, unicorn sports enterprise बन गया है, तो ये आपका चेन्नई सुपर किंग। अगला प्रश्न की प्रसिद्ध गोल्फर को औपचारिक रूप से, यानी कि किस प्रसिद्ध गोल्फर को औपचारिक रूप से world golf hall of fame में शामिल किया गया? टाइगर वुड्स। टाइगर वुड्स बहुत ही फेमस थे, ध्यान रखिएगा, बार बार पूछा भी जाता है कि टाइगर वुड्स का संबंध किससे है, तो ये गोल्फ से है, ठीक है। नेक्स्ट वन है कि महिलाओं के लिए समर्थ नाम की विशेष उद्यमिता का संवर्धन अभियान को किसने शुरू किया? एमएसएमई मंत्रालय ने, एमएसएमई मंत्रालय ने। नेक्स्ट वन है कि किसने आ, जो कि हैशटैग लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी पहल को शुरू किया, हैशटैग लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी पहल को शुरू किया H D F C mutual fund ने, H D F C mutual fund ने। किस राज्य सरकार ने पहली बार बाल बजट पेश किया? तो बाल बजट को सबसे पहली बार यहाँ पे पेश किया गया मध्य प्रदेश के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि 14 मार्च 2022 को किसके द्वारा अनुवादित हिंदी उपन्यास जो कि Tomb of Sand, Tomb of Sand अंतर्राष्ट्रीय पुरस् अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है, तो ये गीतांजलि श्री। तो ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम्स के लिए, एकदम वीवीआई है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार किसे मिला है? गीतांजलि श्री को मिला है, और जिनको हम कह सकते हैं किस कृति के लिए, इनके उपन्यास टॉम ऑफ सैंड के लिए। नेक्स्ट वन है कि चर्चा में रहा पंडित पंडिथन मंदिर है। पंडिथन मंदिर कहाँ स्थित है? पंडिथन मंदिर जम्मू कश्मीर में पड़ता है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 मार्च को मनाया जाता है विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, ठीक है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। उसके बाद अगला सवाल क्या है? 15 मार्च 2022 को बाफ्टा जो अवार्ड्स हैं 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसने जीता? The power of the dog, the power of the dog. SIPRI report के अनुसार हथियारों का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा बन गया? सिपरी के अनुसार हथियारों का सबसे बड़ा आयातक देश कौन बन गया? भारत बन चुका है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 मार्च को मनाया जाता है, ये याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है 16 मार्च। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, 16 मार्च 2022 को देश का पहला एआई और रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी पार्क लॉन्च किया जा रहा है, कहाँ गया? किया गया बेंगलुरु में। भारत का पहला वर्ल्ड पीस सेंटर कहाँ बनेगा? वर्ल्ड पीस सेंटर गुरुग्राम में बनेगा, ठीक है, गुरुग्राम में। ग्रीन एटीएम भी स्टार्ट किया गया आपका गुरुग्राम में ही। रॉयल नाइटहुड से सम्मानित किया गया किसे, किस फिल्म निर्माता को रॉयल नाइटहुड से सम्मानित किया गया? स्टीव मैकविन को, स्टीव मैकविन को। इंस्टाग्राम की जगह यानी किस देश ने इंस्टाग्राम की जगह रॉस ग्राम, रॉस ग्राम लॉन्च किया, नाम से ही क्लियर हो रहा है, रॉस यानी कि रूस, तो ये याद रखना। यूके चिल्ड्रन बुक अवार्ड के लिए किसे चुना गया? यूके चिल्ड्रन बुक अवार्ड के लिए चुना गया मंजीत मान को, मंजीत मान को। महात्मा गांधी ग्रीन ट्रायंगल का अनावरण कहाँ किया गया, किस देश में? ग्रीन ट्रायंगल का अनावरण किया गया मेडागास्कर, मेडागास्कर, ठीक है। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता? कैरोलिना बिलावस्का, जो कि पोलैंड से संबंध रखते हैं, ये याद रखना। जीडी बिरला पुरस्कार किसने जीता? जीडी बिरला पुरस्कार के लिए किसे नामित किया गया? तो ये नारायण प्रधान को नामित किया गया, नारायण प्रधान को। उसके बाद अगला सवाल, 18 मार्च 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी आयुध निर्माण दिवस प्रत्येक वर्ष 18 मार्च को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के 26वें संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये आपका तिरुवनंतपुरम में हुआ है, तिरुवनंतपुरम में। किस राज्य सरकार ने नई खेल नीति, नई खेल नीति 22 से 27 लॉन्च किया? तो ये गुजरात ने लॉन्च किया। फसल विविधीकरण सूचकांक का उपयोग, फसल विविधीकरण सूचकांक का उपयोग करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये तेलंगाना बना है, तेलंगाना, ठीक है। आगे देखिए अगला सवाल जो कि बार बार पूछा जाता है कि सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला, यानी इस वर्ष जो है वो पैंतीसवां था, पैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला कहाँ शुरू हुआ? तो ये हमेशा यहीं पे लगता है, फरीदाबाद, हरियाणा के फरीदाबाद में। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा बना है? फिनलैंड। लगातार पांचवी बार टॉप पे रहा। इंडिया की रैंकिंग 146 देशों में 136वां रैंक है। जो कि अगला प्रश्न है कि राज्य सरकार किस राज्य सरकार ने राज्य ओबीसी आयोग का गठन करेगी? तो ये असम होगा। 20 मार्च 2022 को यानी कि विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? 20 मार्च 2022 को, यानी कि 20 मार्च को मनाया जाता है विश्व गौरैया दिवस। ठीक है, अगला सवाल देखिए, Asian bank of the year के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? एक्सिस बैंक को। Asian bank of the year award से किसे सम्मानित किया? एक्सिस बैंक को। गंगा से किस नदी तक जाने वाली, गंगा से किस नदी तक जाने वाली एम वी रामप्रसाद बिस्मिल अब तक का सबसे लंबा जहाज बन गया? तो ये आपका ब्रह्मपुत्र होगा, ब्रह्मपुत्र। और अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाते हैं? तो या फिर इसको वानिकी दिवस भी कहा जाता है, विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को। अगला सवाल क्या है, 21 मार्च 2022 को नाटो सैन्य अभ्यास कोल्ड रिस्पॉन्स, कोल्ड रिस्पॉन्स 2022 कहाँ शुरू हुआ? तो ये नॉर्वे में शुरू हुआ है, नॉर्वे में। अच्छा, नॉर्वे की राजधानी क्या है और नॉर्वे की मुद्रा क्या है, दोनों चीज़ों को कमेंट करके बताएंगे। 2022 में स्पोर्ट्स स्टार एक्सेस अवार्ड से, एस एस अवार्ड है, एस एस अवार्ड से किसे स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर चुना गया? तो नीरज चोपड़ा को स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है नीरज चोपड़ा को। ड्रोन आधारित खनिज अन्वेषण के लिए एनएमडीसी किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी खड़गपुर। नेवा कार्यक्रम को किसने लागू किया? ये आपका नागालैंड। नेवा कार्यक्रम को लागू करने वाला पहला राज्य बन जाए नागालैंड। किस देश की सरकार द्वारा सुरेश रैना को, ध्यान दीजिएगा, सुरेश रैना को स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया है? घुमाकर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल ही में मालदीव ने किस खिलाड़ी को स्पोर्ट्स आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया, पुरस्कार दिया है? तो सुरेश रैना, ये याद रखना है। पुतुल उत्सव, पुतुल उत्सव का संबंध नई दिल्ली से होगा। आठवीं बार एशियाई, एशियाई बिलियर्ड्स खिताब किसने जीता? पंकज आडवाणी ने, पंकज आडवाणी ने, तो ये याद रखना है। उसके बाद है 22 मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाते हैं। भारत और किस देश के बीच नौवां संयुक्त सैन्य अभ्यास लिमितेई, लिमितेई 2022 शुरू हुआ, तो ये आपका सेशल्स होता है, भारत और सेशल्स के बीच लिमिटे, ठीक है। और पाक जल मरुमध्य को तैरकर पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला तैराक कौन बनी है? तो जिया राय, जिया राय। प्रित्जकर पुरस्कार 2022, प्रित्जकर पुरस्कार 2022 के पहले अफ्रीकी कौन बने, यानी पहले अफ्रीकी विजेता कौन बने? तो फ्रांसिस केरे, फ्रांसिस केरे। उसके बाद है ढोल उत्सव, ठीक है, ढोल है, ढोल उत्सव ये पश्चिम बंगाल में मनाते हैं। नेक्स्ट वन है कि इंडियन सुपर लीग का खिताब किसने जीता है, यानी कि पहला इंडियन सुपर लीग का खिताब किसने जीता? हैदराबाद एफसी उप विजेता केरला ब्लास्टर्स। 23 मार्च को यहाँ पे विश्व मौसम विज्ञान दिवस प्रत्येक वर्ष 23 मार्च को मनाते हैं। अगला प्रश्न है कि किन दो देशों की सेनाओं के बीच एक्सरसाइज दस्तलिक, दस्तलिक जो होता है वो होता है भारत और उज्बेकिस्तान, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच होता है दस्तलिक। उसके बाद देखिए नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि किस राज्य के तरसिंग पेटई, तरसिंग पेटई नागा स्वर्ण को जीआई टैग मिला है? तो ये आपका तमिलनाडु हो जाएगा, तमिलनाडु। एआई यानी ए, आ, जो कि हम यहाँ पे कह सकते हैं एआई एयर 2021, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के में दुनिया का सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सा बना है? तो दिल्ली सबसे प्रदूषित राजधानी बना है। नेक्स्ट वन है कि टेनिस खिलाड़ी एस्ले बार्टी ने संन्यास लिया है, वो किस देश की हैं? तो ऑस्ट्रेलिया की हैं। अगला प्रश्न क्या है कि 24 मार्च 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी कि विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है 24 मार्च को। एबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? डेनिस पार्नेल को सम्मानित किया गया एबेल पुरस्कार, जो कि गणित के क्षेत्र में एक नोबेल पुरस्कार के रूप में जाना जाता है। गणित के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के रूप में एबेल पुरस्कार को जानते हैं, ठीक है। उसके बाद है नासा ने पृथ्वी के सौर मंडल के बाहर कितने नए ग्रह की खोज की है? तो 45 नए ग्रहों की खोज की गई है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 24 मार्च 2022 को कार्बन तटस्थ खेती के तरीकों को पेश करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये आपका केरल बना है, पहला राज्य केरल, ठीक है, पहला राज्य केरल। उसके बाद अगला सवाल देखिए कि सरकार ने 2025 तक कितने नए नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है? तो 220, 2025 तक 220 नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 का स्पॉन्सर किसे दिया गया? बायजूस को दिया गया। नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तत्परता सूचकांक में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तत्परता सूचकांक में गुजरात जो कि टॉप पे रहा है। उसके बाद अगला प्रश्न है क्या कह रहा है कि सेंट्रल बैंकिंग पुरस्कार, ठीक है, सेंट्रल बैंकिंग पुरस्कार 2022 में गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसे मिला है? तो मारियो मॉर्सेल को मिला है। 10 दिवसीय महोत्सव भारत भाग्य विधाता का उद्घाटन किसने किया? स्मृति ईरानी ने किया। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार प्रति व्यक्ति आय के मामले में, प्रति व्यक्ति आय के मामले में शीर्ष स्थान पर कहा कौन रहा? सिक्किम। और शुद्ध आय के हमने देखा था जो कि तेलंगाना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, टेनिस इतिहास में पोलैंड की पहली विश्व वन खिलाड़ी, विश्व नंबर वन खिलाड़ी कौन बनी है? Iga Swiatek, Iga Swiatek. Ritu Khanduri किस राज्य की विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी है? तो ये आपका उत्तराखंड हो जाएगा, रितु खंडूरी, ठीक है। चलिए उसके बाद हमारा अगला सवाल क्या है? अगला सवाल बनता है 28 मार्च 2022 को भारतीय नौसेना की किस जहाज को प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित किया गया? तो I S Balsura, I S Balsura. Swiss Open, Swiss Open 2022 यानी बैडमिंटन 2022 का खिताब किसने जीता? पीवी सिंधु ने। राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। उत्कृष्टता नेतृत्व पुरस्कार 2022 किसे मिला है? तो सीमा रेखा को मिला है। उत्कृष्ट नेतृत्व पुरस्कार 2022 किसे मिला है? तो ये सीमा रेखा को मिला है। नेक्स्ट वन की किसे मेंटल हेल्थ अवेयरनेस के लिए time hundred impact award, time hundred impact award Deepika Padukone को दिया गया, दीपिका पादुकोण को। चलिए अब मार्च का जो कि आखिरी सवाल ये है कि 31 मार्च 2022 को राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव 2022 का ग्यारहवां संस्करण कहाँ मनाया गया? तो ये आंध्र प्रदेश में मनाया गया। अच्छा एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि 31 मार्च 2022 को ही BBC sports women of the year का अवार्ड किसे मिला? तो मीराबाई चानू को मिला। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा आने वाले एग्जाम्स के लिए। देखिए सबसे पहला प्रश्न ये है कि 1 अप्रैल 2022 को भारत और किस देश के बीच 20वां द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण, वरुण 2022 भारत और फ्रांस के बीच होता है वरुण, ये याद रखिएगा। Catch the rain campaign, catch the rain campaign 2022 को किसने, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया? तो मणिपुर, मणिपुर, ठीक है। कैसे याद रखेंगे?
रैन हो रहा है तो कैच कर रहा है मणि को, मणि को कैच कर रहा है रैन में, मणि को कैच कर रहा है रैन में। आईपीएल में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? Evan Bravo, Evan Bravo. चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किस देश में आर्थिक संकट की वजह से सार्वजनिक आपातकाल की घोषणा की गई है? श्रीलंका। सार्वजनिक आपातकाल की घोषणा की गई है श्रीलंका, ठीक है। सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा बना है? तो उत्तर प्रदेश। भारत और श्रीलंका के बीच क्या होता है? स्लिनेक्स होता है, स्लिनेक्स याद रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा बन गया है? उत्तर प्रदेश। अब यह अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि आ, मतुआ मतुआ धर्म महामेला 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये पश्चिम बंगाल में। कैसे याद रखेंगे? मतुआ, मत तु आ, मतुआ बांग्ला पे, मतुआ बांग्ला में, ठीक है, मत तु आ बांग्ला में। तो मतुआ धर्म सम्मेलन बांग्ला यानी कि पश्चिम बंगाल, याद रखिएगा। आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश के cricketer Peter Nevill, Peter Nevill ने संन्यास की घोषणा की है? तो Australia, Peter Nevill Australia. ICC women's cricket world cup 2022 किसने जीता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, ऑस्ट्रेलिया ने। किस मंत्रालय ने मंदिर 360 यानी टेम्पल 360 वेबसाइट लॉन्च किया है? तो केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के द्वारा ये लॉन्च किया गया, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? नेक्स्ट वन है कि किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना का फसल बीमा पोर्टल लॉन्च किया है? तो हरियाणा, हरियाणा मुख्यमंत्री बीमा, सॉरी मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना, तो ये हरियाणा याद रखना है, हरियाणा। अगला प्रश्न कि मियामी ओपन टेनिस खिताब 2022 खिताब किसने जीता है? मियामी ओपन टेनिस खिताब 2022 किसने जीता है? तो ईगा स्वेटेक, ईगा स्वेटेक जो कि पोलैंड के हैं, तो पोलैंड की हैं खास करके, ये ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि चंद्रपुर, चंद्रपुर दुनिया में तीसरा सबसे गर्म स्थान दर्ज किया गया, कहाँ पर पड़ता है? महाराष्ट्र में, ठीक है, तो ये याद रहेगा। ईगा स्वेटेक कहाँ की है? तो ये आ, क्या बताया मैंने, पोलैंड की है, पोलैंड की है, ये याद रखिएगा। और चंद्रपुर महाराष्ट्र याद रखना है। और राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाते हैं? राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल को मनाया जाता है, ये याद रखिएगा, 5 अप्रैल को। 13 नए जिलों के साथ एक नया नक्शा तैयार किया आंध्र प्रदेश। और उसके बाद एक प्रश्न यहाँ पे है, देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किस जिले में स्कूल चलो अभियान को स्टार्ट किया? स्कूल चलो अभियान को स्टार्ट किया श्रावस्ती में। उसके बाद अगला सवाल आता है कि 5 अप्रैल 2022 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कावल उत्थवी, कावल उथवी ऐप को लॉन्च किया? कावल उथवी ऐप लॉन्च किया गया तमिलनाडु में, कावल उथवी ऐप तमिलनाडु में, ठीक है। गया ससोमा, गया ससोमा गांव, गया ससोमा गांव सामुदायिक संग्रहालय बनाया कहाँ पे? लद्दाख में। ससोमा, गया ससोमा गांव लद्दाख, ये याद रखिएगा लद्दाख। आगे देखते हैं नेक्स्ट वन क्या है कि चमेली देवी जैन पुरस्कार 2021 किसे मिला है? तो चमेली देवी जैन पुरस्कार दिया गया है आरिफा, आरिफा जौहरी को, आरिफा जौहरी। और मैंने आपको कल एक शॉर्ट्स वीडियो बनाया था जिसमें आपको अच्छे तरीके से बताया था चमेली देवी जैन पुरस्कार के बारे में कि ये पुरस्कार सबसे पहला 1981 में नीरजा चौधरी को दिया गया था। और जो चमेली देवी जैन पुरस्कार होता है वो महिला मीडिया जो पर्सन होती है उन्हीं को दिया जाता है, तो ये याद रखिएगा। और 2021 का विजेता कौन रही? आरिफा जौहरी, जो कि मुंबई के एक पत्रकार हैं और ये स्क्रॉल इन में काम करती हैं। चलिए उसके बाद है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाते हैं? विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है 7 अप्रैल को, 7 अप्रैल को याद रहेगा। सरस्वती सम्मान 2021 किसे मिला है? रामदरस मिश्रा को। रामदरस मिश्रा, इनके उपन्यास क्या है? मैं तो यहाँ हूँ, मैं तो यहाँ हूँ, इसी के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न कि किस भारत के किस शहर में कोरोना का नया वेरिएंट एक्स ई पाया गया है? एक्स ई पाया गया कहाँ पर? मुंबई में। कोरोना का नया वेरिएंट एक्स ई पाया गया मुंबई में। रामनाथ कोविंद ने किस देश में पीले ट्यूलिप फूल की एक प्रजाति का नाम मैत्री रखा है? मैत्री रखा है जो कि नीदरलैंड, मैत्री नीदरलैंड, ठीक है, मैत्री नीदरलैंड। सैटेलाइट इंटरनेट लॉन्च हेतु 3 फर्मों के साथ समझौता किसने किया? अमेजन ने किया। सैटेलाइट इंटरनेट लॉन्च हेतु 3 फर्मों के साथ समझौता किया किसने? अमेजन ने। अगला प्रश्न है कि संत नामदेव, संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? सत्यपाल मलिक, सत्यपाल मलिक को। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कि पृथ्वी अवलोकन के लिए एक नए उपग्रह गाओफेन 303 सफलतापूर्वक लॉन्च किया किसने? चाइना ने। गाओफेन 303 सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया चाइना के द्वारा। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में वन हेल्थ फ्रेमवर्क शुरू किया गया। किस राज्य में पायलट प्रोजेक्ट के तहत वन हेल्थ फ्रेमवर्क शुरू किया गया? उत्तराखंड। वन हेल्थ फ्रेमवर्क शुरू किया गया उत्तराखंड में। किस देश के फोटोग्राफर ने world press photo of the year 2022 का खिताब जीता है? कनाडा। कनाडा ये करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और उसके बाद हमारा अगला सवाल देखिए क्या नेक्स्ट वन है कि अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए चयनित होने वाला पहला हिंदी उपन्यास कौन सा है? तो ये आपका टॉम ऑफ सैंड जो कि गीतांजलि श्री को मिला, ये याद रखिएगा। 10 अप्रैल यानी कि विश्व होम-, होम्योपैथी जो दिवस होता है वो प्रत्येक वर्ष 10 अप्रैल को मनाते हैं। विश्व होम्योपैथी दिवस 10 अप्रैल को मनाया जाता है। उसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे है कि विश्व के सबसे अमीर स्वनिर्मित महिला 2022 की सूची में कौन है? तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको चलो हम लोग हटा ही देते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि किस देश ने शाहीन थ्री मिसाइल का सफल परीक्षण किया? शाहीन थ्री आपका हो गया, शाहीन जब नाम दिखे तो पाकिस्तान को टिक करिएगा। किसने प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार, अमर मित्रा, ओ हेनरी पुरस्कार जीता है? ओ हेनरी जो था वो अमर हो गया, वो हेनरी जो था वो अमर हो गया, याद रखेंगे अमर मित्रा, अमर मित्रा, ठीक है। एक स्टेशन एक उत्पाद पहल शुरू किया गया कहाँ पर? दक्षिण मध्य रेलवे में। दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर? सिकंदराबाद। वन स्टेशन वन उत्पाद, वन स्टेशन वन उत्पाद, दक्षिण मध्य रेलवे सिकंदराबाद इसका मुख्यालय है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि नीति आयोग के आ, नीति आयोग के राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? गुजरात। नीति आयोग के राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में टॉप पे कौन रहा? गुजरात टॉप पे रहा है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि कागड़ा चाय को जीआई टैग मिला है। कागड़ा चाय को जीआई टैग मिला है कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। एक चीज़ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अभी जैसे आप बिहार Current Affairs हमारा देख रहे हैं नोट्स वाली, जो कि नोट्स हमारा कलेक्शन किया गया उसी को हम लोग कवर करते हैं वीडियो के थ्रू। उसी तरह से हम लोग जैसे ही आपका स्पीडी कंप्लीट हो जाएगा, स्पीडी कंप्लीट हो जाता है आठ से नौ मंथ, तो हम उसके बाद क्या करेंगे कि अपना नेशनल वाला जो मेरा नोट्स है ये करंट का, उस पर हम लोग वीडियो बनाना शुरू करेंगे, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को वो वीडियो पसंद ज़रूर आएगा। चलिए फिलहाल बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया? छप्पनवा ज्ञानपीठ, देखिए छप्पन छप्पन लास्ट में ना आ रहा है तो फुक्कन फुक्कन इस तरह से याद रखिएगा, छप्पन फुक्कन। चलिए अगला प्रश्न, डीआरडीओ ने टैंक रोधी निर्देशक मिसाइल हेलिना का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ किया? तो राजस्थान में। हेलिना का राजस्थान में, ध्यान रखिएगा हेलिना का राजस्थान में, ऐसा कंफ्यूज मत होना कि चांदीपुर के उड़ीसा से किया जाता है तो उड़ीसा को टिक करेंगे, लेकिन हेलिना जो है वो राजस्थान से किया गया, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, कंफ्यूजन पॉइंट है। अगला प्रश्न कि किस आईआईटी ने भारत का पहला स्वदेशी पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक घुटना बनाया? घुटना को बनाया किसने? आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास ने। 2022 का चौथा यूएस इंडिया 2+2 जो वार्ता होता है मंत्री स्तरीय संवाद कहाँ संपन्न हुआ है? वाशिंगटन डीसी में संपन्न हुआ है, वाशिंगटन डीसी में। 13 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया गया? सियाचिन दिवस। सियाचिन जो दिवस है वो 13 अप्रैल को मनाया गया। 2026 में राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी कौन करेगा? ऑस्ट्रेलिया करेगा, ऑस्ट्रेलिया, राइट। पहला खेलो इंडिया नेशनल रैंकिंग महिला तीरंदाजी टूर्नामेंट कहाँ आयोजित किया गया? झारखंड में, झारखंड में। जंगली जानवरों को कानूनी दर्जा देने वाला पहला जो देश बना है कौन सा बना? इक्वाडोर। इक्वाडोर की राजधानी आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, इक्वाडोर की राजधानी क्या होता है। अगला सवाल है कि 13 अप्रैल 2022 को किसे प्रथम लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? पहला ये पुरस्कार मिला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। अगला प्रश्न कि किसे E E Y entrepreneur of the year का अवार्ड मिला है? तो फाल्गुनी नायर, ये याद रहेगा, फाल्गुनी नायर। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 15 अप्रैल को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो हिमाचल प्रदेश ने अपना स्थापना दिवस मनाया। सूचना अनुसार कौन सा देश स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेज़बानी करेगा? स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप की मेज़बानी करेगा भारत। हिम प्रहरी योजना को स्टार्ट किया किसने? हिम प्रहरी योजना को स्टार्ट किया गया वो उत्तराखंड के सरकार के द्वारा। हिम प्रहरी योजना उत्तराखंड के सरकार के द्वारा। हथियार प्रणालियों के रखरखाव के लिए भारतीय वायुसेना के किस आईआईटी के साथ समझौता हुआ है? तो आईआईटी मद्रास के साथ। किस क्षेत्र में? तो हथियार प्रणालियों के रखरखाव के लिए भारतीय जो वायुसेना है उन्होंने आईआईटी मद्रास के साथ समझौता किया। अगला प्रश्न है कि कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार किसे मिला? कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 किसे मिला? तो भूषण कुमार और कुष्ठ ट्रस्ट जो है गुजरात, उन दोनों को मिला है। भूषण कुमार और कुष्ठ ट्रस्ट को दिया गया। उसके बाद है नेक्स्ट वन की पोइला वैशाख। पोइला वैशाख जो कि उत्सव कहाँ मनाया गया? तो ये आपका बांग्लादेश में मनाया गया। पोइला वैशाख बांग्लादेश में मनाया गया। आगे देखते हैं उसके बाद नेक्स्ट वन क्या है। 16 अप्रैल 2022 को खबरों में रहा नेपच्यून मिसाइल सिस्टम किस देश से संबंधित है? नेपच्यून मिसाइल सिस्टम यूक्रेन से संबंधित है, यूक्रेन, ठीक है। आयरन बीम का सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया? किस देश ने आयरन बीम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? इजरायल।
और किस राज्य सरकार ने 14 अप्रैल को समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा किसने की है? तमिलनाडु की सरकार ने, ठीक है, तमिलनाडु की सरकार ने। 16 अप्रैल 2022 को खबरों में रहा मोस्कवा। मोस्कवा किस देश का प्रसिद्ध युद्धपोत है? मोस्कवा युद्धपोत है, तो ये आपका रूस का, रूस बिल्कुल सही होगा, रूस। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न क्या है? सूचना अनुसार एनएचपीसी कहाँ हरित हाइड्रोजन परियोजना विकसित करेगी? हरित हाइड्रोजन परियोजना विकसित करेगी कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। कांगड़ा को जीआई टैग ऊपर मैंने देखा था, ये याद रखना है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 1064 यानी कि दस सौ चौंसठ भ्रष्टाचार विरोधी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? तो ये आपका उत्तराखंड हो जाएगा, उत्तराखंड याद रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि सोने के सबसे बड़ा उपभोक्ता देश कौन बन गया? विश्व में सोने का सबसे बड़ा उपभोक्ता देश कौन सा बन चुका है? तो यहाँ पे चाइना हो जाएगा, उपभोक्ता देश बन चुका है। उसके बाद किस आईआईटी ने ऊर्जा कुशल तकनीक विकसित करने के लिए एनटीपीसी के साथ समझौता किया? तो आईआईटी गुवाहाटी यहाँ पे करेक्ट होगा, आईआईटी गुवाहाटी। विश्व विरासत दिवस यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाते हैं? तो ये आपका 18 अप्रैल को मनाया जाता है, 18 अप्रैल को। माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप किसने विकसित किया? माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप को विकसित किया किसने? महाराष्ट्र ने। महाराष्ट्र बिल्कुल सही आंसर है, याद रखिएगा। उसके बाद है दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला इंटरनेट रेडियो जो कि रेडियो दक्ष कहाँ शुरू किया गया? तो ये नागपुर में किया गया, नागपुर में, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्या कह रहा है कि जोंगजिंग, जोंग जिंग सिक्सटी उपग्रह को किसने सफलतापूर्वक लॉन्च किया? इन लोगों का नाम से क्लियर हो जाता है, याद रखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जो कि विश्व लीवर दिवस कब मनाते हैं? तो ये आपका 19 अप्रैल को मनाया जाता है। और अगला प्रश्न है कि उष्णकटिबंधीय तूफान जो मेगी है वो किस देश में बड़े पैमाने पर विनाश किया? तो फिलीपींस में। और इससे पहले फिलीपींस में हमने राय देखा था, ये याद रहेगा। एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला पहला जो राज्य कौन सा बन गया? राजस्थान। एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला राजस्थान। अगला सवाल दिया गया है कि 20 अप्रैल को करगा मंदिर महोत्सव कहाँ मनाया गया? करगा कर्नाटक, करगा कर्नाटक, करगा कर्नाटक नाम से थोड़ा सा कोलरेट हो रहा है तो करगा कर्नाटक ये याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अगला सवाल, 21 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी कि सिविल, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस जो मनाया था वो 21 अप्रैल को मनाया जाता है। परमाणु सक्षम मिसाइल सरमत, सरमत रूस, सरमत रूस, ठीक है। रूस शर्मा नहीं रहा था अभी हाल ही में, ठीक है। रूस बिल्कुल भी नहीं शर्मा रहा था यूक्रेन से युद्ध करने में, इतना बड़ा देश होकर के छोटे देश पर हमला किया था, शर्मा नहीं रहा था, यानी सरमत रूस बिल्कुल सही है। चलिए सरमत रूस। उसके बाद अगला प्रश्न है कि 21 अप्रैल 2022 को गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना को कहाँ शुरू किया गया? तो गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना को स्टार्ट किया गया झारखंड में। झारखंड बिल्कुल सही होगा। देखिए फ्रेंड्स, जो लोग, मैं आपको बता दूं कि जो लोग अभी फ़िलहाल में Bihar SSC CGL के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं उनके लिए हमारे चैनल पे जो सॉरी हमारे एप्लीकेशंस पे जो कोर्स चल रहा है उस पर काफ़ी अच्छी डिस्काउंट चल रही है और उसका कोर्स की प्राइस बहुत जल्द बढ़ने वाला है। और अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो मटेरियल दी गई है वो एग्जाम्स ओरिएंटेड है और सभी चीज़ें आपको वहाँ पे मिल जाएगा। हमारे नोट्स, हमारी पीडीएफ, वो सब चीज़ वहाँ पे डाला गया, वहाँ से अपना देख करके स्टडी कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा पीडीएफ को आप डाउनलोड नहीं कर सकते, स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते, सिर्फ और सिर्फ आपको फ़ोन में ही पढ़ना होता है। अगर अच्छी मटेरियल मिल रही है तो यार पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है, अगर पढ़ना है तो आप मन से पढ़ सकते हो। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप जाकर के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशंस की लिंक है, डाउनलोड कर लीजिए। स्टोर सेक्शन में जाइएगा, जाकर के वहाँ पे आप लॉगिन करके स्टोर सेक्शन में जाकर के अपनी पसंद की जो भी कोर्सेस हैं ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए फिलहाल हम बढ़ते हैं अगले पॉइंट्स की तरफ। अगला पॉइंट्स है कि भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? भारत का पहला शुद्ध संयंत्र, शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र ये आपका असम में किया जाएगा, असम में। 22 अप्रैल 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी कि पृथ्वी, विश्व पृथ्वी दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस। अगर आपसे पूछे कि बिहार पृथ्वी दिवस कब मनाया जाएगा, बिहार पृथ्वी दिवस, तो ये आपका 9 अगस्त को, 9 अगस्त को, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद अगला question, young global leader award, young global leader award से किसे सम्मानित किया गया? Raghav Chadha, Raghav Chadha, young global leader award से राघव चड्ढा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, विष्णुपुर, किस राज्य के विष्णुपुर जिले को उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला है? तो ये आपका मणिपुर हो जाएगा, मणिपुर। ऊपर में देखा था क्या, कैच द रैन अभियान स्टार्ट किया गया था मणिपुर में, ठीक है। आगे देखते हैं, देखिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय क्रिकेटर को, यानी किस भारतीय क्रिकेटर को वेस्टर्न के five cricketers of the year 2022 के लिए नामित किया गया? तो ये रोहित शर्मा, बिल्कुल सही होगा। और 23 अप्रैल 2022 को आईसीसी का महाप्रबंधन किसे नियुक्त किया गया? वसीम खान, वसीम खान, ये याद रखेंगे। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष मनाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होता रहता है। कचरे को ऊर्जा में बदलने के लिए दिल्ली जल बोर्ड के साथ करार किया किसने? एनटीपीसी ने। कचरे को ऊर्जा में बदलने के लिए दिल्ली जल बोर्ड ने किसके साथ करार किया? तो ये आपका एनटीपीसी के साथ। भारतीय तटरक्षक बल ने नया जहाज ऊर्जा प्रवाह, ऊर्जा प्रवाह कहाँ शामिल किया? तो ये भरूच में शामिल किया भारतीय तटरक्षक बल ने नया जहाज उर्वा ऊर्जा प्रवाह। विश्व मलेरिया दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाते हैं? तो विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है 25 अप्रैल को, 25 अप्रैल को। उसके बाद अगला सवाल देखिए, सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक सैन्य खर्च, सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक सैन्य खर्च में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? ये आपका अमेरिका है। भारत की रैंक क्या है आप कमेंट करके बताएंगे भारत की रैंक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि जामताड़ा जिला, जामताड़ा जिला हर गांव में पुस्तकालय का पहला जिला बन चुका है, यानी किस राज्य का जो जामताड़ा जिला है वो हर गांव में एक पुस्तकालय लगाने वाला पहला जिला बन चुका है? तो झारखंड, ठीक है, झारखंड। और बिहार के संबंध में हमने क्या देखा? बिहार के संबंध में ये है कि हर पंचायत में एक पुस्तकालय खोलने वाला पहला जो जिला है वो पूर्णिया है, ठीक है, पूर्णिया। अगला प्रश्न कि खोंगजोम दिवस मनाया गया, खोंगजोम दिवस कहाँ पर? मणिपुर में। खोंगजोम दिवस मणिपुर में। और यहाँ पे हमने क्या देखा था एक और उत्कृष्टता के लिए, यानी कि विष्णुपुर जिले को, विष्णुपुर जिले को उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला मणिपुर में। और कैच द रैन अभियान मणिपुर में।
चलिए, पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में, गेस्ट ऑफ ऑनर कंट्री के रूप में किसने भाग लिया? तो ये भारत ने लिया। पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में गेस्ट ऑफ ऑनर कंट्री के रूप में भारत ने भाग लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस राज्य ने 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाने की घोषणा की है? ऊपर में देखे थे 14 अप्रैल था, 14 अप्रैल को समानता दिवस के रूप में तमिलनाडु ने ही घोषणा किया था और यहाँ पे कि 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के रूप में तमिलनाडु मनाने की घोषणा की है। ठीक है, champions of the earth life time achievement awards किसे मिला है? तो sir David Attenborough, sir David Attenborough को मिला है, ये याद रखिएगा। चैंपियंस ऑफ अर्थ पुरस्कार, champions of earth life time achievement award sir David Attenborough. 2022 के लिए UNESCO world book capital, UNESCO world book capital किसे नाम नामित किया गया? तो ग्वाडलजारा, ग्वाडलजारा जो कि एक मैक्सिको का शहर है, ग्वाडलजारा, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट वन है कि 27 अप्रैल 2022 को किस देश के राष्ट्रपति को जॉन एफ कैनेडी पुरस्कार मिला है? जॉन एफ कैनेडी पुरस्कार यूक्रेन, जॉन एफ कैनेडी पुरस्कार यूक्रेन। अगला प्रश्न कि भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन दूधवाणी, दूधवाणी को उद्घाटन कहाँ पे किया गया? गुजरात में, दूधवाणी गुजरात में। अच्छा, ऊपर मैंने देखा था दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला इंटरनेट रेडियो जिसका नाम क्या था? रेडियो दक्ष। रेडियो दक्ष कहाँ पे लॉन्च किया गया? नागपुर में ही। तो ये ध्यान रखना नागपुर में, और ये आपका गुजरात रेडियो स्टेशन दूधवाणी गुजरात में। ठीक है, उसके बाद अगला प्रश्न है कि पर्णहिता पुष्करलु, पुष्करलु है, पुष्करलु त्यौहार, पर्णहिता पुष्करलु त्यौहार 2022 कहाँ मनाया गया? तेलंगाना में, तेलंगाना में। उसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे बनता है, देखिए यहाँ पे एक है कि सूर्य ग्रहण का कैप, वीडियो कैप्चर किया। एक्चुअली पूरा प्रश्न ये है कि किस स्पेस एजेंसी ने, किस स्पेस एजेंसी ने परसेवरेंस ने, किस स्पेस, स्पेस एजेंसी के परसेवरेंस ने मंगल ग्रह पर सूर्य ग्रहण का वीडियो, मंगल ग्रह पर सूर्य ग्रहण का वीडियो कैप्चर किया, तो ये आपका नासा होगा। ठीक है, नासा। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस राज्य सरकार ने सामाजिक जागरूकता अभियान सांस, सामाजिक जागरूकता अभियान सांस को शुरू किया? कर्नाटक ने, कर्नाटक। ठीक है, कर्नाटक। अगला प्रश्न क्या है कि किस राज्य की सरकार ने संगीत को बढ़ावा देने के लिए संगीत परियोजना शुरू किया? संगीत परियोजना ये आपका मेघालय हो जाएगा, मेघालय, संगीत परियोजना मेघालय। वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर कौन सा बन गया? वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला जो शहर बन गया वो आगरा, उत्तर प्रदेश का आगरा। आगे बढ़ते हैं, तो उसके बाद देखिए अगला सवाल क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत का पहला अमृत सरोवर, अमृत सरोवर स्थापित हुआ? तो ये आपका रामपुर। कहाँ पे होगा? उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत का पहला अमृत सरोवर स्थापित हुआ है? तो रामपुर, ये करेक्ट होगा, रामपुर। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है कि स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन, स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करने वाला पहला जो एयरलाइंस है वो कौन सा बना है? गगन का इंडिगो, इंडिगो करेक्ट होगा। स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का प्रयोग करने वाला पहला जो एयरलाइंस बना है वो इंडिगो बना है। और उसके बाद आखिरी क्वेश्चन है जो कि आप देख सकते हैं क्या है कि किसने प्रतिष्ठित विटली गोल्ड अवार्ड जीता है? विटली गोल्ड अवार्ड जीता है किसने? चारुदत्त मिश्रा। क्यों? इन्होंने हिम तेंदुए के बारह हिम तेंदुए को संरक्षण किया, यानी कि भारत में उनके संरक्षण के लिए इसी को देखते हुए इनको ये विटली गोल्ड अवार्ड दिया गया चारुदत्त मिश्रा को। देखिए सबसे पहला प्रश्न ये कि एक मई 2022 को किस भारतीय अभिनेत्री को पचहत्तरवें कॉन्स फिल्म फेस्टिवल की जूरी सदस्य जूरी सदस्य के रूप में शामिल किया गया था? तो दीपिका पादुकोण यहाँ पे करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न बनता है कि राजस्थान में मियाँ का बड़ा, मियाँ का बड़ा रेलवे स्टेशन जो इसका नाम बदल करके क्या रखा गया? तो इसका नाम रखा गया है महेश नगर हाल्ट, महेश नगर हाल्ट। चलिए उसके बाद है अगला सवाल क्या बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि किस देश के लैंडस्केप, लैंडस्केप गार्डन जिसको हम लोग कहते हैं सिटियो बुर्ले मार्क्स, सिटियो बुर्ले मार्क्स को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में दर्जा दिया गया, तो ये आपका हो जाएगा ब्राज़ील, ठीक है, ब्राज़ील। नेक्स्ट वन है कि जीन बैंक परियोजना की मंजूरी किसने दी है? जीन बैंक परियोजना की मंजूरी महाराष्ट्र ने दी है, तो ये याद रखना है। आगे देखते हैं, उसके बाद है अगला सवाल, तीन मई को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता जो दिवस है, प्रेस स्वतंत्रता दिवस प्रत्येक वर्ष तीन मई को मनाया जाता है, तो इसे याद रहेगा तीन मई। नेक्स्ट वन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार के रूप में कौन बने हैं? तो ये तरुण कपूर, तरुण कपूर बने हैं प्रधानमंत्री मोदी के नए सलाहकार। दुनिया का पहला taxi flying airport urban air one vertiport कह सकते हैं, अर्बन एयर वन वर्टिपोर्ट कहाँ बनाया गया? तो ये इंग्लैंड में बनाया गया, इंग्लैंड में। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, किस राज्य के मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की, यानी किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री मितान योजना को स्टार्ट किया? तो ये छत्तीसगढ़ करेक्ट होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता? तो संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है और इसको जीता है केरल, केरला ने, किसे हरा करके? वेस्ट बंगाल को हरा करके, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट वन है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के किस जिले में देश के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया? इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया गया बिहार के पूर्णिया में, बिहार के पूर्णिया जिले में, राइट। नेक्स्ट वन है कि किस राज्य सरकार ने जीवहाला नामक विशेष ऋण जो कि योजना शुरू की है, जीवहाला, तो ये स्टार्ट किया महाराष्ट्र की सरकार ने। उसके बाद अगला प्रश्न है कि 6 मई 2022 को देश में, किस देश में दुनिया का पहला लंबा कांच का पुल यानी कि सफ़ेद ड्रैगन खोला गया? सफ़ेद ड्रैगन खोला गया, ये वियतनाम करेक्ट होगा, सफ़ेद ड्रैगन। ट्रेनों में तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन आहट को किसने चलाया? तो ये आरपीएफ ने चलाया, आरपीएफ ने चलाया। उसके बाद है flow chemistry, flow chemistry technology hub कहाँ स्थापित किया गया? तो फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब को स्थापित किया गया हैदराबाद में, हैदराबाद में।
चलिए उसके बाद है अगला सवाल देखिए क्या है। नेक्स्ट वन है कि 7 मई को किसने अपना बासठवां स्थापना दिवस मनाया? मई 1960 में इसकी स्थापना हुई थी, तो ये ध्यान रहेगा किसने, ब्रो, ठीक है, ब्रो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बॉर्डर और रोड ऑर्गेनाइजेशन होता है। 7 मई 2022 को इसने अपना बासठवां स्थापना दिवस मनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है? अगला प्रश्न है कि विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 किसे सम्मानित किया गया? दो विश्व खाद्य पुरस्कार जो है प्रत्येक वर्ष दिया जाता है और इस वर्ष मिला है किसे? सिंथिया रोसेंग रोसेनगवेज, ठीक है, सिंथिया रोसेनवेज जो कि ये अमेरिका से संबंध रखती हैं। विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया गया? विश्व रेड क्रॉस दिवस प्रत्येक वर्ष 8 मई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि नेथना बीमा योजना के तहत बीमा कवरेज को बढ़ाया है किसने? तेलंगाना ने। तेलंगाना ने, तो ये ध्यान रखिएगा नेथना बीमा योजना का संबंध किससे? तेलंगाना से। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न क्या है? नेक्स्ट वन दिया गया कि 9 मई 2022 को किसने 26वीं बार माउंट एवरेस्ट फतह कर अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है? तो कामी रीता शेरपा जो कि नेपाल से संबंध रखती हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला सवाल है, 10 मई 2022 को 8000 मीटर से अधिक की 5 चोटियों पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो इनका नाम है प्रियंका मोहिते। प्रियंका मोहिते जो कि महाराष्ट्र से संबंध रखती हैं। किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री मुफ्त शिविर कनेक्शन योजना, मुख्यमंत्री मुफ्त शिविर कनेक्शन योजना शुरू की है? तो दिल्ली करेक्ट आंसर बन जाता है। भारत के पहले बायोगैस संचालित ईवी यानी कि इलेक्ट्रिकल वही होता है इलेक्ट्रिकल व्हीकल जो कि चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि बायोगैस संचालित है ये मुंबई में, बायोगैस संचालित मुंबई में। चलिए उसके बाद अगला सवाल क्या है? नेक्स्ट वन है कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाते हैं? बहुत बार पूछा जाता है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस प्रत्येक वर्ष हम ये 11 मई को मनाते हैं। पहले खादी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? पहले खादी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया नई दिल्ली में। नई दिल्ली में कहाँ पर एक क्रॉसिंग का नाम लता मंगेशकर के नाम पर रखा गया? तो ये अयोध्या में रखा गया, इसे याद रखिएगा, अयोध्या में। नेक्स्ट वन कि किस राज्य के किस राज्य ने लाडली लक्ष्मी योजना 2.0, लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 को लॉन्च किया? तो ये आपका मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। बताइए कि किन चार भारतीयों ने जो कि फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता है? तो पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता है किसने? तो दानिश सिद्दीकी मरणोपरांत इनको मिला, ध्यान रखा दानिश सिद्दीकी को मरणोपरांत, अदनान आबिदी और सना इरशाद मट्टू और अमित दवे, ये सभी को आपको याद रखना है और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट दानिश सिद्दीकी हो जाएंगे। उसके बाद अगला सवाल क्या है? नेक्स्ट प्रश्न बनता है, भारतीय वास्तुकार, भारतीय वास्तुकार को प्रतिष्ठित रॉयल गोल्डन मेडल 2022 से सम्मानित किया गया। तो बालकृष्ण दोली, बाल सॉरी बालकृष्ण दोषी रॉयल गोल्ड मेडल जो है वो किस क्षेत्र में दिया था? तो ये आर्किटेक्ट के क्षेत्र में दिया था, ये याद रखिएगा, बालकृष्ण दोषी करेक्ट होगा।
अगला सवाल क्या बनता है कि भारत के मुख्य जो चुनाव आयुक्त हैं वो कौन बने हैं? मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार बने। नेक्स्ट वन है कि विशेष जो कि बांग्ला अकादमी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? विशेष बांग्ला अकादमी पुरस्कार सम्मानित किया गया ममता बनर्जी को। किस राज्य के कई हिस्सों में जो कि टमाटर फ्लू, टमाटर फ्लू का मामला दर्ज किया गया? केरल, जो कि टमाटो फ्लू ये आपका केरल में। नेक्स्ट वन है कि चारा बिजाई योजना का संबंध किस राज्य से है? तो हरियाणा से। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए ताकि आपको रोजाना वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपने इससे पहले के बाकी के मंथ को भी नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल क्या बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि तिसूर पूरम महोत्सव, तिसूर पूरम महोत्सव 2022 कहाँ मनाया गया? तो ये केरल में मनाया गया। तिसूर पूरम महोत्सव 2022 केरल में मनाया गया। श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन बने? श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन बने? रानिल विक्रम सिंधे, रानिल विक्रम सिंधे। टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? तो फ्रैंक जो कि विल विलजेक है, फ्रैंक विलजेक। टेम्पल्टन से याद रख लीजिए फ्रैंक, टेम्पल में जब भी हम जाते हैं तो एकदम फ्रैंक होकर के जाते हैं, तो बस याद रखिए टेम्पल्टन फ्रैंक, राइट। उसके बाद नेक्स्ट वन क्या है कि देश में बने विश्व के सबसे बड़े ग्लास बॉटम ब्रिज जो कि बाख लॉन्ग पैदल पुल खोला गया कहाँ पर? वियतनाम में। सफ़ेद ड्रैगन ऊपर हमने देखा था, तो वियतनाम में। सबसे लंबा सस्पेंशन फुट ब्रिज, दुनिया का सबसे लंबा सस्पेंशन फुट ब्रिज कहाँ खोला गया? तो चेक रिपब्लिक में खोला गया, चेक रिपब्लिक में। उसके बाद अगला प्रश्न बनता है आपका, देखिए क्या है, उत्कर्ष समारोह। उत्कर्ष समारोह आयोजित किया कहाँ पर? गुजरात में। उत्कर्ष समारोह आपका आयोजित किया गया गुजरात में, राइट। अगला प्रश्न, महिला हॉकी एशिया कप 2022 किसने जीता है? महिला हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब जीता है जापान ने, किसे हराकर? साउथ कोरिया को हरा करके। नेक्स्ट वन क्या है, और इसमें जो कि भारत ने कांस्य पदक जीता था चाइना को हरा करके। देखिए अगला प्रश्न क्या है कि केंद्रीय मंत्रालय ने भारत टैप, भारत टैप पहल की शुरुआत की है, किससे संबंधित है, किस मंत्रालय ने इसको स्टार्ट किया है? आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने भारत टैप पहल की स्टार्टिंग की है। उसके बाद आगे देखते हैं, नेक्स्ट प्रश्न बनता है human rated, human rated S eight sorry human rated H S है, H S two hundred solid rocket booster का सफलतापूर्वक परीक्षण किया किसने? इसरो ने। Human rated H S two hundred solid rocket booster का सफलतापूर्वक परीक्षण किया इसरो ने। उसके बाद नेक्स्ट बनता है कि बालिका सशक्तिकरण मिशन की शुरुआत किसने की है? तो एनटीपीसी ने स्टार्ट किया, इसे याद रखिएगा एनटीपीसी ने। पहली बार थॉमस कप को किसने जीता? थॉमस कप को पहली बार भारत ने जीता है, किसे हराकर? इंडोनेशिया को हरा करके। नेक्स्ट वन है कि हैदराबाद में राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक प्रयोगशाला, राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक प्रयोगशाला, फॉरेंसिक्स प्रयोगशाला को स्टार्ट किया किसने? अमित शाह ने। इसका उद्घाटन किया अमित शाह ने। आगे देखते हैं नेक्स्ट वन, ध्यान रखिएगा 16 मई को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस के रूप में मनाया जाता है, सिक्किम दिवस के रूप में मनाया जाता है। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व को राज्य का चौथा और देश का बावनवां टाइगर रिजर्व घोषित किया, कहाँ पर? राजस्थान में। ई अधिगम योजना स्टार्ट किया कहाँ पर? हरियाणा में। ई अधिगम योजना हरियाणा में। नेक्स्ट वन है कि नेशनल <coughs> सॉरी नेक्स्ट वन है कि national data and analytic platform launch किया किसने? नीति आयोग ने। नीति आयोग ने लॉन्च किया, तो इसे ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि विश्व संचार दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाते हैं? तो विश्व संचार दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है 17 मई को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, कई बार पूछा जाता है, तो इसे याद रखना है। नेक्स्ट वन है कि उबेर कप किसने जीता? 2022 में उबेर कप किसने जीता? दक्षिण कोरिया ने किसे हरा करके? चाइना को हरा करके जीता है, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न कि एलिजाबेथ बॉर्न जो है वो किस देश की प्रधानमंत्री बनी है? एलिजाबेथ बॉर्न किस देश की प्रधानमंत्री बनी है? फ्रांस की प्रधानमंत्री बनी है। दो स्वदेश निर्मित दो युद्धपोत सूरत और उदयगिरी भारतीय सेना में शामिल किया किसने? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। पूछा सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा सूरत और उदयगिरी क्या है, तो ये इस स्वदेश निर्मित दो युद्धपोत हैं, राइट। अगला सवाल क्या दिया गया कि आ, किस संस्था ने नैनोबोट्स बनाया? नैनोबोट्स बनाया आईआईएससी जो कि बेंगलुरु ने, आईआईएससी बेंगलुरु ने बनाया, तो याद रहेगा नैनोबोट्स। चलिए उसके बाद अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कहाँ से सुपोषित माँ अभियान, सुपोषित माँ अभियान का दूसरा चरण शुरुआत की गई? तो कोटा, कोटा राजस्थान करेक्ट होगा। सुपोषित माँ अभियान बस याद रखना आपको राजस्थान। उसके बाद अगला प्रश्न है कि किस ब्रिटिश पर्वतरोही ने सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट फतह किया? सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट फतह किया Kenton Cool, Kenton Cool correct होगा। पचहत्तरवां कांस फिल्म फेस्टिवल जो कि महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो फ्रांस में ही हुआ है, कांस हमेशा फ्रांस में ही होता है। उसके बाद है आ, किसने डुअल मोड लोको लोकोमोटिव नवदूत विकसित किया है? नवदूत को विकसित किया है पश्चिम मध्य रेलवे, और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? जबलपुर में। डुअल मोड लोकोमोटिव नवदूत को किसने विकसित किया है? तो पश्चिम मध्य रेलवे ने विकसित किया। कैबिनेट ने जैव ईंधन नीति में संशोधन कर इथेनॉल सम्मिश्रण लक्ष्य को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? आ, कब तक के लिए बढ़ाया? देखिए पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो लक्ष्य था 2030 तक के लिए था, अब इसको 25 से 26 कर दिया गया, 25 से 26। और वर्तमान में अगर हम बात करें तो कितना है पेट्रोल में इथेनॉल मिश्रण करने की जो अभी चल रहा है नौ दशमलव नौ नौ प्रतिशत तक पहुँच चुका है। भारत नौ पॉइंट नौ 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 प्रतिशत तक पहुँच चुका है। उसके बाद अगला सवाल है कि तमिलनाडु के किस झील को राज्य का सत्रहवां पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया? सत्रहवां पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया तो नजरायन झील। डायरेक्ट भी घुमा करके पूछा जा सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा नजरायन झील का संबंध किस राज्य से है? तो तमिलनाडु से। क्यों? तो क्योंकि ये राज्य का सत्रहवां पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया नजरायन झील। उसके बाद है ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की मेज़बानी किस देश ने की है? तो ये चाइना ने की है। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि एससीओ समिट 2022 कहाँ होने वाला है? एससीओ समिट 2022 जो है वो कहाँ होने वाला है? अभी मैंने कल आपको बताया था। चलिए उसके बाद है पहला सरकारी ओटीटी मंच किस राज्य ने शुरू किया? अपना पहला सरकारी ओटीटी मंच को शुरू किया केरल ने, केरल ने।
अगला प्रश्न है कि टेस्ट मैच में 5000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज कौन बने? 5000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज कौन बने हैं? मुशीफिकुर मुशीफिकुर रहीम, मुशीफिकुर रहीम, तो ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाते हैं? प्रत्येक वर्ष 21 मई को मनाया जाता है आतंकवाद विरोधी दिवस। नेचिफू सुरंग कहाँ स्थित है? नेचिफू सुरंग हाल ही में चर्चा में रहा और ये आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, तो इसे याद रहेगा अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न क्या है? एंथनी अल्बनीज किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? एंथनी अल्बनीज जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री बने हुए हैं। अगला प्रश्न है कि सूचना अनुसार किस राज्य ने शत प्रतिशत विद्युतीकरण लक्ष्य हासिल किया है? शत प्रतिशत विद्युतीकरण का लक्ष्य हासिल किया है किसने? गोवा ने, जो कि इसको हासिल किया लक्ष्य को। और गोवा में मैंने क्या बताया था, एथेनॉल जो म्यूजियम है गोवा में ही बनाया जा रहा है और रेबीज से मुक्त होने वाला पहला ऐसा राज्य बन चुका है गोवा। चलिए उसके बाद अगला सवाल है कि विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक कहाँ शुरू हुई? विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक दावोस स्विट्जरलैंड में शुरू हुआ। नेशनल जियोग्राफिकल सोसाइटी ने किस हिमालय पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? तो माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या है, अगला सवाल है कि इन्फोसिस का एमडी और सीईओ कौन बने हैं? इन्फोसिस का एमडी और सीईओ बने हैं सलील पारेख, सलील पारेख, ठीक है। इन्फोसिस का एमडी और सीईओ सलील पारेख। बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो उड़ीसा ने जीता है, कर्नाटक को हरा करके। ध्यान रखिए यहाँ पे सीनियर की बात की जाए, सीनियर में उड़ीसा ने कर्नाटक को हरा करके जीता है। 2022 में दूसरी बार विश्व चैंपियंस जो कि मैग्नस कार्लसन को हराया, तो मैग्नस कार्लसन को फिर से हराया 2022 में दूसरी बार आर प्रज्ञानंदन, और ये कहाँ से है मैग्नस कार्लसन? तो ये न्यूयॉर्क से संबंध रखते हैं, न्यूयॉर्क से, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में ड्रोन लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन बना है? उत्तराखंड। स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में ड्रोन लॉन्च करने वाला पहला राज्य बना है आपका उत्तराखंड। हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय खिताब किसने जीता? हरियाणा ने। ऊपर में सीनियर देखे थे, सीनियर उड़ीसा जो कि कर्नाटक हरा कर जीता था, और यहाँ पे जूनियर में हरियाणा ने जीता है। नेक्स्ट वन है कि भारतीय रेलवे और किस आईआईटी ने भारत का पहला स्वदेश स्वदेशी हाइपरलूप विकसित करने की साझेदारी की है? पहला स्वदेशी हाइपरलूप विकसित करने की जो कि साझेदारी की है, तो आईआईटी मद्रास यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा, आईआईटी मद्रास। दिल्ली के उपराज्यपाल कौन बने हैं? दिल्ली के उपराज्यपाल बने हैं विनय कुमार सक्सेना, विनय कुमार सक्सेना। उसके बाद अगला सवाल है कि विश्व स्वास्थ्य सभा ने विश्व स्वास्थ्य सभा के पचहत्तरवें सत्र को संबोधित जो कि किसने किया, संबोधित किया किसने? केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया, मनसुख मंडाविया पचहत्तरवें सत्र को संबोधित किया। संभव पोर्टल को किसने लॉन्च किया? संभव पोर्टल हाल ही में उत्तर प्रदेश के गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया, तो ये याद रखना है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट वन है क्या है कि विश्व थायराइड दिवस कब मनाते हैं? तो विश्व थायराइड दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 25 मई को, 25 मई को विश्व थायराइड दिवस मनाया जाता है। आगे देखते हैं, चलिए अगला प्रश्न है कि सिरुई लिली महोत्सव जो कि इसका चौथा संस्करण मनाया गया, सिरुई लिली महोत्सव मणिपुर में मनाया जाता है, सिरुई लिली महोत्सव मणिपुर में। डब्ल्यू एच ओ के प्रमुख कौन बने? डब्ल्यू एच ओ के प्रमुख यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो प्रमुख हैं वो टेड्रोस, टेड्रोस गैब्रियेसस, टेड्रोस गैब्रियेसस, ये इतना याद रखिए। अगला प्रश्न है कि भारत और किस देश की नौसेना के बीच बोंगो सागर, बोंगो सागर का तीसरा संस्करण हुआ बांग्लादेश, बोंगो सागर तीसरा संस्करण जो कि बांग्लादेश, और एक होता है संप्रीति भी बांग्लादेश के साथ ही होता है। किस राज्य सरकार ने एकीकृत कृषि विकास योजना, एकीकृत कृषि विकास योजना तमिलनाडु ने, ठीक है, तमिलनाडु ने। देखिए एक चीज़ आगे बढ़ने से पहले आपको बताता हूँ, ये आपका मई आज कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, मई 2022 हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपका तीन मंथ और तीन से चार मंथ बचा हुआ है, तो वो भी हम कंप्लीट करने के बाद चार दिन में कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम आपको अपना जो हैंड राइटिंग नोट्स वाला नेशनल और इंटरनेशनल Current Affairs है वो मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। जिस तरह से आपने बिहार Current Affairs देखा उसी तरह से हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे, राइट। तो इसी तरह से आप हमारे साथ बने रहिए और अच्छे तरीके से अपना Current Affairs का प्रिपरेशन करते रहिए। अगला प्रश्न क्या है कि 26 मई 2022 को अपना जैव विविधता रजिस्टर, जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर कौन सा बन गया? तो ये आपका कोलकाता होगा। देखिए इसको डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है कि पीबीआर, पीबीआर पाने वाला पहला मेट्रो स्टेशन शहर कौन सा बन गया। पीबीआर का मतलब पब्लिक बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर, ठीक है, पब्लिक बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर ये पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है कि भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू एविएटर कौन बनी है? तो अभिलाषा बराक। भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू एविएटर कौन बनी है? तो अभिलाषा बराक, अभिलाषा बराक। परम पोरुल, परम पोरुल नामक सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो परम पोरुल का संबंध ध्यान रहेगा एनआईटी तिरुचिपल्ली से। और इससे पहले हमने देखा था परम प्रवेगा, परम प्रवेगा जो कि आईआईएससी बेंगलुरु में। नेक्स्ट वन है कि सर्वोच्च ब्रिटिश सम्मान से सम्मानित किया गया किसे? तो किशोर जयरामन को, किशोर जयरामन को सर्वोच्च ब्रिटिश सम्मान से सम्मानित किया गया। अगला सवाल है कि परम योद्धा स्थल कहाँ स्थित है? हाल ही में चर्चा में रहा परम योद्धा स्थल कहाँ स्थित है? तो ये आपका नई दिल्ली में पड़ता है। फ्रेंच रिवेरा फिल्म फेस्टिवल में किसे एक्सीलेंस इन सिनेमा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को फ्रेंच रिवेरा फिल्म फेस्टिवल ने सम्मानित किया गया, नवाजुद्दीन सिद्दीकी। उसके बाद अगला सवाल है कि अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीती हैं गीतांजलि श्री, इनकी अपनी जो पुस्तक है टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए, ठीक है, टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि भारत के सबसे बड़े भारत ड्रोन उत्सव, भारत ड्रोन महोत्सव 2022 आयोजन कहाँ किया गया? भारत के सबसे बड़े भारत ड्रोन महोत्सव का आयोजन किया गया नई दिल्ली के प्रगति मैदान में। लद्दाख के टुकटुक सेक्टर, लद्दाख के टुकटुक सेक्टर में किस नदी में बहा जो कि वाहन गिरने से सात जवान शहीद हो गए थे? तो ये आपका श्योक नदी होगा। श्योक नदी किसकी जो कि सहायक नदी है? सिंधु की सहायक नदी है। उसके बाद है कि भारत के पहले लेवेंडर महोत्सव का उद्घाटन जम्मू कश्मीर में किसने किया? तो पहला चीज़ तो ध्यान रखना है कि लेवेंडर महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है और इसका उद्घाटन केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किया था। बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के माउंट एवरेस्ट फतह करने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो पियाली बसाक यहाँ पे करेक्ट होगा, पियाली बसाक। क्या ध्यान रखना है, बिना ऑक्सीजन के, बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के वो माउंट एवरेस्ट को फतह किया।
तो पियाली बसाक याद रखना। नेक्स्ट वन है कि नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन किया गया। नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो गांधी सॉरी गुजरात के गांधीनगर के इफ्को कलोल में, इफ्को कलोल में किया गया नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि सत्रहवां मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव फोकस देश कौन सा चुना गया? फोकस कंट्री के रूप में बांग्लादेश को चुना गया मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में। Global organic expo 2022, global organic expo 2022 कहाँ शुरू हुआ? तो ये नई दिल्ली में शुरू हुआ है, नई दिल्ली में शुरू हुआ है। उसके बाद है कि शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉच अवार्ड किसने जीता है? शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉच अवार्ड जीता है हाल ही में पश्चिम बंगाल ने, पश्चिम बंगाल ने। और उसके बाद यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस और हैं, देख लीजिए। लास्ट क्वेश्चन है कि भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क उद्घाटन क्या किया? भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? जम्मू कश्मीर के कठुआ में, जम्मू कश्मीर के कठुआ में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि doctor V Shantaram, doctor V Shantaram life time achievement award, doctor V Shantaram life time achievement award किसे मिला गया? तो संजीत नार्वेकर को मिला, संजीत नार्वेकर को। भारतीय वायुसेना के ग्रुप कैप्टन वरुण को, वरुण सिंह को मरणोपरांत के सम्मान से सम्मानित किया गया, शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। तो कैप्टन कौन थे? ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह, किसके? भारतीय वायुसेना के। पर्यावरण संरक्षण के लिए जैव विविधता नीति को जारी किया किसने? एनटीपीसी ने। पर्यावरण संरक्षण के लिए जैव विविधता को जारी किया एनटीपीसी ने। भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन बन गया है? तो ये आपका महाराष्ट्र होगा, महाराष्ट्र। सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर को किसने लॉन्च किया? सबसे तेज, दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर माना जा रहा है फ्रंटियर, और ये आपका अमेरिका ने इसको लॉन्च किया, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 किसे मिला है? तो रश्मि साहू को मिला है टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022, रश्मि साहू को। उसके बाद अगला प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने राज्य के खिलाड़ियों को राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है? तो राजस्थान यहाँ पे करेक्ट होगा। किस देश के पूर्व कैप्टन जो है डेरेन सैमी, डेरेन सैमी को सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार मिलेगा, दिया गया? तो ये वेस्ट इंडीज के पूर्व कैप्टन थे डेरेन सैमी। उसके बाद है किस राज्य सरकार ने राजस्व की चोरी रोकने हेतु फिजिकल स्टंप पेपर की जगह ई स्टंप सुविधा की शुरुआत की है? तो Punjab is the right answer. विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? एक बार पेपर में ये पूछा जा चुका है, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, 3 जून को विश्व साइकिल दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है कि किस प्रदेश की सरकार ने कॉलोनियों और सड़कों का नाम बाबा अंबेडकर साहब के नाम पर रखने की घोषणा की है? तो Delhi is the correct answer. SEBI के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कौन पदभार ग्रहण किए? तो अश्विनी भाटिया यहाँ पे करेक्ट होगा, सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में पदभार ग्रहण किए। लगातार बीसवें वर्ष के लिए यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत कौन बने हैं? तो ये आपके सचिन तेंदुलकर होंगे, करेक्ट होगा। उसके बाद भारत का पहला liquid mirror telescope, liquid mirror telescope कहाँ शुरू किया गया? तो ये आपका उत्तराखंड में शुरू किया गया, इसे याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ परियोजना का पुरस्कार किसने जीता? तो मेघालय ने जीता। संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ परियोजना का पुरस्कार मेघालय को दिया गया, राइट।
भारत और किस देश ने रक्षा सहयोग को बढ़ावा देने के लिए विजन स्टेटमेंट, विजन स्टेटमेंट को अपनाया? इजरायल। विजन स्टेटमेंट को किसने अपनाया? इजरायल ने। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा संस्करण कहाँ हुआ? तो ये आपका हरियाणा में हुआ, चौथा संस्करण हरियाणा में, राइट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश ने, किस देश में शोधकर्ताओं द्वारा दुनिया के सबसे बड़ा जो कि पौधा खोजा गया? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में खोजा गया। किस राज्य सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष देखभाल अभियान आंचल शुरू किया? आंचल को स्टार्ट किया किसने? तो राजस्थान की सरकार ने इसको स्टार्ट किया। मिताली एक्सप्रेस जो कि तीसरी पैसेंजर ट्रेन बन चुकी है भारत और बांग्लादेश के बीच, भारत और बांग्लादेश के बीच। उसके बाद अगला प्रश्न है कि 5 जून 2022 को कौन सा दिवस यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष 5 जून को मनाया जाता है और इस वर्ष का जो थीम रखा था क्या है? Only one earth, only one earth. अगला प्रश्न है कि सबसे बड़ा जेवर यानी कि देश के सबसे बड़े जेवर एयरपोर्ट का निर्माण कौन सी कंपनी करेगी? तो टाटा प्रोजेक्ट्स करेगी, तो ये याद रखिएगा टाटा प्रोजेक्ट्स। उसके बाद अगला प्रश्न क्या बनता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 की 21 की पहली स्वर्ण पदक किसने जीता? तो काजोल सरगर, काजोल सरगर खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो चौथा संस्करण हरियाणा में हुआ उसका काजोल सरगर जो है, काजोल सरगर इसने पहला स्वर्ण पदक जीता है। किस टाइगर रिजर्व में एक नर बाघ जिसका नाम है कुंभा की मृत्यु हो गई है? तो ये आपका हो जाएगा Ranthambore Rajasthan. French Open tennis tournament, French Open tennis tournament 2022 में पुरुष और महिला एकल के विजेता कौन रहे? तो पुरुष के विजेता रहे राफेल नडाल और ये जो कि कैस्पर जो रूड थे वो उप विजेता रहे थे इसके। लेकिन यहाँ पे पूछा गया था महिला एकल, तो महिला एकल थी इगा स्विटेक, इगा स्विटेक जो कि पोलैंड की हैं, तो ये ध्यान रखिएगा राफेल नडाल और Iga Swiatek is the right answer. थोड़ा सा आप सुधार कर लीजिएगा अपने बुक में। चलिए उसके बाद क्या है नेक्स्ट वन है कि 6 जून 2022 को भारत और बांग्लादेश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति, संप्रीति होता है, बोंगो सागर होता है बांग्लादेश के बीच, तो कहाँ पर हुआ था ये? जसोर सैन्य स्टेशन बांग्लादेश में, जसोर सैन्य स्टेशन बांग्लादेश में। किस थीम के साथ विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया? तो सुरक्षित भोजन बेहतर स्वास्थ्य, सुरक्षित भोजन बेहतर स्वास्थ्य प्रत्येक वर्ष 7 जून को मनाया जाता है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, इसे याद रखिएगा। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? तमिलनाडु, तमिलनाडु दूसरा स्थान, गुजरात तीसरा स्थान, महाराष्ट्र को मिला है, तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र। उसके बाद है कि हाल ही में जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? तो डेनमार्क। और भारत की स्थिति क्या रही? सबसे बेहतरीन भारत की स्थिति रही, जो कि अंतिम से अंतिम से पहला स्थान। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बनता है कि किस राज्य ने ब्लू ड्यूक को राज्य तितली घोषित किया? ब्लू ड्यूक को राज्य तितली घोषित किया सिक्किम ने, सिक्किम करेक्ट होगा। बहुराष्ट्रीय शांति अभ्यास X Khan quest, X Khan quest 2022 कहाँ पर शुरू हुआ है? मंगोलिया में शुरू हुआ है, मंगोलिया में। मंगोलिया की राजधानी क्या होता है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है कि लेह में, लेह में माई पैड माई राइट कार्यक्रम का शुभारंभ किसने किया? तो नाबार्ड के अध्यक्ष गोविंद राजालू चिंताला ने किया। 8 जून को मनाया जाता है क्या? तो विश्व महासागर दिवस। विश्व महासागर दिवस प्रत्येक वर्ष 8 जून को मनाया जाता है। और शीतल षष्ठी पर्व जो है वो कहाँ पर मनाया गया? उड़ीसा में। शीतल षष्ठी पर्व उड़ीसा में मनाया गया। उसके बाद अगला प्रश्न है, नेक्स्ट वन बनता है कि वैखो उत्सव, वैखो उत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो वैखो उत्सव का संबंध होता है असम के साथ। मारुति सुजुकी ने एशिया के सबसे बड़े 20 मेगावाट का सोलर प्लांट कहाँ लगाया है? मारुति सुजुकी ने लगाया है मानसेर, मानसेर हरियाणा में, ठीक है, मानसेर हरियाणा में 20 मेगावाट की सोलर प्लांट लगाया है किसने? तो मारुति सुजुकी ने। लद्दाख का पैंगोंग झील, बस आप बाकी पढ़ लीजिएगा क्या है इसमें, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये पैंगोंग झील कहाँ पे? लद्दाख में पड़ता है, वो याद रखना है। उसके बाद अगला प्रश्न है क्या कि भारत का पहला रुपया आधारित crypto index, crypto index C R E eight, C R E eight launch किया किसने? कॉइन स्विच कुबेर। भारत का पहला रुपया आधारित crypto index coin switch Kuber. S M B Saathi उत्सव किसने स्टार्ट किया, किसकी पहल है? तो व्हाट्सएप की ये पहल है एस एम बी साथी। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। अच्छा, 2021 में एफडीआई के प्राप्तकर्ताओं में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? अमेरिका, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद अगला प्रश्न है कि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दुनिया का पहला right to repair, right to repair कानून कहाँ पारित किया गया? यानी कि न्यूयॉर्क में इसको पारित किया गया। डिजिटल, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दुनिया का पहला राइट टू रिपेयर जो कानून है वो पारित किया गया न्यूयॉर्क में। उसके बाद है भारत की स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ का प्रतीक season of culture, season of culture के राजदूत किसे नियुक्त किया गया? तो ए आर रहमान को। सीजन ऑफ कल्चर का राजदूत ए आर रहमान को, ए आर रहमान को। उसके बाद अगला प्रश्न बनता है कि 10 जून 2022 को तंबाकू नियंत्रण के प्रयास के लिए किसे सम्मानित किया गया? तो पीजीआई चंडीगढ़ को सम्मानित किया गया तंबाकू नियंत्रण के प्रयास के लिए। सांग्रीला संवाद, सांग्रीला संवाद एशिया सुरक्षा सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो सिंगापुर ने की है। प्रियंका मोहिते का संबंध किससे था? तो ये महाराष्ट्र से हैं, इनको ध्यान रहेगा। 8000 मीटर से ऊपर पांच चोटियों पर, पांच चोटियों पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं प्रियंका मोहिते। उसके बाद अगला प्रश्न है कि भारत ने किस नाम से जानवरों के लिए अपना पहला कोविड वैक्सीन लॉन्च किया? भारत ने अपना पहला जानवरों के लिए कोविड वैक्सीन लॉन्च किया इनकोवैक्स, इनकोवैक्स। और दुनिया का पहला जो कि रूस ने विकसित किया था कार्निकोव, कार्निकेव, ठीक है, कार्निकोव होता है, हाँ कार्निकोव है। उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि यूएन की अवर महिला सचिव, यूएन की अवर महिला सचिव कौन बनी है? तो रबाब फातिमा, रबाब फातिमा का संबंध बांग्लादेश से है। पुरुष हॉकी एशिया कप, पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता? दक्षिण कोरिया ने।
मलेशिया को हरा करके। पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का विजेता रहा दक्षिण कोरिया, उप विजेता रहा मलेशिया। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि प्रतिष्ठित क्रॉसिंग यानी कि अयोध्या की पूर्व प्रतिष्ठित क्रॉसिंग का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की गई है? लता मंगेशकर के नाम पर रखने की घोषणा की गई है। अगला सवाल बनता है कि किस राज्य के राज्यपाल ने रतन टाटा को डॉक्टरेट की मानद उपाधि दी है? तो महाराष्ट्र करेक्ट होगा, महाराष्ट्र, ठीक है। निर्मला सीतारमन, अच्छा असम वैभव किसने दिया था? तो नाम सिंगुलर है, असम वैभव। निर्मला सीतारमन ने कहाँ पर राष्ट्रीय सीमा शुल्क, राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है गोवा में, ठीक है, गोवा में। विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व रक्तदाता दिवस 14 जून को मनाया जाता है। खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का खिताब किस राज्य ने जीता है? तो ये आपका हरियाणा जीता है, दूसरा स्थान महाराष्ट्र का, तीसरा स्थान कर्नाटक का रहा। तो ये याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उसके बाद है कि इराक के बाद, ध्यान दीजिएगा, इराक के बाद सऊदी अरब को पीछे छोड़कर भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन बन गया? रसिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईसीसी वनडे रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? न्यूजीलैंड है। किस राज्य सरकार ने सुरक्षा मित्र प्रोजेक्ट, सुरक्षा मित्र प्रोजेक्ट लॉन्च किया? तो ये केरल ने लॉन्च किया सुरक्षा मित्र प्रोजेक्ट को। विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2022 में कौन सा देश जो है शीर्ष स्थान पर रहा? डेनमार्क शीर्ष स्थान पर है और भारत का स्थान 37 है। एशिया के सबसे लंबे दांत वाले हाथी जो कि इसका नाम था भोगेश्वर का निधन हो गया कहाँ पर? कर्नाटक में, कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक में। कुंभा क्या था? कुंभा एक बाघ था जो कि रणथंभौर में, उसका निधन हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बनता है। अगला प्रश्न है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जल संरक्षण के लिए pilot project Sujal, pilot project Sujal को शुरू किया? तो हरियाणा यहाँ पे करेक्ट होगा, हरियाणा। भारत, इजराइल, यूएई और किस देश ने नया I two U two, I two U two, यहाँ पे आप थोड़ा सुधार कर लीजिएगा बुक में वन टू यू टू लिख दिया, आई टू यू टू होगा, समूह बनाया, तो ये आपका अमेरिका करेक्ट होगा, अमेरिका। देखिए आई टू मतलब दो आई है तो भारत और इसराइल हो गया, दो यू है यू और टू, यानी यू दो बार है तो एक यूएई होता है और एक यूएसए होता है, इस तरह से आई टू यू टू। भारतीय प्रेस परिषद का अध्यक्ष पीसीआई के किसे अध्यक्ष बनाया गया? रंजना प्रसाद देसाई को, रंजना प्रकाश देसाई को पीसीआई का नया अध्यक्ष बनाया गया। हवाई अड्डा यानी कौन सा हवाई अड्डा हाइब्रिड बिजली परियोजना शुरू करने वाला पहला हवाई अड्डा बन गया? तो मुंबई हवाई अड्डा। हवाई अड्डा हाइब्रिड बिजली परियोजना शुरू करने वाला पहला हवाई अड्डा बन गया मुंबई हवाई अड्डा। अगला प्रश्न है कि किस राज्य ने एक गीगावाट सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित करने के लिए एनएलसी इंडिया के साथ समझौता किया? तो असम बिल्कुल राइट आंसर होगा, असम, ठीक है। चलिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि 17 जून 2022 को उन्मेष अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव, उन्मेष अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव कहाँ शुरू हुआ? तो हिमाचल प्रदेश में शुरू हुआ, इसे याद रहेगा, हिमाचल प्रदेश। उसके बाद अगला प्रश्न है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एंथम एजुथम, एंथम एजुथम योजना शुरू किया? एंथम एजुथम योजना स्टार्ट किया गया तमिलनाडु में। बालिका पंचायत शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन है? गुजरात। बालिका पंचायत शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन चुका है गुजरात। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि बांस में रहने वाले चमगादड़, बांस में रहने वाले चमगादड़ की एक प्रजाति खोजी गई है कहाँ पर? तो ये मेघालय में खोजा गया।
और चाहो तो आप मैं इस चमगादड़ का प्रजाति का नाम याद रख सकते हो, नाम से ही क्लियर होगा, मेला, मेघाल, मेघालयनस, तो मेघालय यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न की जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत और दक्षिण एशिया में किस हवाई अड्डे को, भारत और दक्षिण एशिया में किस हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ माना गया? तो बेंगलुरु हवाई अड्डे को, ठीक है, बेंगलुरु हवाई अड्डे को। किस आईआईटी संस्था ने सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए एक रोबोट को विकसित किया? तो ये आपका हो जाएगा आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास। अगला प्रश्न है कि विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाते हैं? तो विश्व शरणार्थी दिवस हम मनाते हैं 20 जून को। यहाँ पे मिस्टेक था, 20 जून होगा, सुधार करेंगे। विश्व शरणार्थी दिवस 20 जून को मनाया जाता है। उसके बाद है महिलाओं के रोजगार को बढ़ावा देने के लिए सोशल नेटवर्क, यानी कि सोशल नेटवर्क और यूएन की महिलाओं के साथ समझौता हुआ, तो लिंक्ड इन के साथ समझौता हुआ है। यूएन की महिलाओं और सोशल नेटवर्क लिंक्ड इन के साथ समझौता हुआ है महिलाओं को रोजगार को बढ़ावा देने के लिए। क्लियर। उसके बाद अगला प्रश्न है क्या कि सैयद मोदी बैडमिंटन 2022, सैयद मोदी बैडमिंटन 2022 का खिताब किसने जीता? तो पीवी सिंधु ने जीता। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, इसे याद रखिएगा। उसके बाद क्या है कि विश्व का सबसे बड़ा जीवित पौधा, ऊपर हमने देखा था सबसे बड़ा जीवित पौधा ऑस्ट्रेलिया ने खोजा, इस पौधे का नाम आप याद रख सकते हैं, आपकी मर्जी है। चलिए उसके बाद क्या बनता है, कहाँ पर मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना स्टार्ट की गई है? मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना स्टार्ट की गई है गुजरात में, गुजरात राइट होगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि वैश्विक शांति सूचकांक, वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा? आइसलैंड करेक्ट होगा। आइसलैंड भारत का स्थान क्या है? 135वां, भारत का स्थान 135वां। ऊपर में देखा था प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में 37 स्थान है और क्या था पर्यावरण सूचकांक में जो कि 180 है। उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को विश्व का सबसे सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा माना गया, तो हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि कतर में है। विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है 21 जून को और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी मनाया जाता है जो कि 21 जून को है। अगला प्रश्न क्या है कि केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने नई दिल्ली में निर्माण श्रमिकों के कौशल प्रशिक्षण हेतु किस परियोजना को शुरू किया? तो निपुण। पूछा जा सकता है कि निपुण को कहाँ पर स्टार्ट किया गया? नई दिल्ली में। किसके द्वारा? केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह के द्वारा, हरदीप सिंह पुरी के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न क्या बनता है कि federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो लीसा स्टालेकर को बनाया गया, लीसा स्टालेकर, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसे याद रखिएगा। यूएन में भारत का स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे चुना गया? तो रुचिका कंबोज को चुना गया। यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में रुचिका कंबोज को चुना गया, तो इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि किस देश की आ, कैसा क्या कह रहे हैं खुबसगुल, खुबसगुल है, खुबसगुल, खुबसगुल झील को यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व में नेटवर्क, विश्व नेटवर्क में शामिल किया गया, तो ये आपका मंगोलिया हो जाएगा, मंगोलिया, ठीक है। खुबसगुल झील कहाँ पे? मंगोलिया में, तो इसे याद रखना है। अगला प्रश्न है कि दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की मछली कहाँ पकड़ी गई है? तो कंबोडिया में पकड़ी गई है, कंबोडिया, राइट। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि global liveability index, liveability index 2022 में कौन सा जो कि देश शीर्ष स्थान पर है? तो वियना। कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? वियना। ऑस्ट्रिया की राजधानी जो है वियना। दिल्ली का स्थान इसमें 112वां है।
किस देश के पत्रकार दिमित्री मुराटोव ने यूरे यूक्रेन के बच्चों को मदद निकालने के लिए, यूक्रेन के बच्चों की मदद करने के लिए अपना नोबेल शांति पुरस्कार बेच दिया है? तो रूस यहाँ पे करेक्ट होगा। पूर्ण रूप से नवीकरणीय ऊर्जा चलित भारत का पहला हवाई अड्डा कौन बन गया? तो पूर्ण रूप से नवीकरणीय ऊर्जा चलित भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया दिल्ली हवाई अड्डा, दिल्ली हवाई अड्डा। सिंधु दर्शन यात्रा कहाँ शुरू किया गया? लेह में। सिंधु दर्शन यात्रा लेह में स्टार्ट किया गया। उसके बाद अगला प्रश्न है कि किस देश ने नूरी नूरी रॉकेट का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो दक्षिण कोरिया करेक्ट आंसर है। चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? तो ये आपका चाइना ने किया। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने कहा मैंगो फेस्टिवल, मैंगो फेस्टिवल को उद्घाटन किया? तो ये आपका बेल, बेल्जियम हो जाएगा। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने कहाँ पर मैंगो फेस्टिवल? बेल्जियम में, मैंगो फेस्टिवल बेल्जियम, बेल्जियम में। उसके बाद अगला है कि बिना ऑक्सीजन के सहायता से, बिना ऑक्सीजन के सहायता के अन्नपूर्णा चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो स्कॉलजैंग रिगजिन, स्कॉलजैंग रिगजिन जो कि लद्दाख के हैं। फीफा रैंकिंग 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? तो ब्राजील टॉप पर है और भारत का स्थान एक सौ चारवां, भारत का स्थान एक सौ चारवां। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी कौन करेगा? तो भारत, जो कि जम्मू कश्मीर में होगा। और 2022 में किसने किया? तो इंडोनेशिया के बाली में हुआ है। तो आशा करते हैं कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अभी तक नहीं किया तो यार लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर जरूर किया करें। 25 जून 2022 को राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 से किसे सम्मान दिया, यानी किसे प्रथम स्थान मिला है? तो उड़ीसा को मिला प्रथम स्थान, ठीक है, उड़ीसा को प्रथम स्थान मिला। किस राज्य ने सैंतीस सौ मेगावाट की अडानी ग्रीन एनर्जी परियोजना को मंजूरी दे दी है? आंध्र प्रदेश, ठीक है, सैंतीस सौ मेगावाट की अडानी ग्रीन एनर्जी परियोजना को मंजूरी दी है आंध्र प्रदेश ने। सुप्रीम कोर्ट ने गर्भपात के संवैधानिक अधिकार को समाप्त किया है, कहाँ पर? तो अमेरिका ने, यानी अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट ने गर्भपात के संवैधानिक अधिकार को समाप्त कर दिया। नीति आयोग के सीईओ कौन बने? नीति आयोग के सीईओ बने हैं परमेश्वरन अय्यर, परमेश्वरन अय्यर। और अगर हम बात करें कि उपाध्यक्ष किसे बनाया गया, तो उपाध्यक्ष सुमन बैरी को, सुमन बैरी को। चलिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि रणजी ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता? ऑलरेडी हम इसके बारे में बात कर चुके थे पहले भी। मध्य प्रदेश ने वो विजेता रहा मुंबई, यानी मुंबई को हरा करके मध्य प्रदेश ने पहली बार जीता। अगला प्रश्न है कि यूएन ओशन कॉन्फ्रेंस 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ? पुर्तगाल। पुर्तगाल की राजधानी क्या होता है? लिस्बन। पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन। अगला प्रश्न है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो, इंटेलिजेंस ब्यूरो का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तपन कुमार डेका, तपन कुमार डेका, यानी आईबी के जो नया निदेशक बनाए गए वो तपन कुमार डेका। वाहन निगरानी प्रणाली सुरक्षा मित्र परियोजना, ऊपर में देखे थे ना सुरक्षा मित्र परियोजना केरल में, किसके लिए? तो वाहन निगरानी प्रणाली है सुरक्षा मित्र परियोजना। मो बस मो नाम आता है तो आप वहाँ पे उड़ीसा को टिक करेंगे। जी सेवन का शिखर सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? जर्मनी में संपन्न हुआ। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट है कि अंबुबाची मेला कहाँ शुरू हुआ? अंबुबाची मेला का संबंध असम से हुआ, असम से। क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कि टाटा पावर ने कहाँ पानी में तैरती हुई भारत की सबसे बड़ी सोलर परियोजना शुरू किया है? तो ये आपका केरल में टाटा पावर ने शुरू किया, ध्यान दीजिएगा, भारत की तैरती हुई, ये आपका केरल में। अगला प्रश्न क्या बनता है कि सीबीडीटी के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया? सीबीडीटी के नए अध्यक्ष नितिन गुप्ता को, नितिन गुप्ता को। और अगला प्रश्न क्या है कि साओ जोआओ, साओ जोआओ फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? तो गोवा में मनाया गया, इसे याद रखिएगा। अगला सवाल बनता है कि 30 जून 2022 को केंद्रीय कृषि मंत्री ने कहाँ पर हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किया? हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किया गया नागालैंड में, नागालैंड में, ठीक है। और नेवा कार्यक्रम को लॉन्च किया भी नागालैंड में, ऊपर हमने देखा था कल की वीडियो में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत ने कहाँ पर high speed expend expendable aerial target अभ्यास अभ्यास का सफल परीक्षण किया? तो उड़ीसा से किया गया। और देखिए क्या कह रहा है अगला प्रश्न हमारा है नेक्स्ट क्वेश्चन की न्यूजीलैंड से, न्यूजीलैंड से कैपस्टोन, कैपस्टोन कह सकते हैं, कैपस्टोन कह सकते हैं, अंतरिक्ष यान को चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लॉन्च किया, तो नासा ने इसको लॉन्च किया, ये याद रखिएगा नासा ने। और अगला प्रश्न है कि किस देश ने अपनी पहली Covid vaccine, Covid vaccine Sky Covin, Sky Covin के उत्पादन और बिक्री को मंजूरी दे दिया है? तो दक्षिण कोरिया यहाँ पे करेक्ट होगा। तो सबसे पहला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, एनटीपीसी ने भारत के सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना कहाँ शुरू की है? तो ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तेलंगाना। और इससे पहले वाली जून वाली वीडियो में हमने देखा था टाटा पावर ने कहाँ पर तैरती हुई सबसे बड़ी परियोजना स्टार्ट किया, तो केरल में। तो कंफ्यूजन नहीं करना, एनटीपीसी कहे तो वहाँ पे तेलंगाना को टिक करेंगे और टाटा पावर कहे तो आपका केरल हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न ये कि ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए ईरान और किस देश ने आवेदन किया? तो ब्रिक्स में शामिल होने के लिए ईरान के साथ अर्जेंटीना यहाँ पे करेक्ट होगा, अर्जेंटीना, ठीक है। उसके बाद है नारी को नमन योजना, नारी को नमन योजना किस राज्य सरकार ने शुरू किया? हिमाचल प्रदेश करेक्ट होगा। प्रतिष्ठित शिरोमणि पुरस्कार किसे मिला है? प्रतिष्ठित शिरोमणि पुरस्कार किसे मिला है? तो मिशेल पूनावाला को, मिशेल पूनावाला को। उसके बाद अगला प्रश्न है कि क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटीज़ इंडेक्स 2023 में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? तो 2023 की इस रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहा लंदन और भारत में कौन रहा? तो मुंबई, भारत में मुंबई। अगला प्रश्न बनता है कि नाटो शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? नाटो शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन मैड्रिड स्पेन में किया गया, ठीक है। स्पेन की राजधानी मैड्रिड होता है, तो इसे ध्यान रहेगा। एशिया प्रशांत सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2021 में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? तो ये आपका सिंगापुर। भारतीय शहरों में प्रथम स्थान किसे मिला? बेंगलुरु को। भारतीय शहरों में प्रथम स्थान बेंगलुरु को। उसके बाद नेक्स्ट वन है डीपीआईआईटी द्वारा जारी ease of doing business index 2022 में शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा? तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के इंडेक्स में शीर्ष स्थान पर रहा आंध्र प्रदेश। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 की मेजबानी किसने की है? गुजरात ने। स्वतंत्रता सेनानी की 125वीं जयंती मनाई गई, यानी कि किस स्वतंत्रता सेनानी की 125वीं जयंती मनाई गई? तो अल्लूरी सीताराम राजू, जिनका संबंध रंपा विद्रोह से था, तो इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि संसद ने यानी कि किस देश की संसद ने तनुजा निसारी, तनुजा निसारी को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ब्रिटेन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तनुज, तनुजा निसारी को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार मिला है, जिनका संबंध यानी कि किस संसद ने सम्मानित किया? ब्रिटेन ने। अगला प्रश्न कि भारत और किस देश के बीच, भारत और किस देश के बीच भारत गौरव पर्यटन ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है? तो यहाँ पे करेक्ट होगा नेपाल, ठीक है। भारत गौरव पर्यटन ट्रेन नेपाल, भारत और नेपाल।
उसके बाद अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के कार्यान्वयन के लिए राज्य रैंकिंग में कौन शीर्ष स्थान पर रहा? खाद्य, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के कार्यान्वयन में जो कि टॉप पे रहा उड़ीसा। अगला प्रश्न है कि तीसरा स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में शीर्ष स्थान पर रहा गुजरात और कर्नाटक शीर्ष स्थान पर है, जबकि पूर्वोत्तर राज्यों में मेघालय टॉप पर रहा, पूर्वोत्तर राज्यों में मेघालय। उसके बाद अगला प्रश्न है कि महिला के नाम पर यानी किस राज्य की महिला के नाम पर जंगल के हिस्से का नाम रखा गया, तो उड़ीसा यहाँ पे करेक्ट होगा। फ्रेंड्स हम आपको बता दूं कि ये जो पीडीएफ है आपको Telegram पर मिलेगा, तो आप Telegram को जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया। बाकी महीने की पीडीएफ भी आपको वहाँ पर डाल दी गई है, तो जाइए और पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। पाँच जुलाई 2022 को खबरों में रहा लिस्बन डिक्लेरेशन। लिस्बन डिक्लेरेशन का संबंध किससे? तो यहाँ पे संबंध हो जाएगा महासागर से, महासागर करेक्ट होगा। एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला प्रश्न कि किस देश की गणितज्ञ मैरीना वियाजोवस्का, वियाजोवस्का ने प्रतिष्ठित फील्ड्स मेडल 2021 जीता, सॉरी 22 है, फील्ड्स मेडल 2022 जीता है। तो यहाँ पे यूक्रेन हो जाएगा करेक्ट आंसर, यूक्रेन। उसके बाद परीक्षा संगम पोर्टल, परीक्षा संगम पोर्टल को किसने लॉन्च किया? सीबीएसई ने। परीक्षा संगम पोर्टल सीबीएसई ने लॉन्च किया है। अच्छा, दोस्त फॉर लाइफ लॉन्च किया गया था सीबीएसई के द्वारा ही, दोस्त फॉर लाइफ लॉन्च किया था सीबीएसई के द्वारा ही, तो इसे याद रखिएगा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक में भाग ली है, तो यहाँ पे हो जाएगा इंडोनेशिया। 2023 का मेजबानी कहाँ पे होने वाला जल्दी से कमेंट करके बताइए। 2023 का जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन होने वाला कहाँ पर होगा कमेंट करिए। इसके बाद अगला प्रश्न बनता है 6 जुलाई 2022 को किस देश ने पुरुष और महिला क्रिकेटरों को समान वेतन देने की बात की है? तो यहाँ पे न्यूजीलैंड हो जाएगा राइट आंसर। समान वेतन पुरुष और महिला क्रिकेटरों को, तो न्यूजीलैंड। अगला प्रश्न कि 7 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री मोदी ने कहा अखिल भारतीय शिक्षा समागम, अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन किया वाराणसी। देश के पहले पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन, पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ पर उद्घाटन हुआ? तो न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न कि 7 जुलाई 2022 को पश्चिमी रेलवे ने कहा अपना सबसे लंबा स्काई वॉक खोला है? पश्चिमी रेलवे ने सबसे लंबा स्काई वॉक खोला है, तो ये मुंबई हो जाएगा। किस आईआईटी संस्था ने नई fast charging sodium ion battery, sodium ion battery विकसित किया है? अभी जैसे हम लोग यूज़ करते हैं वो लिथियम आयन बैटरी होता है, लेकिन यहाँ पे सोडियम आयन बैटरी को विकसित किया फास्ट चार्जिंग के लिए, तो आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी खड़गपुर, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री मोदी ने अक्षय पात्र के मध्यान्ह भोजन रसोई का उद्घाटन कहाँ पर किया? तो ये उद्घाटन किया गया वाराणसी में। आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी, आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी स्वनिधि महोत्सव कहाँ शुरू किए? स्वनिधि महोत्सव शुरू किए हैं न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में, ठीक है। मानगढ़ की पहाड़ी, मानगढ़ की पहाड़ी को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया, कहाँ पर स्थित है ये? राजस्थान में, यानी कि राजस्थान का मानगढ़ की जो पहाड़ी है इसको राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया, स्मारक घोषित किया गया।
उसके बाद अगला प्रश्न है कि गृह मंत्री अमित शाह ने स्वामी रामानुजाचार्य की प्रतिमा statue of peace, statue of peace का अनावरण कहाँ पर किया? स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया श्रीनगर में। श्रीनगर में किसका है? स्वामी रामानुजाचार्य का। अगला प्रश्न क्या बनता है कि कहाँ के शोधकर्ताओं ने आर्यभट्ट फर्स्ट नामक एनालॉग चिपसेट का प्रोटोटाइप विकसित किया? एनालॉग चिपसेट का प्रोटोटाइप विकसित किया है तो I I S C Bangalore, I I S C Bangalore. Kharchi Puja कहाँ शुरू हुआ है? तो खर्ची पूजा का संबंध हो जाता है, याद रखिएगा, त्रिपुरा। जब एक बार जॉब लग जाएगा ना तो पूरा के पूरा खर्चा करेंगे, खर्ची पूजा पूरा खर्चा, पूरा खर्चा, ठीक है, इस तरह से ध्यान रखिएगा, खर्ची पूजा त्रिपुरा। उसके बाद अगला प्रश्न हमारा क्या बनता है, किसके द्वारा ग्लोबल फाइंडेक्स फाइंडेक्स ग्लोबल फाइंडेक्स डेटाबेस 2021 जारी किया? तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया गया। वर्ल्ड के बैंक के संबंध में जो भी जानकारी आपको पता है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। चलिए उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न क्या बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Mrs Universe Divine 2022, Mrs Universe Divine 2022 का खिताब किसने जीता? पल्लवी सिंह, पल्लवी सिंह। विंबलडन पुरुष एकल और महिला एकल का खिताब किसने जीता है? 2022 का विंबलडन पुरुष और महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो नोवाक जोकोविच पुरुष रहे और महिला में एलिना रिबाकिना, रिबाकिना ये याद रखिएगा। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि विश्व जनसंख्या दिवस प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है, राइट। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा मलाला दिवस के रूप में 12 जुलाई को मनाते हैं, मलाला दिवस के रूप में 12 जुलाई को मनाते हैं। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न क्या बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि किस आईआईटी ने, किस आईआईटी ने व्यक्तिगत कैंसर के निदान के लिए, व्यक्तिगत कैंसर के निदान के लिए एआई टूल विकसित किया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल विकसित किया? तो IIT Madras, IIT Madras, right. उसके बाद नेक्स्ट वन है कि नई शिक्षा नीति को प्री प्राइमरी स्तर, प्री प्राइमरी स्तर पर लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया? तो ये आपका उत्तराखंड है, पहला राज्य उत्तराखंड। जापान के order of the rising sun पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया 2022 में? तो ये आपका नारायणन कुमार, नारायणन कुमार राइट होगा। उसके बाद अगला है कि सूचना अनुसार कहाँ का हवाई अड्डा देश का पहला न्यूट्रल हवाई अड्डा बन गया? न्यूट्रल हवाई अड्डा बन गया लेह, लेह का, ठीक है। डेढ़ सौवें विकेट, डेढ़ सौवें विकेट, वनडे विकेट की बात करिए, वनडे विकेट लेने वाले सबसे तेज भारतीय गेंदबाज कौन बने? मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी। उसके बाद अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार किस देश में मार्बर्ग, मार्बर्ग वायरस के दो संदिग्ध मामले सामने आए? तो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार मार्बर्ग वायरस के सामने आए हैं दो मामले, तो यहाँ पे घाना हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि 14 जुलाई को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो फ्रांस में ये मनाया जाता है बास्तिल दिवस के रूप में 14 जुलाई को, ठीक है। डब्ल्यू ई एफ की जेंडर गैपिंग रिपोर्ट 2022 में शीर्ष स्थान पर रहा, शीर्ष स्थान पर रहा आइसलैंड, जबकि भारत की रैंकिंग क्या रही?
ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट के 2022 में ध्यान रखिएगा एक सौ पैंतीसवां स्थान है। उसके बाद क्या है, 14 जुलाई 2022 को किस राज्य सरकार ने earn with learn, earn with learn start किया? त्रिपुरा ने। ऊपर में खर्ची पूजा त्रिपुरा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न क्या है कि 15 जुलाई को यानी कि विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 जुलाई को मनाया जाता है। भारत का पहला स्वदेशी निर्मित लिथियम आयन सेल विकसित किया किसने? लिथियम आयन सेल विकसित किया, ध्यान दीजिएगा, स्वदेशी लिथियम, लिथियम आयन सेल विकसित किया ओला इलेक्ट्रिक, ओला इलेक्ट्रिक। और ऊपर हमने क्या देखा था? ऊपर में हमने देखा था खड़गपुर ने विकसित किया है sodium ion battery. Next question बनता है कि 16 जुलाई 2022 को सूचना अनुसार कौन सा शहर एससीओ की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी बन चुकी है? तो एससीओ की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी बनी है वाराणसी। और एससीओ का हाल ही में जो समिट हुआ 2022 का, वो कहाँ पर हुआ? तो उज्बेकिस्तान के समरकंद में हुआ, ये आपको याद रखना है। चलिए इसके बाद हमारा अगला प्रश्न देखिए क्या है कि भारत के पहले मंकी पॉक्स के मामले की पुष्टि हुई है कहाँ पर? तो मंकी पॉक्स के मामले की सबसे पहले पुष्टि भारत में केरल में हुआ। किस देश के द्वारा ब्रह्मांड में डार्क मैटर का पता लगाने के लिए आ, क्या है लक्स जेपलिन, लक्स जेपलिन नामक एक संवेदनशील प्रयोग किया गया? तो ये आपका हो जाएगा अमेरिका, अमेरिका, ठीक है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई एफ I R सेवा की शुभारंभ किया? ई एफ I R सेवा की शुभारंभ किया तो ये हो जाएगा उत्तराखंड, उत्तराखंड। दिया मिर्जा जो कि एक अभिनेत्री हैं और एक सफरोज शाह, ठीक है, दिया मिर्जा और सफरोज शाह को किस राज्य के आ, सरकार द्वारा मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा महाराष्ट्र। उसके बाद अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस 17 जुलाई को मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला प्रश्न क्या बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय वाटरशेड सम्मेलन, राष्ट्रीय वाटरशेड सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? न्यू दिल्ली में किया गया, ये याद रखिएगा। और नेल्सन मंडेला दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 18 जुलाई को मनाते हैं, 18 जुलाई को। उसके बाद अगला प्रश्न हमारा बनता है कि 18 जुलाई 2022 को आईएनएस सिंधु ध्वज को कितने साल की राष्ट्र सेवा के बाद विशाखापट्टनम में सेवामुक्त कर दिया गया? तो ये 35 वर्षों के बाद, ठीक है, आईएनएस सिंधु ध्वज को 35 वर्षों की सेवा के बाद विशाखापट्टनम में सेवामुक्त कर दिया गया। 18 जुलाई को तमिलनाडु के अपना स्थापना दिवस भी मनाता है, 18 जुलाई को तमिलनाडु स्थापना दिवस। एफआईएच महिला हॉकी विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो नीदरलैंड ने जीता, नौवीं बार ये खिताब जीता। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि किस राज्य ने भारत में पहली डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की है? डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की गई है राजस्थान में। हैप्पीनेस उत्सव कहाँ मनाया गया? हैप्पीनेस उत्सव मनाया गया न्यू दिल्ली में, हैप्पीनेस उत्सव न्यू दिल्ली में।
उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि नवीकरणीय, ठीक है, नवीकरणीय जो ऊर्जा है के लिए एनटीपीसी ने किसके साथ समझौता किया? तो इंडियन ऑयल के साथ समझौता किया। भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व कप्तान को ब्रिटिश संसद द्वारा ब्रिटिश संसद द्वारा सम्मानित किया गया? सौरव गांगुली के सौरव गांगुली को सम्मानित किया गया। विश्व शतरंज दिवस प्रत्येक वर्ष 20 जुलाई को मनाया जाता है, विश्व शतरंज दिवस। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि किस आईआईटी संस्था ने अंतरिक्ष रोबोट के लिए अंतरिक्ष रोबोट के लिए जैव प्रेरित कृत्रिम मांसपेशी विकसित किया? तो ये हो जाएगा आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर। मुख्यमंत्री उद्यमी उदीयमान, ठीक है, उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना उन्नयन योजना स्टार्ट किया गया कहाँ पर? उत्तराखंड में, उत्तराखंड में स्टार्ट किया गया। उसके बाद जो कि अगला प्रश्न देखिए क्या है, नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मुख्यमंत्री ने स्वदेशी बुनकरों के कल्याण के लिए स्वदेशी बुनकरों के कल्याण के लिए स्वर्णवीर नारी योजना स्वर्णवीर नारी योजना स्टार्ट किया कहाँ पर? असम के सरकार ने स्टार्ट किया, असम के मुख्यमंत्री ने। भारत में चीतों को वापस लाने के लिए किस देश के साथ समझौता हुआ है? तो नामीबिया, नामीबिया ये भी हाल ही में चर्चा में है और चीते आ चुके हैं। तो अगला प्रश्न है, स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? तो तमिलनाडु। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में शीर्ष स्थान पर जापान हमेशा की तरह, और भारत का स्थान इसमें क्या है? भारत का स्थान 87, भारत का स्थान 87। अगला प्रश्न क्या है कि प्रधानमंत्री मोदी ने कहा भारत के पहले मानव यात्री ड्रोन वरुणा, मानव यात्री ड्रोन वरुणा का अनावरण किया, तो ये आपका नई दिल्ली हो जाएगा, नई दिल्ली। भारत का पहला 100% लैंड लॉक्ड मॉडल वाला बंदरगाह कौन सा बन गया? तो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई का। क्लियर। आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2022 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा, तो भारत कितने पदक के साथ? 47 पदक के साथ, जिसमें 17 स्वर्ण, 21 रजत और 9 कांस्य पदक था। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न क्या है, नीति आयोग के इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में 2021 में शीर्ष स्थान पर कर्नाटक रहा है। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में शीर्ष स्थान पर कर्नाटक रहा है। उसके बाद अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में फिल्मों के सर्वाधिक अनुकूल राज्य के रूप में किसे पुरस्कार दिया गया? मध्य प्रदेश। वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 किसने जीता है? वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 कौशिक राजशेखर, कौशिक राजशेखर ने। अगला प्रश्न कि human space flight expo, human space flight expo का उद्घाटन इसरो ने कहाँ पर किया है? तो ये बेंगलुरु में किया गया, बेंगलुरु में किया गया, ये याद रखिएगा। उसके बाद है कि यूएई ने किस फिल्म अभिनेता को अपना गोल्डन वीज़ा देकर के सम्मानित किया है? कमल हसन को, कमल हसन को। किस राज्य का बुरहानपुर देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जल जिला बन गया? बुरहानपुर देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बन गया, तो ये मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न कि आयकर दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, 24 जुलाई को आयकर दिवस के रूप में मनाते हैं।
नेक्स्ट वन है कि dissident human rights award, dissidents human rights award 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये आपका यूक्रेन ने। किस देश के नागरिकों के जीता है? यूक्रेन। उसके बाद अगला कि भारत और किस देश के बीच समुद्री साझेदारी, समुद्री साझेदारी अभ्यास M P X, M P X का आयोजन किया गया? तो ये आपका जापान हो जाता है, ठीक है, जापान। किस आईआईटी ने निर्माण, निर्माण है, निर्माण कह सकते हैं, निर्माण तौरक कार्यक्रम शुरू किया? निर्माण तौरक कार्यक्रम को शुरू किया आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर। आगे है पर्यटन नीति, यानी किस राज्य ने पर्यटन नीति 2021 शुरू की है? तो पर्यटन नीति 2021 को शुरू किया है झारखंड ने। किस देश ने एक दशक के बाद, किस देश में एक दशक के बाद पोलियो का पहला मामला सामने आया है? पोलियो का पहला मामला सामने आया है तो अमेरिका हो जाएगा, अमेरिका। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि वसीफा नजरीन, वसीफा नाजरीन जो है के टू फतह करने वाली किस देश की पहली महिला बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो वसीफा नाजरीन का संबंध हो जाता है बांग्लादेश से, जिन्होंने के टू को, के टू जो है गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जानते हैं, जिसको फतह करने वाली पहली ये महिला बन चुकी है बांग्लादेश की। इसके बाद अगला प्रश्न है कि भारत का पहला ब्रेन हेल्थ क्लिनिक कहाँ खोला जा रहा है? भारत का पहला ब्रेन हेल्थ क्लिनिक बेंगलुरु में खोला जा रहा है। नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक में भाला फेंक स्पर्धा में अट्ठासी दशमलव एक तीन मीटर के साथ कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक इन्होंने जीता है, ठीक है। छब्बीस जुलाई दो हज़ार, छब्बीस जुलाई 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। 26 जुलाई को प्रत्येक वर्ष कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पुलिस के लिए स्मार्ट ई बीट प्रणाली की शुरुआत की? स्मार्ट ई बीट प्रणाली की शुरुआत की है हरियाणा में और इसको स्टार्ट किया गया गुरुग्राम से। विश्व बैंक का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किसे किया गया? इंदरमीत गिल। इंदरमीत गिल को विश्व बैंक का मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया। भारतीय टीम का उत्साह बढ़ाने के लिए किसने भारतीय टीम का उत्साह बढ़ाने के लिए create for India, create for India अभियान की शुरुआत की है? तो भारतीय खेल प्रति जो प्राधिकरण है, जिसको साई के नाम से जानते हैं, भारतीय खेल प्राधिकरण ने। किस राज्य ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन, जिला जलवायु परिवर्तन मिशन को स्टार्ट किया? तमिलनाडु ने, तमिलनाडु ने। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किस प्रदेश में सुरक्षित पेयजल के लिए छियानवे मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है? छियानवे मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है किस लिए? तो सुरक्षित पेयजल के लिए। तो ये आपका हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि सकुरा, सकुरा जीमा, ठीक है, सकुरा जीमा ज्वालामुखी लगातार तीन दिनों तक विस्फोट हुआ, ये किस देश में है? तो सकुरा जीमा ज्वालामुखी का संबंध जापान से हो जाता है। स्वर सम्राट फेस्टिवल, स्वर सम्राट फेस्टिवल आयोजन किया गया न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। हैप्पीनेस उत्सव ऊपर में देखे थे दिल्ली में। उसके बाद अगला प्रश्न है कि आईआईटी संस्था ने यानी किस, कौन सा आईआईटी संस्था ने तंजानिया में एक परिसर स्थापित करने की योजना बना रहा है तंजानिया में? तो ये आपका हो जाएगा आईआईटी मद्रास। तंजानिया की राजधानी क्या होता है जल्दी से कमेंट करके बताइए। चलिए उसके बाद हमारा अगला प्रश्न क्या है, नेक्स्ट वन ये बनता है 28 जुलाई 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? यानी कि विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस 28 जुलाई को मनाते हैं और साथ ही साथ विश्व हेपेटाइटिस दिवस, ये इंपॉर्टेंट है, विश्व हेपेटाइटिस दिवस भी 28 जुलाई को ही मनाया जाता है, ठीक है। और एक यहाँ पे देखिए क्या है कि सत्तर सत्रह सॉरी सत्ताईस जुलाई 2022 को किस देश ने 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला लिया है? तो ये रूस होगा, ये आप याद रख लीजिएगा। उसके बाद अगला प्रश्न है कि बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल कहाँ शुरू हुआ था? बर, बर्मिंघम, ब्रिटेन के इंग्लैंड के बर्मिंघम में। बाईसवां जो राष्ट्रमंडल खेल का उद्घाटन समारोह था, इसमें भारतीय दल की ध्वजवाहक कौन बनी थी? पीवी सिंधु। उनतीस जुलाई 2022 को किस विषय के साथ बाघ दिवस मनाया गया? तो यहाँ पे देखिए, India launches project tiger to revive to the revive the tiger population, ठीक है, पॉपुलेशन ये याद रखेंगे, ये थोड़ा सा इसका इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि पहला महिला बैंक कहाँ खुलेगा? पहला महिला बैंक कहाँ खुलेगा? राजस्थान में, राजस्थान में खुलेगा। अगला प्रश्न है कि किस क्षेत्र में दिनेश सहारा लाइफ टाइम अवार्ड शुरू किया गया? तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि अभी शायद नया शुरू किया जा रहा है, तो ध्यान रखिएगा कि Dinesh Sahara life time award जो है किस क्षेत्र के लिए शुरू किया जा रहा है? संगीत के क्षेत्र के लिए। संगीत के क्षेत्र के लिए हम एक पुरस्कार जानते हैं जिसका नाम है क्या? ग्रेमी अवार्ड, ठीक है। अगला प्रश्न है कि दुनिया का पहला तंबाकू निरोधी जो कि बिल किस देश ने, किस देश की संसद ने पेश किया गया? दुनिया का पहला तंबाकू निरोधी बिल किस देश की संसद में पेश किया गया? तो न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड में। उसके बाद है कि किसान लोक पर्व हरेली कहाँ मनाया जाता है? हरेली पर्व कहाँ मनाया जाता है? हरेली छत्तीसगढ़ में, हरेली छत्तीसगढ़ में। इंग्लैंड के लिसेस्टर, लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? सुनील गावस्कर के नाम पर रखा जाएगा, ठीक है, सुनील गावस्कर के नाम पर रखा जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न है कि किसे विंस्टन चर्चिल अवार्ड प्रदान किया गया? तो हाल ही में विंस्टन चर्चिल अवार्ड मिला है व्लादिमीर जेलेंस्की को मिला है। और किसने हाल ही में स्वस्थ पर्यावरण को मानव अधिकार घोषित कर दिया? स्वस्थ पर्यावरण को मानवाधिकार घोषित कर दिया संयुक्त राष्ट्र महासभा ने, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने। स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना, स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ किसने किया? कर्नाटक ने किया, याद रखेंगे कर्नाटक ने। मुद्रास्फीति से निपटने के लिए किस देश ने मोसी ओ तुन्या, मोसी ओ तुन्या नामक एक सोने का सिक्का लॉन्च किया है? मोसो, मोसी ओ तुन्या नाम से एक सोने का सिक्का लॉन्च किया किसने? जिम्बाब्वे ने, जिम्बाब्वे, राइट। चलिए उसके बाद जो कि आखिरी प्रश्न है कि मिंजर मेला, मिंजर मेला कहाँ संपन्न हुआ? तो मिंजर मेला का संबंध होता है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। तो सबसे पहला प्रश्न देखिए क्या है कि राज्य सरकार ने सात नए जिले बनाने की फैसला किया, यानी किस राज्य सरकार ने सात नए जिले बनाने की घोषणा किया? Paschim Bengal is the right answer, ठीक है। कहाँ चाबहार दिवस सम्मेलन शुरू हुआ है? तो हाल ही में चाबहार सम्मेलन जो दिवस दिवस सम्मेलन है ये मुंबई में शुरू हुआ है। दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? संजय अरोड़ा को, संजय अरोड़ा को दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया।
एक अगस्त 2022 को भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास विम्बैक्स, विम्बैक्स का तीसरा संस्करण चंडी मंदिर में शुरू हुआ है? तो विम्बैक्स जो है भारत और वियतनाम के बीच होता है, इसे याद रखिएगा। एक अगस्त 2022 को उपराष्ट्रपति ने किस राज्य की पुलिस को प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित किया, प्रदान किया? तो ये आपका तमिलनाडु करेक्ट हो जाएगा। एक अगस्त 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो मुस्लिम महिला अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है एक अगस्त को, ठीक है, मुस्लिम महिला अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि भारत में मंकी पॉक्स की स्थिति की निगरानी के लिए केंद्र सरकार द्वारा गठित टास्क फोर्स के प्रमुख कौन बने हैं? तो V K Paul. V K Paul is the right answer. Monkey pox की स्थिति की निगरानी करने के लिए वी के पॉल बनाए गए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि good for you good for the planet, good for you good for the planet अभियान का संबंध किससे है? तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने इसको स्टार्ट किया, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने। डॉक्टर सी नारायण रेड्डी साहित्य राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार, डॉक्टर सी नारायण रेड्डी राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार 2022 किसे सम्मानित किया गया? तो प्रतिभा रे को सम्मानित किया गया। किस आईआईटी ने बायोमेडिकल उपकरण और निदान नवाचार के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापना किया है? तो आईआईटी गुवाहाटी करेक्ट होगा, आईआईटी गुवाहाटी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन है कि online सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया? तो पहला राज्य हो गया केरल, केरल पहला राज्य बना। पाकिस्तान की पहली महिला, पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू उप पुलिस अधीक्षक कौन बनी है? अधीक्षक कौन बनी है? पहली महिला हिंदू उप, हिंदू बनी है, हिंदू उप पुलिस अधीक्षक बनी है कौन? मनीषा रोपेटा, मनीषा रोपेटा, ये नाम याद रखिएगा। उसके बाद आगे, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है। अगला प्रश्न है कि तीन अगस्त 2022 को आदिपुरम महोत्सव 2022, आदिपुरम महोत्सव 2022 मनाया गया किस राज्य में? तो तमिलनाडु में। आदिपुरम महोत्सव तमिलनाडु और थाईपुसम भी तमिलनाडु में ही मनाया जाता है। किस देश में होने वाले पिच ब्लैक अभ्यास में भारत शामिल होगा? तो ऑस्ट्रेलिया में। ध्यान रखिएगा पिच ब्लैक जो कि एक पिच ब्लैक एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है? सूचना अनुसार द लाइन, द लाइन नामक दुनिया का पहला वर्टिकल शहर कहाँ स्थापित किया जाएगा? वर्टिकल शहर कहाँ स्थापित किया जाएगा? सऊदी अरब में। यातायात, यातायात डेटा सार्वजनिक करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बन गया? तो औरंगाबाद। उसके बाद अगला प्रश्न है कि 5 अगस्त 2022 को अमेरिका की सीनेट ने किसे नाटो के, नाटो में शामिल होने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो स्वीडन तथा फिनलैंड को, स्वीडन तथा फिनलैंड को। उसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला प्रश्न देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है हमारा कि घोषणा अनुसार विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ बनेगा? तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर बनेगा? मध्य प्रदेश में। अच्छा, इससे पहले हमने देखा था एनटीपीसी की बात करते हैं तो कहाँ पर एनटीपीसी जो, एनटीपीसी के द्वारा तैरता हुआ सबसे बड़ा सौर, ये सौर संयंत्र बनाने की बात कहाँ पर की गई थी? तो तेलंगाना में, ठीक है, तेलंगाना में। जबकि टाटा पावर ने केरल में बात की थी, टाटा पावर ने केरल में और एनटीपीसी ने तेलंगाना में, तो याद रखेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए क्या है। नेक्स्ट वन है कि भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान, हिमालय मसा हिमालयन मसाला उद्यान कहाँ स्थापित किया जाएगा? रानीखेत उत्तराखंड में, रानीखेत उत्तराखंड में। किस राज्य सरकार ने पंचामृत योजना की शुरुआत की है? पंचामृत योजना उत्तर प्रदेश, पंचामृत योजना उत्तर प्रदेश। गाय गोद लेने के लिए पुण्यकोटि दत्तू योजना, पुण्यकोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? कर्नाटक। किसके लिए? ये भी पूछा जा सकता है कि पुण्यकोटि दत्तू योजना का संबंध कर्नाटक सरकार ने स्टार्ट किया तो किससे है? तो गाय को गोद लेने से संबंध रखता है, ठीक है। और राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? सात अगस्त को प्रत्येक वर्ष भाला फेंक दिवस के रूप में भी सात अगस्त को ही मनाया जाता है। उसके बाद आगे है कि किस राज्य सरकार ने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषी गांव विकसित करने का निर्णय लिया है? तो उत्तराखंड, ये राइट आंसर होगा। भारत ने किस देश को हरा करके सैफ अंडर ट्वेंटी फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा बांग्लादेश, बांग्लादेश को हरा करके जीता है। उसके बाद आगे देखिए नेक्स्ट वन है कि लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किसे किया गया? तो गुरु दलाई लामा को, दलाई लामा को लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से इनको सम्मानित किया गया। किस देश ने अपना पहला चंद्रमा मिशन दानूरी, चंद्रमा मिशन दानूरी को लॉन्च किया है? तो दक्षिण कोरिया। नूरी भी इन्होंने डायरेक्ट ही लॉन्च किया था, नूरी आपको पता होगा, नूरी जो कि इनका मिसाइल था एक, तो नूरी आ, ये हो गया आपका दक्षिण कोरिया। और दानूरी क्या है? चंद्रमा मिशन है, तो दक्षिण कोरिया, ये भी याद रखेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला प्रश्न देखिए कि पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर है पी प्रणव, ठीक है, पी प्रणव। और चौहत्तरवें कौन थे? राहुल श्रीवास्तव, राहुल श्रीवास्तव। उसके बाद path path to pride theme के साथ डिफेंस एक्सपो का बारहवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? Gandhinagar, Gujarat. Path to pride. उसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस देश के वैज्ञानिकों ने दुनिया का पहला कृत्रिम भ्रूण तैयार किया? कृत्रिम भ्रूण तैयार किया गया इजराइल के वैज्ञानिकों के द्वारा, इजराइल के वैज्ञानिकों के द्वारा। नेक्स्ट वन है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पदक तालिका में कौन शीर्ष स्थान पर रहा? ऑस्ट्रेलिया शीर्ष स्थान पर रहा, भारत का स्थान चौथा है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि A I double A footballer of the year 2021-22 में कौन जीते हैं, यानी कौन बने हैं? तो सुनील छेत्री और मनीषा कल्याण, सुनील छेत्री और मनीषा कल्याण बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को नेपाल क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया? मुख्य कोच बनाया गया मनोज प्रभाकर को, मनोज प्रभाकर को नेपाल क्रिकेट टीम का कोच बनाया गया। उसके बाद आगे है कि 11 अगस्त 2022 को किस राज्य ने नया अनुच्छेद तीन ए सम्मिलित करने के लिए संविधान संशोधन विधेयक 2022 पास किया? तो ये हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि सूचना अनुसार किस नेता को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? शशि थरूर, ठीक है, शशि थरूर। अगला प्रश्न कि अगस्त मलाई में अपना पांचवा हाथी रिजर्व किसे मिला? तो ये आपका हो जाएगा तमिलनाडु, अगस्त मलाई में पांचवा हाथी रिजर्व तमिलनाडु को मिला है।
किसे सॉरी किसने नया virtual space museum space museum virtual space museum spark spark launch किया? इसरो ने लॉन्च किया, इसरो ने, ठीक है। उसके बाद आगे है कि किसने स्माइल 75 पहल की शुरुआत की है? स्माइल 75 पहल की स्टार्टिंग की है किसने? सामाजिक न्याय मंत्रालय ने, सामाजिक न्याय मंत्रालय ने। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना, मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना स्टार्ट किया गया मध्य प्रदेश के द्वारा, मध्य प्रदेश के द्वारा। 14 अगस्त 2022 को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस के रूप में मोदी जी ने बात की थी मनाने की। उसके बाद आगे है कि 15 अगस्त 2022 को किस बैंक ने उत्सव सावधि, उत्सव सावधि जमा योजना शुरू किया? तो एसबीआई ने इसको शुरू किया। अच्छा, यहाँ पे एक और प्रश्न है, यहाँ पे देख लीजिएगा कि 15 अगस्त 2022 को किस देश ने श्रीलंकाई नौसेना को, श्रीलंकाई नौसेना को डॉर्नियर समुद्री निगरानी विमान सौंपा है? इंपॉर्टेंट है, डॉर्नियर समुद्री निगरानी विमान सौंपा है भारत ने श्रीलंकाई नौसेना को। उसके बाद अगला प्रश्न है कि पाकिस्तानी क्रिकेटर को सितारा ए इम्तियाज सम्मान से सम्मानित किया गया, यानी कि किस पाकिस्तानी क्रिकेटर को सितारा ए इम्तियाज सम्मान से सम्मानित किया गया? तो बाबर आजम को, बाबर आजम को। किसने ऑपरेशन यात्री सुरक्षा शुरू किया? ऑपरेशन यात्री सुरक्षा को आरपीएफ ने शुरू किया। 16 अगस्त 2022 को एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट डुरंड कप कहाँ शुरू हुआ? तो डुरंड कप की शुरुआत हुई थी कोलकाता में, जिसका विजेता रहा बेंगलुरु एफसी, किसे हराकर? मुंबई एफसी को हरा करके। महिलाओं को मुफ्त सैनिटरी उत्पाद प्रदान करने वाला पहला देश कौन सा बन चुका है? तो ये स्कॉटलैंड, पहला देश स्कॉटलैंड बन चुका है। किस राज्य ने तीसरे हवाई अड्डे का नाम डोनी पोलो हवाई अड्डा रखा है? किस राज्य ने तीसरे हवाई अड्डे का नाम डोनी पोलो हवाई अड्डा रखा है? अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद आगे है ओमिक्रोन वेरिएंट के लिए वैक्सीन बनाने वाला पहला देश कौन सा बन चुका है? ओमिक्रोन वेरिएंट के लिए पहला जो कि वैक्सीन बनाने वाला पहला देश बन चुका है ये ब्रिटेन। ब्रिटेन इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखेंगे। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया किसने बनाया? भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया किसने बनाया? हैदराबाद ने, हैदराबाद। आगे बढ़ते हैं। सरकार ने खिलाड़ियों को 2%, यानी कि किस राज्य सरकार ने खिलाड़ियों को 2% आरक्षण की घोषणा की है? 2% आरक्षण कर्नाटक की सरकार ने। वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत की पहली या फिर भारत का पहला मैत्री स्टार्टअप किसने लॉन्च किया? भारत का पहला मैत्री स्टार्टअप किसने लॉन्च किया? तो रतन टाटा ने। किसके? तो वरिष्ठ नागरिकों के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट वरिष्ठ नागरिकों के लिए। एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्र, कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्र का संचालन कहाँ शुरू हुआ? तो संगरूर, संगरूर, संगरूर है जो कि पंजाब में संगरूर, ये याद रखेंगे संगरूर। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि मुख्यमंत्री अनुप्रीति कोचिंग योजना, मुख्यमंत्री अनुप्रीति कोचिंग योजना स्टार्ट की गई है राजस्थान में, मोस्ट इंपॉर्टेंट राजस्थान में।
उसके बाद अगला प्रश्न बनता है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रतिष्ठित सदस्य के लंदन स्थित घर को ब्लू फ्लैग ब्लू फ्लैग जो कि सम्मान मिला, ब्लू फ्लैग सम्मान मिला किसे? तो दादा भाई नौरोजी का जो लंदन स्थित घर था उसे मिला है। तो ये याद रखेंगे। किस राज्य में ड्रोन द्वारा आसमान से दवा का सफल प्रक्षेपण किया गया? आसमान से दवा का सफल प्रक्षेपण किया गया अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद आ, आगे देखिए, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि 18 अगस्त 2022 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अमा और वात्सल्य योजना की शुरुआत की है? अमा और वाहिनी जो योजना भी वो भी सिक्किम का ही था, तो ये भी याद रखिएगा। पहली electric double decker AC bus कहाँ शुरू हुआ? तो मुंबई में शुरू हुआ है एसी बस। पहली electric double decker AC bus start हुआ है मुंबई में। अगला प्रश्न नेक्स्ट वन कह रहा है कि किस राज्य के आदिवासी बहुल मंडला जिला मंडला जिला भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर बन गया, कार्यात्मक रूप से साक्षर बन गया मध्य प्रदेश। तो ये एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। मंडला जिला भारत का पहला कार्यात्मक जिला, कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया मध्य प्रदेश का। एचडीएफसी बैंक ने कहा, एचडीएफसी बैंक ने कहा केवल महिलाओं कर्मचारियों द्वारा संचालित शाखा खोली है, तो ये कोझिकोड, केरल के कोझिकोड में खोला गया, ये याद रखेंगे। अगला प्रश्न कि हर घर जल प्रमाण प्राप्त प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? पहला राज्य बना है गोवा। और कल की वीडियो में हमने देखा था कि हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला जो कि बुरहानपुर पहला जिला बन चुका है एमपी का। पहला जिला कहे तो एमपी का बुरहानपुर, और अगर पहला राज्य कहे तो गोवा, ये याद रखिएगा। उसके बाद है कि किस राज्य सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की है? तो ये मध्य प्रदेश हो जाएगा, दही हांडी को खेल का दर्जा मध्य सॉरी महाराष्ट्र ना, सॉरी महाराष्ट्र होगा, माफ़ी चाहेंगे। अगला प्रश्न है कि सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस 2023 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो सत्रहवां प्रवासी भारतीय जो दिवस है वो आयोजन किया जाएगा इंदौर के मध्य प्रदेश, यानी मध्य प्रदेश के इंदौर में। और अगर हम बात करें कि इस वर्ष कहाँ हुआ, तो सोलहवां जो हुआ था वो नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था, याद रखिएगा। किस राज्य के पहले आदिवासी उपन्यासकार नारायण, आदिवासी उपन्यासकार नारायण का निधन हो गया, वो केरल से संबंध रखते थे, ठीक है, केरल से। आगे देखिए नेक्स्ट वन है कि किस देश ने पोलियो रोधी टीकाकरण अभियान की शुरुआत की है? पोलियो रोधी टीकाकरण अभियान की स्टार्ट की है पाकिस्तान ने स्टार्ट किया। मादक पदार्थों के तस्करों से जुड़ा भारत का पहला निदान नामक पोर्टल किस संस्था ने लॉन्च किया? तो एनसीबी, नेशनल क्राइम ब्यूरो, जो कि हम कह सकते हैं एनसीबी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए सद्भावना दिवस जो है वो प्रत्येक वर्ष 20 अगस्त को मनाया जाता है राजीव गांधी जी के जयंती पर, तो ये ध्यान रखिएगा। 21 अगस्त 2022 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो वरिष्ठ, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद आगे है कि 750 बिलियन डॉलर के जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य देखभाल बिल पर हस्ताक्षर किसने किया है? तो यूएसए ने किया, 750 बिलियन डॉलर। देखिए घुमाकर भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितने बिलियन डॉलर के लिए यूएसए ने जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य देखभाल बिल पर हस्ताक्षर किया है, तो 750 बिलियन डॉलर।
उसके बाद नेक्स्ट वन है कि चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखने की बात की गई है? तो शहीद भगत सिंह के नाम पर रखने की बात की गई है। मिथिला मखाना को जीआई टैग जो कि बिहार में, इसे याद रखिएगा, बिहार में मिला है, हाल ही में मिला है। और अगला प्रश्न है कि मोक्षधाम योजना, मोक्षधाम योजना किस राज्य ने शुरू की गई है? तो ये देखिए मोक्षधाम योजना जो है हाल ही में स्टार्ट की गई हिमाचल प्रदेश, और इससे पहले जो कि ये बिहार में भी मोक्षधाम योजना है। इसका संबंध क्या है? इसका संबंध है कि शमशान घाट को विकसित करना, ठीक है, शमशान घाट को विकसित करना इसका मेन पर्पस होता है, ये याद रखिएगा। और अगला प्रश्न क्या है, कौन सी राज्य सरकार ने भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप विकसित किया? शिक्षा टाउनशिप विकसित किया उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट वन है कि भारत की पहली स्वदेश निर्मित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस कहाँ शुरू की गई है? भारत की पहली स्वदेश निर्मित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस कहाँ लॉन्च की गई है? तो पुणे में लॉन्च की गई है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो पराग्वे में किया है, पराग्वे में, राइट। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कि एससीओ की रक्षा मंत्रियों की बैठक, ध्यान दीजिएगा एससीओ की रक्षा मंत्रियों की बैठक अगस्त 2022 में कहाँ पर संपन्न हुआ? तो ताशकंद में संपन्न हुआ है। अच्छा, एससीओ समिट जो हुआ वो कहाँ पर हुआ? एससीओ समिट समरकंद में हुआ है, 2022 का समरकंद में हुआ है, ये याद रखिएगा। यूनेस्को की सूची में शामिल करने के लिए, यानी देखिए क्या क्वेश्चन है कि भारत के किस नृत्य को यूनेस्को की सूची में शामिल करने के लिए नामित किया गया? तो गरबा को। गरबा का संबंध गुजरात से होता है। Silk park expo, silk park expo का उद्घाटन कहाँ किया गया? न्यू दिल्ली में, ठीक है। क्या कह रहा है अगला प्रश्न कि इलस्ट्रेटेड रिपोर्टिंग में 2022 का पुलित्जर पुरस्कार किसे मिला है? तो फहमीदा अजीम को, फहमीदा अजीम जो कि बांग्लादेश के संबंध रखती हैं, इन्हीं को मिला है। अगला प्रश्न बनता है कि किस देश के राष्ट्रपति को लिबर्टी मेडल 2022 दिया गया है? लिबर्टी मेडल 2022 मिला है यूक्रेन को, लिबर्टी मेडल 2022 यूक्रेन को मिला है। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क कहाँ बनाया जाएगा? तो ये लखनऊ में बनाया जाएगा, इसे याद रखेंगे, लखनऊ में बनाया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया? अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया गया कहाँ पर? तो ये फरीदाबाद में किया गया। अडानी समूह ने एनडीटीवी के कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? अडानी समूह ने एनडीटीवी के कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया? तो उनतीस दशमलव दो प्रतिशत, उनतीस दशमलव दो प्रतिशत। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा या फिर किस राज्य में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? Punjab is the right answer. प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ पर होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया? तो पंजाब करेक्ट होगा। हाइड्रोजन से चलने वाली यात्री ट्रेन का शुरुआत कहाँ पर की गई? हाइड्रोजन से चलने वाली यात्री ट्रेन की शुरुआत जर्मनी में की गई है, जर्मनी में की गई है। उसके बाद अगला प्रश्न कि दुनिया में सबसे कम प्रजनन दर जीरो दशमलव इक्यासी का, यानी कि जीरो दशमलव आठ एक कहेंगे, इक्यासी कहना सही नहीं है, जीरो दशमलव आठ एक का अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है। दुनिया का सबसे कम प्रजनन दर अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है तो दक्षिण कोरिया, ठीक है, दक्षिण कोरिया। भारतीय रेलवे द्वारा सबसे लंबी, सबसे लंबी मालगाड़ी तीन दशमलव पाँच किलोमीटर, साढ़े तीन किलोमीटर का जो कि परीक्षण किया, उसका नाम क्या है? तो सुपर वासुकी, सुपर वासुकी। अगला प्रश्न कि New India selected writings, New India selected writings 2014 से लेकर के 19 नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो एम वेंकैया नायडू ने किया, एम वेंकैया नायडू ने। शरणार्थियों के स्वागत के लिए, स्वागत के प्रयास के लिए यूनेस्को शांति पुरस्कार किसे जीता है? किसने जीता है? तो एंजेला मार्केल ने। शरणार्थियों के स्वागत के प्रयास के लिए यूनेस्को शांति पुरस्कार किसने जीता है? एंजेला मार्केल ने। अगला प्रश्न है कि अनंगताल, अनंगताल को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया दिल्ली में। अनंगताल को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया कहाँ पर? न्यू दिल्ली में। हिंदी भाषा में प्रमेय के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 किसने जीता है? हिंदी भाषा में प्रमेय के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 जीता है भगवंत, भगवंत अनमोल, भगवंत अनमोल। आईएमएफ में भारत के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? केवी सुब्रमण्यम। आईएमएफ में भारत के कार्यकारी निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया केवी सुब्रमण्यम, केवी सुब्रमण्यम, ये याद रखिएगा। उसके बाद अगला प्रश्न बनता है कि किस राज्य में टोमेटो फ्लू, टमाटर फ्लू जो कि नामक वायरस का पहला मामला सामने आया? तो केरल यहाँ पे करेक्ट होगा, केरल। सूचना अनुसार भारत का पहला three D printed post office कहाँ बन रहा है? तो पोस्ट ऑफिस बन रहा है आपका ये थ्री डी प्रिंटेड बेंगलुरु में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत ने कब तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने की घोषणा किया? तो 2070 तक, 2070 तक, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, कौन सा देश उष्णकटिबंधीय चक्रवात मा ऑन, मा ऑन का चपेट में आया? तो फिलीपींस, और इससे पहले फिलीपींस राय से भी प्रभावित हुआ था। उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे शपथ ली है? भारत के देश के उनचासवें, उनचासवें कह सकते हैं, उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ किन्होंने लिया? तो उदय उमेश ललित, यू यू ललित। मरबात उत्सव कहाँ मनाया गया? मरबात उत्सव मनाया गया नागपुर में। कहाँ पर? नागपुर में। उसके बाद अगला प्रश्न है कि 29 अगस्त 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया, राष्ट्रीय खेल दिवस, ठीक है। जूता और चमड़ा उत्पाद नीति, जूता और चमड़ा उत्पाद नीति 2022 लॉन्च किया गया। भारत का पहला राज्य कौन है? तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु। उसके बाद अगला प्रश्न है कि भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त अभ्यास वज्र प्रहार का तेरहवां संस्करण कहाँ संपन्न हुआ? हिमाचल प्रदेश में। तेरहवां संस्करण हिमाचल प्रदेश में संपन्न हुआ। उसके बाद अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ देश का पहला भूकंप स्मारक समर्पित किया? भूकंप स्मारक समर्पित किया गुजरात के भुज में, गुजरात के भुज में। किस शहर में भारत का पहला क्षेत्रीय राष्ट्रीय योग नियंत्रण केंद्र, क्षेत्रीय राष्ट्रीय योग नियंत्रण केंद्र बनाने की घोषणा की है? भोपाल, मध्य प्रदेश, भोपाल, मध्य प्रदेश, राइट। उसके बाद अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सबसे सफल तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सफल, सबसे सफल तेज गेंदबाज कौन बन गए? जेम्स एंडरसन, जो कि इंग्लैंड के हैं।
एक सितंबर को कहाँ नुआखाई उत्सव मनाया गया? तो नुआखाई उड़ीसा मनाया जाता है, तो उड़ीसा यहाँ पे करेक्ट होगा।
किस देश के क्रिकेटर कॉलिन डी ग्रैंडहोम ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो ये न्यूजीलैंड के हैं, न्यूजीलैंड के कॉलिन डी ग्रैंडहोम। पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो ये दुबई में आयोजित किया गया, तो इसे याद रखिएगा दुबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 सितंबर 2022 को केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने कहा जी ट्वेंटी पर्यावरण और जलवायु मंत्री बैठक को संबोधित किया? तो ये बाली में, इंडोनेशिया के बाली में आयोजन हुआ था 2022 का जी ट्वेंटी, तो ये ध्यान रखिएगा। विश्व जूनियर तैराकी चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाली पहली, जो कि पहली भारतीय महिला कौन है? तो अपेक्षा फर्नांडिस, अपेक्षा फर्नांडिस, ये याद रखें। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस देश ने, किस देश में सड़क का नाम ए आर रहमान के नाम पर रखा गया है? तो ये कनाडा में रखा गया ए आर रहमान के नाम पर। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए एक ऋण योजना जिसको नाम रखा गया महिला निधि शुरू की गई? राजस्थान में शुरू किया गया। किस देश को पछाड़कर भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुकी है? ब्रिटेन को पछाड़ करके भारत जो है वो दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुकी है। तीन सित-, तीन सितंबर 2022 को सूचना अनुसार किस राज्य में स्कूल सप्ताह में एक बार बैगलेस होंगे, एक बार बैगलेस होंगे, बैगलेस यानी कि बैग नहीं लाना, बैगलेस होगा, तो ये मध्य प्रदेश होगा। किस राज्य के शिक्षा विभाग ने ई गवर्नेंस पोर्टल समर्थ शुरू किया है? तो ये उत्तराखंड ने शुरू किया ई गवर्नेंस पोर्टल समर्थ। सांस्कृतिक परिषद की स्थापना के लिए भारत ने किस देश के साथ एमयू पर हस्ताक्षर किया? तो यूएई के साथ। किसके लिए? तो सांस्कृतिक परिषद की स्थापना के लिए। ये चीज़ याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि एस्ट्रो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए देश का पहला नाइट स्काई अभ्यारण्य जो है, नाइट स्काई अभ्यारण्य स्थापित करेगी लद्दाख करेगी, ठीक है। किस राज्य सरकार ने एनसीआर की तर्ज पर राज्य राजधानी क्षेत्र विकसित करने के लिए निर्णय लिया? तो राज्य राजधानी क्षेत्र विकसित करने की जो निर्णय लिया है उत्तर प्रदेश ने। चौंसठवें रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 के लिए कंबोडियाई मनोचिकित्सक को सम्मानित किया गया, तो इनका नाम है सो सोथियारा, सोथियारा छिम, ये ध्यान रखिएगा, सोथियारा छिम। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बांग्लादेशी क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की, जिनका नाम क्या है? मुशीफकुर, मुशीकुर रहीम, ठीक है, मुशीकुर रहीम। मलेशियाई शतरंज प्रतियोगिता में अनिस्का बियानी कौन सा पदक जीती? स्वर्ण पदक जीती हैं, स्वर्ण पदक जीती हैं। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि सूंघने वाली कोरोना वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा बना है? सूंघने वाली कोरोना वैक्सीन को मंजूरी देने वाला चाइना बना है। भरतौल गांव हर घर आरो वाल आरो जल वाला पहला गांव बन चुका है, कौन है? तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश होगा, भरतौल गांव, ठीक है। भारतीय सेना प्रमुख मनोज पांडे को किस देश के सेना जनरल का मानद पदक जो कि प्रदान किया गया? नेपाल।
इसके बाद देखिए अगला प्रश्न क्या है कि केंद्र सरकार ने राजपथ का नाम बदल करके क्या रखने की घोषणा की है? कर्तव्य पथ। राजपथ का नाम कर्तव्य पथ। किस राज्य सरकार ने रोजगार गारंटी योजना शुरू किया? तो राजस्थान। रोजगार गारंटी योजना शुरू किया राजस्थान ने। इसके बाद आगे देखते हैं नेक्स्ट वन है कि 8 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है, इसे याद रखिएगा। कोविड संकट संकट से निपटने के लिए नाक से लिए जाने वाले किस टीके की जो कि सी डी एस सी ओ ने मंजूरी दी है? तो CHAD thirty six, C H A D thirty six को मंजूरी दे दी गई है। 8 सितंबर 2022 को लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो तनिकेला भरणी को, तनिकेला भरणी को लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार मिला। नासा ने किस ग्रह पर ऑक्सीजन खोजी है? नासा ने किस ग्रह पर ऑक्सीजन खोजी है? मंगल ग्रह पर। किस देश के राष्ट्रपति ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को घोड़ा तेजस उपहार में दिया है? घोड़ा तेजस उपहार में दिया, तो मंगोलिया यहाँ पे राइट आंसर बन जाता है, मंगोलिया। उसके बाद अगला है कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक में कौन सा शीर्ष स्थान पर रहा? तो स्विट्जरलैंड, यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में शीर्ष स्थान पर स्विट्जरलैंड, भारत का स्थान 132 मिला है 2022 में, तो इसे याद रखिएगा। प्रधानमंत्री टीबी मुक्त जो अभियान है किसने शुरू किया? तो प्रधानमंत्री टीबी मुक्त जो अभियान स्टार्ट किया गया, नई राष्ट्रपति जो बनी हुई हैं द्रौपदी मुर्मू जी। और फल्गु नदी पर रबर डैम बनाया गया कहाँ पर? बिहार के गया में। किस राज्य ने छाता नाम से एक वर्षा जल संचय योजना शुरू किया? उड़ीसा ने छाता नाम से वर्षा जल संचय योजना स्टार्ट किया उड़ीसा ने। मिस अर्थ 2022 का खिताब किसने जीता? तो वंशिका परमार, वंशिका परमार, ये याद रखेंगे। इसके बाद अगला है कि सूचना अनुसार किस राज्य में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर बनेगा? तो ये आपका गुजरात होगा। राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर बनेगा गुजरात में। कौन सा राज्य पहली बार रणजी ट्रॉफी मैचों की मेज़बानी करेगा? तो ये सिक्किम करेगा, पहली बार जो कि मेज़बानी करेगा, याद रखेंगे। किस देश के क्रिकेटर एरोच फिंच ने वनडे क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो एरोच फिंच का संबंध ऑस्ट्रेलिया से हो जाएगा। तो इसके बाद अगला प्रश्न है कि किस देश ने भारत के पूर्व नौसेना प्रमुख सुनील लांबा को मेधावी सेवा पदक से सम्मानित किया? सिंगापुर। मिशन, मिशन नहीं है सॉरी, निश्चय 2.0 पोर्टल, निश्चय 2.0 पोर्टल लॉन्च किया, यह किस बीमारी से संबंधित है? तो टीबी से संबंधित है, ध्यान रहेगा टीबी से। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा बनता है कि विश्व का पहला संस्कार केंद्र राजस्थान के किस जिले में खोला जा रहा है? तो संस्कार केंद्र राजस्थान के झुंझुनू जिले में खोला जा रहा है। उसके बाद अगला है कि भारत के सबसे पूर्वी सैन्य गैरिसन का नाम जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया, यानी कि इस राज्य में भारत के सबसे पूर्वी सैन्य गैरिसन का नाम बिपिन रावत के नाम पर रखा जा रहा है, तो अरुणाचल प्रदेश। राष्ट्रपति मुर्मू ने किस राज्य के गुलाम अली को, किस राज्य के गुलाम अली को राज्यसभा के लिए नामित किया? तो जम्मू कश्मीर। यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल खिताब कार्लोस अल्कराज, कार्लोस अल्कराज ये याद रखेंगे। और महिला एकल में कौन थी? तो ईगा स्वेटेक। नेक्स्ट वन है प्रोजेक्ट 17A के तीसरे स्थित जो फिगरेट है, फिगरेट तारागिरी को लॉन्च किया किसने? तो मुंबई ने लॉन्च किया।
किस देश ने, किस देश ने खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया? तो उत्तर कोरिया ने खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया है। एशिया कप 2022 का फाइनल किसने जीता? श्रीलंका ने जीता, पाकिस्तान को 23 रनों से हरा करके। किस राज्य सरकार ने समान नागरिक संहिता एक समिति पारित की है? समान नागरिक संहिता उत्तराखंड, समान नागरिक संहिता उत्तराखंड। किस राज्य ने दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा सांस्कृतिक संग्रहालय, हड़प्पा सांस्कृतिक संग्रहालय स्थापित किया? हरियाणा में, हरियाणा, ये याद रखेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस देश का हरलोम शहर मांस विज्ञापनों का प्रतिबंध लगाने वाला पहला शहर बन चुका है? नीदरलैंड, हरलोम शहर। रिलायंस इंडस्ट्रीज जो कि 2025 तक कहाँ दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाएगी? कार्बन फाइबर प्लांट बनाएगी गुजरात में। नागा मिर्च महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो नागा से तो क्लियर हो जाएगा नागालैंड, लेकिन कहाँ पर ये याद रखिएगा कोहिमा के सेईहामा गांव में, सेईहामा गांव में, कोहिमा के सेईहामा गांव में। और प्रत्येक वर्ष जो कि हिंदी दिवस मनाया जाता है कब? राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है, जबकि विश्व हिंदी दिवस दस, 10 जनवरी को मनाया जाता है। भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित होगा? तो ये तेलंगाना में, वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित होगा। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न बनता है, खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा राज्य कौन बना? झारखंड। खाद्य एटलस सुरक्षा वाला, खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा राज्य झारखंड बना। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि मिशन अमृत सरोवर के क्रियान्वयन में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? उत्तर प्रदेश। मिशन अमृत सरोवर चिड़ियाघर को, यानी किस चिड़ियाघर को भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर घोषित किया गया? तो दार्जिलिंग चिड़ियाघर को सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर का दर्जा मिला है। पूर्व अंपायर जो थे असद रऊफ, असद रऊफ का निधन हो गया, कहाँ के थे ये? पाकिस्तान के थे। इसके बाद अगला प्रश्न है कि किसे रोबोटिक सर्जरी का शीर्ष सम्मान, रोबोटिक सर्जरी का शीर्ष सम्मान मिला संदीप नायर को। राजनयिकों के प्रशिक्षण के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया? मेडागास्कर के साथ समझौता किया। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, इसे याद रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि सोलह सितंबर 2022 को सूचना अनुसार अहमदाबाद मेडिकल कॉलेज का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? अहमदाबाद कॉलेज का नया नाम मतलब नरेंद्र मोदी के नाम पर रखा जाएगा। एससीओ शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी किस देश ने किया? उज्बेकिस्तान के जो समरकंद है वहाँ पे इसका आयोजन किया गया था एससीओ 2022 का। इसके बाद अगला प्रश्न है कि सैफ, सैफ अंडर 17 खिताब किसने जीता? भारत ने जीता। किस राज्य में मुख्यमंत्री नाश्ता योजना, मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की गई है? तमिलनाडु में शुरू किया गया। भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन सा बना? टीसीएस। मूल्यवान ब्रांड टीसीएस बना। किस दिवस के रूप में, यानी 17 सितंबर को किस दिवस के रूप में? तो विश्व रोगी सुरक्षा दिवस, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके बाद अगला है कि 17 सितंबर को किस राज्य सरकार ने अपने सचिवालय का नाम बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर के नाम पर रखने की घोषणा की है? तो Telangana is the right answer.
इसके बाद अगला प्रश्न है कि स्वाति पिरामल को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा गया? तो फ्रांस। स्वाति पिरामल को फ्रांस। छिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो प्रणव आनंद। पचहत्तरवें कौन थे? वी प्रणव। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना, प्रणव दोनों में है तो इसको याद रख लीजिएगा थोड़ा सा। भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? आंध्र प्रदेश में। पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का उद्घाटन आंध्र प्रदेश में किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने जन्म दिवस पर किस देश से आठ चीतों को आ, मतलब आठ चीते लाए गए? मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में रखा गया, तो नामीबिया करेक्ट होगा। अठारह सितंबर को प्रत्येक वर्ष विश्व बांस दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके बाद अगला है कि आंगन 2022, आंगन 2022 सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये ऊर्जा दक्षता ब्यूरो, यानी किस संस्था ने, सॉरी किस संस्था ने आंगन 2022 सम्मेलन का आयोजन किया? तो ऊर्जा दक्षता ब्यूरो ने किया। इसके बाद अगला है क्वेश्चन कि विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी बाईस दो हज़ार बाईस, विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी 2022 की मेजबानी किस देश ने की है? तो डेनमार्क ने किया, डेनमार्क ने किया। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए जो क्वेश्चन हम छोड़ रहे हैं आप इसको चाहो तो पढ़ सकते हो, क्योंकि ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि एग्जाम्स में पूछा जाए। नेक्स्ट वन है कि इकसठवें सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट युवा अंडर 14 का खिताब किसने जीता है? तो मणिपुर ने जीता, ये ध्यान रखिए मणिपुर ने। अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 किस देश में खेला जाएगा? दक्षिण अफ्रीका में खेला जाएगा, दक्षिण अफ्रीका में खेला जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस राज्य के उपराज्यपाल ने 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज राष्ट्र को समर्पित किया? तो जम्मू कश्मीर में। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो हिमाचल प्रदेश में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट वन है कि सूचना अनुसार कौन सा राज्य, राज्य सरकार नीति आयोग की तरह अपना भी एक जो कि संस्था बनाएगी? तो ये महाराष्ट्र बनाएगा नीति आयोग की तरह। इसके बाद अगला प्रश्न बनता है कि 19 सितंबर 2022 को किस राज्य में 512 नई इंदिरा रसोई का उद्घाटन किया गया? 512, तो ये आपका राजस्थान। भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश, स्वच्छ सुजल प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह बन चुका है। किस राज्य ने स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैग डे शुरू किया है? तो बिहार ने, बिहार ने शुरू किया, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि बजरंग पुनिया ने 2022 में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? कांस्य पदक जीता। डुरंड कप का 131वां संस्करण किसने जीता? बेंगलुरु एफसी ने। किसे हरा करके? मुंबई एफसी, मुंबई सिटी एफसी को हरा करके। सूचना अनुसार कौन सी राज्य सरकार अनुसूचित जाति के आरक्षण को 6% से बढ़ा करके 10% करेगी? तो ये तेलंगाना में बात की गई है। देवेंद्र झाझरिया ने world para athletes grand prix में कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक इन्होंने जीता है। किस राज्य सरकार ने नजरायन टैंक को पक्षी अभयारण्य, जो कि सत्रहवीं पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया तमिलनाडु में। सूचना अनुसार 2023 में शंघाई सहयोग संगठन एससीओ की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत को ही ये मिली है, भारत को करना है।
अगला प्रश्न है कि 20 सितंबर 2022 को कहाँ आम लोगों की शिकायतों के लिए CM the हैसी, सीएम द हैसी पोर्टल शुरू किया गया? इम्फाल में, इम्फाल में स्टार्ट किया गया। अडानी ग्रीन के किस राज्य में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की गई है? 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना मध्य प्रदेश में शुरू किया गया। बांग्लादेश के किस क्रिकेटर ने टेस्ट से संन्यास लेने की घोषणा की है? रुबल हुसैन। बस नाम याद रखिए, पूछा जा सकता है रुबल हुसैन का संबंध किस देश से है, तो ये क्रिकेट से है, यानी कि बांग्लादेश से क्रिकेट से संबंध रखते हैं। उत्तर प्रदेश के किस शहर को पहली एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित की गई है? वाराणसी। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा वाराणसी। नेक्स्ट वन है कि 2022 में चीन को पछाड़कर कौन सा देश श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है? तो ये आपका भारत हो जाएगा, भारत। नेक्स्ट वन है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाते हैं? बहुत बार पूछा गया, 21 सितंबर को। और नेक्स्ट वन है कि किस भाषा की फिल्म, किस भाषा की फिल्म छेलो सो ऑस्कर 2023 के लिए नामित की गई है? गुजराती। किस राज्य के मंत्रिमंडल ने शराब बनाने को वैध बनाने का फैसला लिया है? तो मणिपुर यहाँ पे करेक्ट होगा। पोंग लहबसोल, पोंग लहबसोल महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया गया? तो ये सिक्किम में मनाया गया, पोंग लहबोल, लहबसोल है, लहबसोल महोत्सव। इसके बाद अगला है कि किसे प्रतिष्ठित स्मिता पाटिल मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया? आलिया भट्ट को। स्मिता पाटिल मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया आलिया भट्ट को। दौलताबाद किले का नाम बदल करके देवगिरी कल, जो किला है इसे रखने की घोषणा की है महाराष्ट्र ने। इसके बाद अगला प्रश्न है कि समुद्री पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ग्रीन फिन्स हब नामक वैश्विक डिजिटल प्लेटफॉर्म को किसने लॉन्च किया? तो यूएनईपी ने लॉन्च किया है। अगला प्रश्न कह रहा है कि किस देश ने अपनी राजधानी का नाम बदल करके अस्ताना कर दिया है? तो कजाकिस्तान बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। भारत का पहला डुगोंग जो संरक्षण रिजर्व है कहाँ पर अधिसूचित किया गया? तमिलनाडु में सूचित किया गया, जो कि इसको समुद्री गाय के रूप में जानते हैं डुगोंग को। प्लास्टिक प्रदूषण को खत्म करने के लिए एनसीसी ने किसके साथ समझौता किया? यूएनईपी के साथ समझौता किया, यानी कि यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम, जिसका मुख्यालय केन्या में पड़ता है, नैरोबी, ठीक है। नेक्स्ट वन है कि नॉर्थ चैनल को तैरकर पार करने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बने हैं? तो एल्विस अली हजारिका, एल्विस अली हजारिका। पीएम जो केयर्स फंड है इसका नया ट्रस्टी किसे बनाया गया? रतन टाटा को। उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल के लिए किस देश ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा, संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता है? तो भारत ने जीता है। किस लिए? उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल के लिए। अगला प्रश्न क्या है? किस राज्य सरकार ने नवजात बच्चों की मौत को रोकने के लिए पोर्टेबल उपकरण सांस, पोर्टेबल उपकरण सांस को लॉन्च किया? असम ने। अच्छा, एक सांस जो कि अभियान भी था वो मध्य प्रदेश में चला जा रहा था, वो भी याद रख लीजिएगा। सूचना अनुसार कौन सा राज्य 1 अक्टूबर से अपनी स्वयं की स्वास्थ्य बीमा योजना सीएम हिस शुरू करेगी? तो ये नागालैंड में। किस राज्य सरकार ने मवेशी नियंत्रण विधेयक को वापस देने का निर्णय लिया? गुजरात, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा गुजरात। इसके बाद अगला है कि सूचना अनुसार वर्ष 2023 के ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? दक्षिण अफ्रीका करेगा। कौन? दक्षिण अफ्रीका करेगा 2023 में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का। हमर बेटी हमर मान अभियान शुरू किया। किस राज्य ने हमर बेटी हमर मान अभियान को शुरू किया? छत्तीसगढ़ ने शुरू किया।
जी फोर, ठीक है, जी फोर भारत, जापान, ब्राज़ील, जर्मनी के विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ हुई है? न्यूयॉर्क में हुई है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो ये याद रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इजराइल और किस देश ने एआई का उपयोग करते हुए लाल सागर में संयुक्त सैन्य अभ्यास किया है? एआई का उपयोग करते हुए, यानी कि इजराइल और अमेरिका, इजराइल और अमेरिका। इसके बाद अगला है कि किस देश की लैब में पहली बार आर्कटिक भेड़ियों को, भेड़ियों की क्लोनिंग करके नया भेड़िया माया तैयार किया गया? माया आपका चीन के साथ संबंध होगा। किस भारतीय लेखिका ने हरमन केस्टन पुरस्कार 2022 जीता है? हरमन केस्टन 2022 का पुरस्कार जीता मीना कंडासामी, मीना कंडासामी, याद रखिए। इसके बाद अगला है चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? शहीद भगत सिंह के नाम पर रखा जाएगा। बतुकम्पा उत्सव का संबंध तेलंगाना से है, बतुकम्पा उत्सव तेलंगाना से हो जाता है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जनजातियों पर विश्वकोश, जनजातियों पर विश्वकोश जारी किया? उड़ीसा। किस राज्य को उत्कृष्ट, सॉरी, आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला है? आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला है उत्तर प्रदेश से। सूचना अनुसार इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी कौन? तो जियोर्जिया मेलोनी, जियोर्जिया मेलोनी। जलदूत ऐप विकसित किया किसने, किस मंत्रालय ने, किस मंत्रालय ने जलदूत ऐप को विकसित किया? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय ने, ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। तो देखिए जलदूत ऐप अगर पूछ लिया जाए तो ज़्यादातर कन्फ्यूजन हो जाएगा जल शक्ति मंत्रालय को टिक करने में, लेकिन ध्यान रखिएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जलदूत ऐप को लॉन्च किया। बावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये आशा पारेख को सम्मानित किया गया, जबकि इक्यावनवा किसे मिला था? इक्यावनवा मिला था इनको रजनीकांत, ठीक है, रजनीकांत सुपरस्टार रजनीकांत सर को दिया गया था। 28 सितंबर 2022 को किस थीम के साथ विश्व रेबीज दिवस 2022 मनाया गया? तो rabies one health zero death, one health zero death ये जो कि थीम था। online जुए को, यानी किस राज्य की कैबिनेट ने online जुए को रोकने के लिए नियंत्रण के लिए मंजूरी दी है? तो तमिलनाडु करेक्ट होगा। प्रधानमंत्री शेख हसीना की 75वीं जयंती को चिन्हित करने के लिए किस नाम से अपना पहला इंटरैक्टिव गेमिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया? तो Hasina and friends, Hasina and friends. इसके बाद आगे है 29 सितंबर 2022 को किस देश ने नए दो प्रौद्योगिक उपग्रह सियान 14 सियान 15 लॉन्च किया? तो ये आपका चाइना हो जाएगा। किस राज्य सरकार ने रानीपुर टाइगर रिजर्व की स्थापना के संबंध में प्रस्तावना को स्वीकृति प्रदान की है? तो उत्तर प्रदेश राइट आंसर है, उत्तर प्रदेश। चौदहवें महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आर वेंकट वेंकटरमणि को, आर वेंकट रमणी को, आर वेंकट रमणी को। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, 30 सितंबर 2022 को किस राज्य की विधानसभा ने अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय के लिए विधेयक पारित किया? विधानसभा ने अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय के लिए विधेयक पारित किया है, त्रिपुरा ने। क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि 1 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि 1 अक्टूबर 2022 को किस राज्य सरकार ने असरा पेंशन योजना शुरू किया? असरा पेंशन योजना स्टार्ट किया गया तेलंगाना के द्वारा।
इसके बाद हमारा अगला प्रश्न बनता है कि 1 अक्टूबर 2022 को राष्ट्रीय खेलों में भवानी देवी ने कौन सा पदक जीता? तो भवानी देवी ने यहाँ पे स्वर्ण पदक जीता है। अगला प्रश्न ये है कि भारत ने कहाँ जी ट्वेंटी शेरपा की तीसरी बैठक में भाग लिया? यानी हाल ही में 1 अक्टूबर 2022 को जो जी ट्वेंटी का बैठक हुआ इंडोनेशिया के जकार्ता में हुआ था और 2023 में कहाँ पर होगा? भारत में होगा, तो इसे याद रखेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा ये बनता है कि 2 अक्टूबर 2022 यानी 2 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, ये ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि 3 अक्टूबर 2022 को 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? रोहित शर्मा। ठीक है, 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके भारतीय खिलाड़ी रोहित शर्मा। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस देश के सेवांतो पैबो, सेवांतो सवांते है, सवांते पैबो को 2020 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो ये इनका संबंध हुआ था स्वीडन के। ठीक है, सवांते पैबो का संबंध स्वीडन से होगा। उसके बाद नेक्स्ट वन है कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल फेडरेशन के नए उपाध्यक्ष किसे चुना गया? अनिल कुमार को चुना गया, अनिल कुमार को। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में देश का सबसे स्वच्छ राज्य किसे घोषित किया गया? राज्य पूछा जाए मध्य प्रदेश और शहर पूछा जाए तो फिर से हमारा इंदौर टॉप पे है, 6 टाइम इंदौर टॉप पे रहा, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न क्या बनता है कि किस राज्य के उप मुख्यमंत्री ने वंदे मातरम पहल की शुरुआत की है? तो वंदे मातरम पहल की शुरुआत महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री ने स्टार्ट किया। भारत निर्वाचन आयोग ने किसे अपना नेशनल आइकॉन, नेशनल आइकॉन घोषित किया? तो पंकज त्रिपाठी को, पंकज त्रिपाठी को नियुक्त किया है अपना नेशनल आइकॉन। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन देखिए, बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया डॉक्टर माधव हाडा, डॉक्टर माधव हाडा को। और इनकी पुस्तक क्या है? पचरंग चोला पहर रख सखीरे, ठीक है, सखीरी, ये ध्यान रखिएगा। और इससे पहले जो इकतीसवां बिहारी पुरस्कार मिला था वो मधु कांकरिया को मिला था, मधु कांकरिया। नेक्स्ट है कि किसकी पुस्तक जीते जी इलाहाबाद को वैली ऑफ वर्ड्स पुरस्कार मिला है? तो ममता कालिया। जी बिल्कुल ममता कालिया, आप वही सोच रहे हैं जो इससे पहले आपने याद किया था, 2017 में इनको व्यास पुरस्कार दिया गया था दुखम सुखम के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 2022 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? यानी फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार हमें मिला है। यहाँ पे देखेंगे अलेन एस्पेक्ट, एंटोन याद रखिए और साथ ही साथ यहाँ पे क्लॉजर याद रखिए, ये तीन आपको याद रखना है। हम कोशिश करेंगे कि बहुत जल्द आपको नोबेल पुरस्कार पे एक ट्रिक के माध्यम से याद कराएं ताकि आप कंफ्यूज ना हो और एग्जाम्स में अगर आए तो आप कर पाएँ। चलिए इसके बाद अगला है यहाँ पे विश्व शिक्षक दिवस प्रत्येक वर्ष 5 अक्टूबर को मनाया जाता है, जबकि राष्ट्रीय शिक्षक दिवस 5 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट वन क्या है कि सूचना अनुसार फैज़ाबाद कैंट का नाम बदल करके क्या किया जाएगा? तो अयोध्या कैंट किया जाएगा। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार किसने जीता है? एंजेला मार्कल, एकदम वीवीआई रहने वाला है, इसे याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार किसे मिला? Angela Merkel. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस कंपनी द्वारा ऑप्टिमस प्रोटोटाइप ह्यूमनॉइड रोबोट को लॉन्च किया गया? तो टेस्ला ने इसको लॉन्च किया है। ऑप्टिमी ऑप्टिमस नाम का प्रोटोटाइप ह्यूमनॉइड रोबोट है, टेस्ला ने इसको विकसित किया। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने किसे सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना है? तो पी आर श्रीजेश को चुना है। और महिला में बात करें तो सविता पुनिया, ध्यान रखिएगा सविता पुनिया महिला में और पी आर श्रीजेश पुरुष में। अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब किसने जीता? तो कर्नल स्वरूप सिंह, कर्नल स्वरूप सिंह को अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब जीता। नेक्स्ट वन कि किस राज्य सरकार ने औद्योगिक पार्क नीति बनाने का निर्देश दिया? औद्योगिक पार्क नीति बनाने का निर्देश जो कि यहाँ पे हो जाएगा झारखंड, ठीक है, झारखंड करेक्ट होगा। और अगला प्रश्न है कि 2029 एशियाई शीतकालीन खेलों की मेज़बानी कौन करेगा? तो सऊदी अरब करेगा। सऊदी अरब 2022 में कहाँ पे हुआ था? अभी हाल ही में जो हुआ ये आपका हांगझाऊ में हुआ था, ठीक है, हांगझाऊ चीन का शहर हांगझाऊ में। इसके बाद अगला प्रश्न है कि किसने देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल 2022 प्राप्त किया? तो रॉक्सी कोल। अब ये रॉक्सी कोल है कौन? तो पुणे आईआईटीएम के एक वैज्ञानिक है, इनका नाम याद रखिएगा रॉक्सी कोल, जिनको हाल ही में देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल 2022 दिया गया। दुनिया में सबसे बड़े चीनी उत्पादक देश के रूप में कौन उभरा है? तो भारत दुनिया में सबसे बड़े चीनी उत्पादक के रूप में उभरा हुआ है। गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ के पहाड़ियों को एसटी का दर्जा देने की घोषणा की है? तो जम्मू कश्मीर, ये भी सही आंसर बन जाता है। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। 2022 का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो यहाँ पे नाम आप पढ़ सकते हैं, कैरोलिन हो गया पहला, और दूसरा बैरी याद रखिए, और तीसरा मोर्टिन याद रखिए। तीन चीज, कैरोलिन, बैरी और मोर्टिन। नेक्स्ट क्वेश्चन कि किसने क्रू फाइव मिशन को लॉन्च किया? क्रू फाइव मिशन को लॉन्च किया स्पेस एक्स, स्पेस एक्स ने लॉन्च किया। राष्ट्रीय खेल 2022 में अमित पंघाल ने कौन सा पदक जीता? तो यहाँ पे स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है, स्वर्ण पदक। नेक्स्ट वन क्या है, 7 अक्टूबर 2022 के सूचना अनुसार 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो साहित्य सबसे इंपॉर्टेंट होता है, साहित्य हो गया, शांति हो गई, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखिएगा। तो साहित्य का नोबेल पुरस्कार एनी एनी अर्नॉक्स को मिला। अर्नॉक्स जो कि ये कहाँ के फ्रांसीसी लेखिका हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है, फ्रांसीसी लेखिका है। 2022 का सत्र रामानुजन पुरस्कार किसे मिला? यूकिंग तांग को मिला, यूकिंग तांग को मिला। 8 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 14 मई को मनाया गया था और दूसरा आपका 8 अक्टूबर को।
ध्यान रखिएगा 14 मई और 8 अक्टूबर को इस वर्ष मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि भारत और किस देश के बीच वाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज समझौता हुआ है? वाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज समझौता हुआ है न्यूजीलैंड के साथ, भारत और न्यूजीलैंड के साथ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति किस राज्य की है? बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति झारखंड की है। किस राज्य की दीखू नदी में मछली की एक नई प्रजाति खोजी गई है? दीखू नदी हाल ही में चर्चा में रही, कहाँ पर? नागालैंड में, नागालैंड में। राष्ट्रीय खेल 2022 में पूजा पटेल ने कौन सा, मतलब योगासन में कौन सा पदक जीता है? योगासन में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। इसके बाद यहाँ पे देखिए कि नोबेल शांति पुरस्कार किसे मिला, यानी 2022 का शांति नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो एलेन याद रखिएगा, एलेन याद रखिए, मेमोरियल याद रखिए और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, ये तीन चीज़ों को दिया गया, तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या बनता है, 8 अक्टूबर 2022 को किसे समाज सेवा के लिए सेवा रत्न पुरस्कार, सेवा रत्न पुरस्कार मिला? तो रतन टाटा जी को सेवा रत्न पुरस्कार दिया गया। इसके बाद अगला प्रश्न है कि जी ट्वेंटी संसदों के अध्यक्षों के आठवें शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? इंडोनेशिया के जकार्ता में किया गया। सुल्तान जोहर कप, सुल्तान जोहर कप 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये आपका मलेशिया में किया गया। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा लौह पुरुष सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया? तो सिक्किम की राजधानी गंगटोक में किया। लौह पुरुष सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण गंगटोक में किया गया। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि विश्व की सबसे ऊंची 351 फीट शिव प्रतिमा राजस्थान के किस शहर में स्थापित की जाएगी? तो ये नाथद्वारा में की जाएगी, 351 फीट, ये याद रखिएगा। किसे एफ आई एच यानी कि federation of international hockey player of the year चुना गया? तो ये हरमनप्रीत सिंह के साथ साथ फेलिक एल्बर्स। पूछा जा सकता है कि फेलिक एल्बर्स जो है किस देश के प्लेयर हैं? तो ये डच प्लेयर है, ठीक है, डच प्लेयर है। इसके बाद नेक्स्ट है कि किसने बिलियर्ड्स में 25वां विश्व खिताब जीता है? 25वां विश्व खिताब जीता है, तो भाई बिलियर्ड्स की बात आती है, पंकज अडवाणी को हम कैसे भूल सकते हैं, पंकज अडवाणी यहाँ पे ध्यान रखेगा। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि किसने नब्बेवां एटीपी खिताब जीता है? एटीपी का मतलब क्या होता है? टेनिस से संबंध होता है। एटीपी का मतलब एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशन, ये आपका नोवाक जोकोविच बिल्कुल सही आंसर बनेगा। इसके बाद अगला है कि किस राज्य का मोडेरा भारत का पहला ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया, यानी चौ-, सातों दिन चौबीसों घंटे सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया। गुजरात यहाँ पे करेक्ट होगा। मोडेरा का सूर्य मंदिर भी आपको पता होगा, तो ये सही आंसर गुजरात हो जाता है। किस राज्य सरकार ने हिमकैड नाम की एक नई योजना शुरू की है? हिमकैड नाम की नई योजना हिमाचल प्रदेश ने स्टार्ट किया। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने football for x, football for all, ठीक है ध्यान रखिएगा, फुटबॉल फॉर ऑल कार्यक्रम स्टार्ट, स्टार्ट किया, तो उड़ीसा यहाँ पे करेक्ट होगा, उड़ीसा।
अगला प्रश्न है कि सूचना अनुसार कौन अंतरिक्ष में शूट करने वाले पहले अभिनेता बनेंगे? टॉम क्रूज। भाई टॉम क्रूज की बात ही अलग है, टॉम क्रूज कुछ भी कर सकते हैं। चलिए इसके बाद अगला है, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो गोवा में। और अगर बात करें छत्तीसवां कहाँ पर आयोजन हुआ 2022 में, तो ये गुजरात में आयोजन किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि आ, देश के अगले चीफ जस्टिस के रूप में किसे नामित किया गया? यानी कि डी वाई चंद्रचूड़ जो है वर्तमान में बन चुके हैं और ये 9 नवंबर से ही बने हैं, ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि इनके बाद कौन होंगे, तो इनके बाद 11 नवंबर 2024 से लेकर के 23 मई 2025 तक जस्टिस संजीव खन्ना बनेंगे अगले चीफ जस्टिस, तो ये ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अगला प्रश्न है कि किसने सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला है? तो यहाँ पे A N Gopal Krishnan, A N Gopal Krishnan ने सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला है। सेबी के बारे में आप जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइएगा कि इसकी स्थापना कब हुई थी, कौन सी समिति थी, ये सभी चीज़ आपको कमेंट करके बताना है। अगला प्रश्न कि किस राज्य ने पहली बार मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति घोषणा की है? तो यहाँ पे मेघालय हो जाएगा। मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति की घोषणा की है, Meghalaya is the right answer. चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अगला है कि 13 अक्टूबर 2022 को वर्ल्ड बैंक ने वर्ल्ड बैंक ने किस राज्य में साल्ट परियोजना के लिए 250 मिलियन का ऋण दिया है? 250 मिलियन का ऋण दिया है, आंध्र प्रदेश राइट आंसर होगा। साल्ट परियोजना के लिए 250 मिलियन का ऋण दिया है, आंध्र प्रदेश। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, 13 अक्टूबर 2022 को राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी एनडीआरएफ की निर्देशक कौन बनी है? तो मृणालिनी श्रीवास्तव। मृणालिनी श्रीवास्तव। एनडीआरएफ की स्थापना 2006 में की गई थी। भारतीय डिस्क थ्रो खिलाड़ी पर डोपिंग के आरोप में 3 साल का प्रतिबंध लगा है, तो कमलप्रीत कौर पर। अब यहाँ पे देखिए एक बात हम डिस्कस करते हैं, जो डिस्कस थ्रो आप देख रहे हैं, पूछा गया था प्रश्न, आपको भी पता होगा, तो डिस्कस थ्रो में जो फेंका जाता है मेल के द्वारा, यानी जो पुरुष के द्वारा डिस्कस डिस्कस थ्रो जो फेंका जाता है उसकी वजन कितना होता है? दो के जी, दो के जी होता है। और महिलाओं के द्वारा जो फेंका जाता है उसका वजन होता है एक के जी। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसे याद रखिएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 13 अक्टूबर 2022 को भारतीय नौसेना ने भारतीय नौसेना ने कहाँ अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान प्रस्थान का आयोजन किया है? तो ये आंध्र प्रदेश हो जाएगा, प्रस्थान आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन कि किस देश ने सफलतापूर्वक पहली बार वेधशाला, सौर वेधशाला कुआफू कुआफू वन लॉन्च किया है? तो चाइना यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, कुआफू चाइना ने लॉन्च किया। हाल ही में जारी सी आर आई इंडेक्स में कौन सा देश इस स्थान पर है? अब ये सी आर आई क्या है? तो कलर रेंडरिंग इंडेक्स होता है, कलर रेंडरिंग इंडेक्स। और इसके बारे में अगर आप जानना चाहो तो अच्छे तरीके से आप सर्च कर लीजिएगा गूगल पे, बहुत अच्छे तरीके से आपको मिल जाएगा। जैसे कि अगर मान लीजिए एप्पल है तो एप्पल का अलग अलग कलर होता है, मतलब अलग अलग कलर तरीके से उसको किया जाता है। बहुत सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी, तो सी आर आई इंडेक्स आप एक बार सर्च कर लीजिएगा। इसमें टॉप पे है नॉर्वे और भारत का स्थान एक सौ तेईसवां है। इसके बाद अगला है कि किस राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य अधिसूचित किया? तो तमिलनाडु यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा।
इसके बाद अगला प्रश्न है, एक दिन के लिए, एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी थी। एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी थी जागृति यादव, जागृति यादव। मेघा कायक महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? मेघा कायक महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? Meghalaya is the right answer. हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत का स्थान क्या है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत का स्थान 107वां हो गया, जबकि 2021 में 101वें स्थान पर था। इसके बाद तेईस, दो हज़ार तेईस में सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? देखिए ये प्रत्येक दो वर्ष पे किया जाता है, यानी कि सोलहवां जो किया गया था वो दिल्ली में 2021 में हुआ था और 2023 में जो होगा वो मध्य प्रदेश के शहर इंदौर में किया जाएगा। तो इसको याद रखिएगा, सत्रहवां इंदौर में होगा। अगला प्रश्न, हाल ही में जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में शीर्ष पर रहा कौन? तो आईआईएससी बेंगलुरु शीर्ष पर रहा। केंद्र सरकार ने किस नदी पर भारत के पहले सस्पेंशन ब्रिज की मंजूरी दी है? तो कृष्णा यहाँ पे करेक्ट होगा। कृष्णा नदी पर भारत के पहले सस्पेंशन ब्रिज बनाने की घोषणा सरकार की तरफ से मंजूरी मिली है। हाल ही में जारी पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 में शीर्ष स्थान पर रहा हरियाणा, उसके बाद तमिलनाडु और थर्ड नंबर पे केरल। तो first Haryana, second Tamil Nadu, third Kerala, याद रखिएगा। कौन सा sir world green city, world green city award 2022 दिया गया किस शहर को? तो हैदराबाद राइट आंसर बनेगा, हैदराबाद। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि 16 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखिएगा। कौन सा राज्य हिंदी में, ध्यान रखेंगे, कौन सा राज्य हिंदी में मेडिकल और इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला पहला राज्य बन गया? तो यहाँ पे मध्य प्रदेश होगा, मध्य प्रदेश करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि देश की पहली स्वदेशी परमाणु पनडुब्बी का सफल परीक्षण किया गया था, उसका नाम क्या है? तो I N S Arihant, I N S Arihant, I N S Arihant, ठीक है। जल जीवन मिशन लक्ष्य प्राप्त करने वाला एकमात्र राज्य कौन सा है? तो ये तमिलनाडु हो गया एकमात्र राज्य, इसका ध्यान रखिएगा, एकमात्र राज्य तमिलनाडु। इसके बाद अगला है कि 17 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस प्रत्येक वर्ष 17 अक्टूबर को मनाया जाता है, याद रखेंगे। इंटरपोल की नब्बेवीं महासभा की जो मेजबानी करेगा कौन सा देश? भारत करेगा। इंटरपोल के, इंटरपोल का मुख्यालय लियोन्स पेरिस में, ठीक है, लियोन्स। और इक्यानवा जो होगा वो कहाँ पर? वियना में 2023 में होगा, 22 में आपका भारत में होने वाला है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि सत्रह अक्टूबर 2022 को किस पूर्व भारतीय राष्ट्रपति को 2022 का प्रतिष्ठित अणुव्रत पुरस्कार, अणुव्रत पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो doctor A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam को। महिला एशिया कप टी ट्वेंटी खिताब किस देश ने जीता है? भारत ने जीता है। उप विजेता श्रीलंका, यानी श्रीलंका को हरा करके भारत ने जीता है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद अगला है कि सूचना अनुसार कौन सा देश गर्भवती महिलाओं पर पुनर्विवाह प्रतिबंध हटाया है? तो यानी जापान यहाँ पे सही आंसर बनेगा। 2023 का एशियन कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? कतर करेगा, कतर। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।
इसके बाद नेक्स्ट वन है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा कहाँ आयोजित की गई है? तो नई दिल्ली यहाँ पे सही होगा। अध्यक्षता श्री आर श्री जो श्री आर के सिंह करेंगे, ठीक है, अध्यक्षता श्री आर के सिंह करने वाले हैं। बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष बने हैं रोजर बिन्नी। रोजर बिन्नी यहाँ पे सही आंसर बनेगा, रोजर बिन्नी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन देखिए, किस देश के उपन्यासकार सेहान सेहान करुणा तिलका करुणा तिलका सेहान करुणा तिलका को सेहना करुणा तिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है श्रीलंका, नाम याद रखिएगा। अगला है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया, यानी कि पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स जो था इसमें टॉप पे कौन था? Haryana second, Tamil Nadu third number पे केरल। नेक्स्ट वन है कि हाल ही में जारी यूएन की रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा जो गरीब है वो किस देश में? तो भारत में सबसे ज़्यादा गरीब है, ये हाल ही में यूएन की रिपोर्ट आई हुई है। इसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि डिफेंस एक्सपो का बारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो ये गांधीनगर, गुजरात के गांधीनगर में किया गया। 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो बरबरा मेटकॉफ को सम्मानित किया गया, जो कि एक इतिहासकार है, ध्यान रखिएगा, बरबरा मेटकॉफ को हाल ही में सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हाल ही में 2022 का बैलन डी ओर पुरस्कार किसने जीता है? तो करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस, एलेक्सिया पुटेलस दोनों को नाम याद रखिएगा, करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस। एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट कहाँ पर उद्घाटन किया गया? तो पंजाब में किया गया। किसने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है? तो भारतीय दास यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि कट्टी जो बिहू होता है, कट्टी बिहू त्यौहार किस राज्य में? तो बिहू से संबंधित आप असम को टिक कर लीजिएगा। भारत के किस शहर में ओमिक्रोन सब वेरिएंट बी क्यू फर्स्ट का पहला मामला देखने को मिला है? तो Pune is the right answer. विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष विश्व सांख्यिकी दिवस 20 अक्टूबर को मनाते हैं, जबकि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है, पीसी महालनोबिस की जयंती के रूप में। वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन की मेज़बानी किस देश ने की है? तो बांग्लादेश ने की है, इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन है कि किस राज्य सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया? गिद्धों के संरक्षण के लिए तमिलनाडु ने, तमिलनाडु ने। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा mission school of excellence, mission school of excellence launch किया? तो गांधीनगर सही होगा। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो मध्य प्रदेश, आठ शहरों में आयोजित किया जाएगा मध्य प्रदेश के। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा mission life movement, mission life movement start किया? तो केवड़िया गुजरात में, केवड़िया गुजरात में। पुलिस राष्ट्रीय राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस 21 अक्टूबर को मनाया जाता है, ये याद रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि इसरो के आदित्य एल वन जो मिशन है इसके प्रधान वैज्ञानिक कौन नामित हुए? तो शंकर सुब्रमण्यम, शंकर सुब्रमण्यम। जो आदित्य एल वन है ये इसरो का सौर्य मिशन है, पहला सौर मिशन है, ये भी याद रखिएगा।
चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि किस आईआईटी ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है? किस आईआईटी ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता? आईआईटी मद्रास। एफएटीएफ ने, एकदम वीवीआई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एफएटीएफ ने किस देश को चार साल के बाद ग्रे लिस्ट से हटा दिया? ध्यान दीजिएगा, हटा दिया तो पाकिस्तान को अब ग्रे लिस्ट से हटा दिया गया, तो इस चीज़ को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन्यजीव बोर्ड ने किस राज्य में दुर्गावती टाइगर रिजर्व को नए टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी दी है? तो मध्य प्रदेश। दुर्गावती टाइगर रिजर्व हाल ही में चर्चा में रहा, कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। भारत और किस देश की सेनाओं के बीच टाइगर ट्रम्प टाइगर ट्रम्प अभ्यास आयोजन किया गया? तो अमेरिका के बीच। टाइगर ट्रम्प भारत और अमेरिका के बीच आयोजन किया गया। ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर है? तो इकतालीसवें स्थान पर है, प्रथम स्थान आइसलैंड का है। अगला प्रश्न क्या बनता है कि सूचना अनुसार किसे कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया जाएगा? कर्नाटक रत्न पुरस्कार पुनीत राजकुमार को दिया जाएगा, काफ़ी फेमस जो कि एक्टर थे, कर्नाटक रत्न पुरस्कार। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस आईआईटी ने 2021-22 के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है? अभी पीछे हमने देखा था आईआईटी मद्रास। राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया कहाँ पर? तो श्रीलंका में। जरूरत भी था, काफ़ी यहाँ पे क्राइसिस चल रहा था तो इनकी शक्तियों को कम करना चाहिए, वरना कुछ भी कह सकते हैं। अगला प्रश्न है कि 24 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व पोलियो दिवस और साथ ही साथ यूएनओ जो दिवस होता है वो भी 24 अक्टूबर को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है कि किस देश के द्वारा फीफा महिला विश्व कप 2023 के शुभंकर तजुनी तजुनी का अनावरण किया गया? तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा। यूके के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो ऋषि सुनक, ये सभी को पता है। चलिए इसके बाद अगला है कि 24 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो पोलियो दिवस के साथ साथ यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो विराट कोहली। टी ट्वेंटी में सबसे अधिक रन बनाने वाले विराट कोहली हैं, जबकि 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? रोहित शर्मा। अगला प्रश्न है कि यूरोपीय संसद का सखारोव पुरस्कार किस देश के लोगों और उनके राष्ट्रपति को प्रदान किया गया? तो यूक्रेन यहाँ पे करेक्ट होगा, सखारोव पुरस्कार यूक्रेन को। एफएटीएफ ने किस देश को, यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स होता है, किस देश को उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया? तो म्यांमार को शामिल किया गया। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये जम्मू कश्मीर बिल्कुल सही होगा। और ऊपर में हमने देखा था बांग्लादेश के संबंध में कि वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन, ठीक है, वैश्विक अगर युवा पूछा जाए, वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन की आयोजन मेजबानी किस देश में की गई थी? तो बांग्लादेश में। और यहाँ पे जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है जम्मू कश्मीर में।
चलिए इसके बाद अगला है कि बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान सितरांग, सितरांग का नामकरण किसने किया? तो थाईलैंड ने किया, ये नाम याद रहेगा, सितरांग का नामकरण थाईलैंड ने किया हुआ है। अगला प्रश्न क्या है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बच्चों के खिलाफ अप, साइबर अपराधों को रोकने के लिए मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? केरल ने लॉन्च किया। भारतीय अमेरिकी उद्यमी को उत्तरी कैरोलिना के सर्वोच्च राजकीय सम्मान से सम्मानित किया गया, जिनका नाम है स्वदेश चटर्जी, स्वदेश चटर्जी। नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? युवराज सिंह। नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर बने युवराज सिंह। चलिए इसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस राज्य में एक मुक्त, एक मुफ्त, एक मुफ्त है, एक मुफ्त संपत्ति कर माफी योजना समृद्धि, समृद्धि का शुभारंभ किया गया, दिल्ली करेक्ट होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है, 28 अक्टूबर को कहाँ मैं भी सुभाष, मैं भी सुभाष अभियान को शुभारंभ किया गया? तो लद्दाख सही आंसर है। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के अनुकूल पर्यटन योजना, महिलाओं के अनुकूल पर्यटन योजना केरल में स्टार्ट किया गया। जल जीवन मिशन के तहत 100% घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य का पहला कौन बना है, यानी राज्य कौन बना है? तो गुजरात यहाँ पे करेक्ट होगा, गुजरात। इसके बाद अगला प्रश्न है कि दो नए भारतीय समुद्री तटों को कौन कौन, तो थुंडी और कदमत को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है लक्षद्वीप। तो ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा दो भारतीय समुद्री तट थुंडी और कदमत जो है वो किस आ, मतलब कहाँ पर पड़ता है, किस केंद्र शासित प्रदेश में, तो लक्षद्वीप में। नासा और किस आईआईटी ने के शोधकर्ताओं ने अंतरिक्ष स्टेशन में सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया, सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया तो आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास और नासा के शोधकर्ताओं यानी कि दोनों ने। अगला प्रश्न ये बनता है कि हाल ही में सूचना अनुसार बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ आयोजित होगा? तो फिजी के नांडी में। फिजी की राजधानी क्या होता है? फिजी की राजधानी है सुवा, ठीक है, सुवा। सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कौन बना है? दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा अमेरिका का हर्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय जो हवाई अड्डा वो दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा बना है। केंद्र सरकार ने किस राज्य के तराई हाथी रिजर्व, तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी दी है? उत्तर प्रदेश। तराई से क्लियर आपको कर लेना चाहिए। अगला है कि कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल जो वैक्सीन किसने लॉन्च किया? इनहेलेबल वैक्सीन का मतलब कि सुई मुक्त होगा और ये मुंह के द्वारा सांस के थ्रू इस मतलब कि वैक्सीन एक तरह से लगाया जाएगा, तो ये चीन के में विकसित किया, पहले फैलाया खुद और अब अलग अलग तरह का से वैक्सीन भी बनाया जा रहा है। अगला प्रश्न है कि किस देश को नोबेल पुरस्कार समारोह में शामिल होने से प्रतिबंध किया गया था? तो ईरान सही होगा। इसके बाद एक नेक्स्ट वन है कि भगवान शिव की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया, तो नाथद्वारा राजस्थान में, हमने ऊपर में देखा था, 351 फीट था, ठीक है, 351 फीट। भारत ने किस देश को हरा करके सुल्तान जोहर कप दो हज़ार बीस, बाईस जीता है? सुल्तान जोहर कप 2022 जीता है भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हरा करके, ऑस्ट्रेलिया को हरा करके।
इसके बाद अगला है कि किस राज्य में स्थित मैमलू मैमलू गुफा को पहली भारतीय भू विरासत साइट के रूप में मान्यता मिली है? तो ये मेघालय में पड़ता है, मैमलू गुफा मेघालय में पड़ता है। हो सकता है एग्जाम्स में पूछा जाए, ध्यान रखिएगा, मैमलू गुफा मेघालय में पड़ता है। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप किसने जीता? स्पेन ने जीता है। स्पेन ने जीता है कोलंबिया को हरा करके, तो ये चीज़ याद रखेंगे।
देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या बनता है, 1 नवंबर 2022 को किस राज्य की लक्ष्मी भंडार योजना को स्कॉच पुरस्कार मिला है? तो लक्ष्मी भंडार योजना जो है वो पश्चिम बंगाल की है, जिसे स्कॉच पुरस्कार दिया गया, तो यहाँ पे पश्चिम बंगाल बिल्कुल सही होगा। अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है कि 1 नवंबर 2022 को steel man of India, steel man of India के नाम से प्रसिद्ध व्यक्ति का निधन हो गया। जमशेद जे ईरानी जो थे, इनको स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, जिनका निधन हाल ही में हो गया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा भारत के यानी कि किस राज्य में मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया? मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया और ये आपका राजस्थान में पड़ता है। किस राज्य में स्थित रानीपुर देश का जो कि तिरपनवा टाइगर रिजर्व बना है? ये आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। रानीपुर देश का तिरपनवा टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश बिल्कुल सही होगा। पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? पूर्वोत्तर भारत का पहला एक्वा जो पार्क है वो अरुणाचल प्रदेश बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि एससीओ सिन्हा जो कि शासनाध्यक्षों की 21वीं बैठक में भारत के प्रतिनिधित्व किसने किया? तो डॉक्टर एस शंकर जो है विदेश मंत्री, उन्होंने किया था। अगला प्रश्न कि किस केंद्र शासित प्रदेश ने अपना मुक्ति दिवस मनाया है? अपना मुक्ति दिवस मनाया पुडुचेरी ने, पुडुचेरी ने। किस देश ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मैगेंटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया? मैगेंटियन नामक जो कि लैब मॉड्यूल लॉन्च किया, नाम यहाँ पे ध्यान रखेंगे चाइना ने लॉन्च किया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की किस कंपनी ने एआई अवतार स्टार्टअप अल्टर का अधिग्रहण किया? अल्टर का अधिग्रहण किया है गूगल ने, अल्टर का अधिग्रहण गूगल ने किया है। किसने दुनिया का सबसे शक्तिशाली rocket Falcon Heavy, Falcon Heavy launch किया? स्पेस एक्स, स्पेस एक्स। किस देश के प्रधानमंत्री ने एडवर्ड एम कैनेडी को फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वार सम्मान से नवाजा है? तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने यानी कि शेख हसीना ने एडवर्ड एम कैनेडी को फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वार से नवाजा। यूजीसी ने कब भारतीय भाषा दिवस, यूजीसी ने कब भारतीय भाषा दिवस मनाने का निर्देश दिया? 11 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाया जाए। क्वेश्चन कि कौन सा भारतीय क्रिकेटर दुनिया का नंबर वन टी ट्वेंटी बल्लेबाज बन गया? तो टी ट्वेंटी बल्लेबाज बन चुके हैं सूर्य कुमार यादव। कॉलिंस डिक्शनरी का word of the year, Collins dictionary का वर्ड ऑफ द ईयर किसे घोषित किया गया? परमा क्राइसिस, परमा क्राइसिस को घोषित किया गया। किस कंपनी ने भारत का पहला रिस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन प्राप्त किया? रिस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन प्राप्त किया वो है टाटा स्टील। टाटा स्टील यहाँ पे करेक्ट होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बनता है अगला प्रश्न ये है कि तमिलनाडु सरकार ने हर साल कब राजा राजचोल की जयंती मनाने की घोषणा की है? तो ये आपका 3 नवंबर बिल्कुल सही आंसर बनेगा। इजराइल के नए प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू बन चुके हैं। फिर से किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया गया? सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया गया गुजरात में। गुजरात में, ये ध्यान रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, इसका पीडीएफ जो होता है वो आपको Telegram पर मिलता है, तो Telegram को ज्वाइन करके रखिए, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। देखिए अगला प्रश्न क्या बनता है कि किस प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार को एजुथाचन पुरस्कार के लिए चुना गया है? एजुथाचन पुरस्कार के लिए चुना गया एस सेतु माधवन, सेतु माधवन, सेतु माधवन, ये ध्यान रखिएगा। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया? तो हरियाणा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ई उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड को लॉन्च किया है हरियाणा ने। कोप 27 में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किसने किया? तो पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने, भूपेंद्र यादव ने। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी मेले का शुभारंभ किया? लखपति दीदी मेले का शुभारंभ उत्तराखंड यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की प्रमुख एडटेक कंपनी बायजू ने किसे एजुकेशन फॉर ऑल पहल का ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो लियोनेल मेसी फुटबॉलर हैं, जो कि काफ़ी फेमस फुटबॉलर हैं। अगला प्रश्न कि किस राज्य की सरकार ने स्कूली छात्रों के लिए प्रतिदिन 10 मिनट योग, प्रतिदिन 10 मिनट योग अनिवार्य किया है? तो ये कर्नाटक बिल्कुल सही आंसर बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट वन की 5 नवंबर 2022 को किसे फ्रांसीसी सरकार द्वारा सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया अरुणा साईराम को। नेक्स्ट क्वेश्चन कि किस देश ने बाइडो उपग्रह नेविगेशन प्रणाली लॉन्च किया है? तो ये नाम से ही क्लियर हो गया कि आपका चाइना ही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि किस देश ने अपना पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाने के लिए अमेरिका को साझेदार बनाया? अपना पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाने के लिए अमेरिका को साझेदार बनाया पोलैंड। पोलैंड की राजधानी क्या होती है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि UIDAI ने यूजर्स के बेहतर अनुभव के लिए कौन सा चैटबॉट जो कि लॉन्च किया है? तो आधार मित्र नाम का चैटबॉट लॉन्च किया गया। अगला प्रश्न, 7 नवंबर 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? 7 नवंबर 2022 को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस टीम ने पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2022 जीती है? सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2022 जीती है मुंबई ने। किसे हराकर? हिमाचल प्रदेश को 3 विकेट से हरा करके जीता है। इसके बाद 15 नवंबर 2022 को शिक्षा मंत्रालय ने किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? शिक्षा मंत्रालय ने किस दिवस के रूप में? तो जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। 15 नवंबर को क्या होता है? झारखंड दिवस होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, सूचना अनुसार दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहाँ लगाई जाएगी? वैदिक घड़ी लगाई जाएगी उज्जैन में। Next question, rising sun water fest, rising sun water fest 2022 का समापन कहाँ हुआ? तो ये मेघालय में हुआ है, इसे याद रखिएगा, मेघालय में।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूचना अनुसार सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन किस आ, किस देश के राष्ट्रपति जो कि मुख्य अतिथि होंगे? तो जापान, सॉरी यार, गुयाना यहाँ पे करेक्ट होगा। गुयाना के जो राष्ट्रपति होंगे वो मुख्य अतिथि के रूप में होंगे। और इससे पहले वाली वीडियो में यानी अक्टूबर वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस 2023 में कहाँ पर आयोजन किया जाएगा, तो इंदौर में आयोजन करने की बात की गई है और प्रत्येक दो वर्ष पर आयोजन किया जाता है। तो दो हज़ार जो इक्कीस में हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? तो वो आपका नई दिल्ली में हुआ था, ठीक है, नई दिल्ली में हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सात नवंबर 2022 को किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए केंद्र सरकार का पुरस्कार जीता? ध्यान दीजिएगा, सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए केंद्र सरकार का पुरस्कार जीता है केरल, यहाँ पे करेक्ट आंसर है। प्रमोद भगत ने B W F para badminton championship में कौन सा पदक जीता? तो ये स्वर्ण पदक जीता। डायरेक्ट पूछा जाएगा कि प्रमोद भगत का संबंध किस खेल से है, तो ये बैडमिंटन से है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि विधि आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ऋतुराज अवस्थी। विधि आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में ऋतुराज अवस्थी को चुना गया। मालाबार एक्सरसाइज 2022 कहाँ शुरू हुआ? जापान में। मालाबार एक्सरसाइज 2022 कहाँ शुरू हुआ? जापान में शुरू हुआ है। 9 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस के रूप में मनाया गया, ये ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 9 नवंबर को किस राज्य की स्थापना दिवस के रूप में मनाया गया? 9 नवंबर को किस राज्य की स्थापना दिवस? तो उत्तराखंड। 2000 में इसकी स्थापना हुई थी। अन्नामलाई टाइगर रिजर्व ने हाथी दंतक ग्रहण योजना का अनावरण किया। ध्यान दीजिएगा, हाथी दंतक ग्रहण योजना का अनावरण किया तमिलनाडु ने, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व। किस राज्य सरकार ने पारंपरिक कला को पुनर्जीवित करने के लिए हस्तशिल्प नीति 2022, पारंपरिक कला को पुनर्जीवित करने के लिए हस्तशिल्प नीति 2022 शुरू की है? Rajasthan is the correct answer, Rajasthan correct होगा। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि कौन सी एरोस्पेस कंपनी भारत का पहला निजी तौर पर विकसित रॉकेट लॉन्च करेगी? तो Skyroot Aerospace, Skyroot Aerospace correct होगा। किस शहर ने पहली बार नगर पालिका बॉन्ड जारी किया? पहली बार नगर पालिका बॉन्ड जारी किया तो बड़ोदरा यहाँ पे सही आंसर होगा, बड़ोदरा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन, पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो ये वाराणसी में आयोजन किया गया। टी ट्वेंटी में 4000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये विराट कोहली करेक्ट होगा। 4000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं विराट कोहली। इसके बाद अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस प्रत्येक वर्ष ग्यारह नवंबर को मनाया जाता है। भारतीय सेना ने किस राज्य में वालोंग मेले का आयोजन किया है? वालोंग मेले का आयोजन हुआ है अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में। India agri business best state award किसे मिला है? तो हरियाणा को मिला है। India agri business best state award किसे मिला है? तो हरियाणा को मिला है। हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कहाँ पर बना? टसीगंग में, टसीगंग में। इसके बाद अगला है कि ग्यारह नवंबर 2022 को किस बैंक ने एमएसएमई के लिए मर्चेंट वन अकाउंट लॉन्च किया? तो कोटक महिंद्रा बैंक, ये ध्यान रखिएगा। अरुणा मिलर, अरुणा मिलर किस अमेरिकी राज्य के उपराज्यपाल का पद संभालने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बनी है, तो ये मैरीलैंड यहाँ पे करेक्ट होगा, अरुणा मिलर। ये नाम पूछा जा सकता है, घुमाकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये ध्यान रखिएगा अरुणा मिलर। 12 नवंबर को यहाँ पे क्वेश्चन ये बनेगा कि लोक सेवा प्रसारण दिवस कब मनाया गया? लोक सेवा प्रसारण दिवस 12 नवंबर को मनाया गया। इसके बाद अगला है कि भारत ने किस देश के साथ संस्कृति, वन्यजीव, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, ध्यान रखेंगे कि भारत ने किस देश के साथ संस्कृति, वन्यजीव और स्वास्थ्य के क्षेत्र में हस्ताक्षर किया है, तो ये कंबोडिया के साथ हस्ताक्षर किया है। कंबोडिया की राजधानी क्या होता है? नोम पेन, ठीक है, नोम पेन। नेक्स्ट वन है कि यूके के रॉयल ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किसे किया गया? तो वेंकी रामकृष्णन, वेंकी रामकृष्णन। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कैंपगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा statue of prosperity, statue of prosperity का अनावरण किया, तो ये बेंगलुरु में किया है। स्टैचू ऑफ प्रोस्पेरिटी का अनावरण बेंगलुरु में किया गया, किसके द्वारा? तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। अगला प्रश्न है कि बत्तीसवां और इकतीसवां बिहारी पुरस्कार, इकतीसवां पिछली बार है और बत्तीसवां इस बार का है। तो इकतीसवां जो मिला था मधु कांकरिया को मिला था और बत्तीसवां मिला है माधव हाडा को। माधव हाडा को कल की वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था, यानी कि अक्टूबर वाले वीडियो में भी हमने बात किया हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो श्रीलंका करेगा। वैश्विक उत्पादन में ध्यान रखेंगे कि वैश्विक उत्पादन में 41% के साथ बाजरा का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा बन गया? तो भारत बना है। और इससे पहले वाली वीडियो हमने देखा था इस्पात के बारे में कि भारत जो है वो दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश है, पहला चाइना है। नेक्स्ट वन है कि बॉलीवुड अभिनेता को ग्लोबल आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया, यानी कि किस बॉलीवुड अभिनेता को ग्लोबल आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया? शाहरुख खान। शाहरुख खान यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि गरीब पिछड़े वर्गों के आरक्षण को 77% तक बढ़ाने के लिए विधेयक पारित किया, यानी कि वो कौन सा राज्य जो गरीब पिछड़े वर्गों के आरक्षण को 77% तक के बढ़ाने के लिए विधेयक पारित किया, तो झारखंड यहाँ पे सही आंसर बनेगा, झारखंड। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस किस शहर में हरी झंडी दिखाई गई? दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस बेंगलुरु में जो कि हरी झंडी दिखाई दी गई। किस राज्य के कावेरी दक्षिण वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को सत्रहवें वन्यजीव अभ्यारण्य अधिसूचित किया गया? यानी किस राज्य के कावेरी दक्षिण वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को सत्रहवें वन्यजीव अभ्यारण्य अधिसूचित किया गया? तो तमिलनाडु करेक्ट होगा। आईसीसी यानी किसे हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो शिव नारायण चंद्रपाल, शिव नारायण चंद्रपाल करेक्ट होगा। इसके बाद आपको पता है मधुमेह दिवस मनाया जाता है चौदह नवंबर को, और यहाँ पे four star eat right station का प्रमाण पत्र मिला है भोपाल जो रेलवे स्टेशन है उसे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि चौदह नवंबर 2022 को Amur falcon festival, Amur falcon festival का सातवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? तो ये मणिपुर में आयोजन किया गया। भारत फ्रांस संयुक्त वायु अभ्यास जिसका नाम क्या है? गरुड़ सेवन, यानी कि गरुड़ का सातवां संस्करण हुआ इसलिए गरुड़ सेवन कहा जाता है।
कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो जोधपुर में संपन्न हुआ है। ध्यान रखेंगे जोधपुर में संपन्न हुआ है। भारत और फ्रांस की वायु अभ्यास है गरुड़। आसियान भारत मैत्री वर्ष के रूप में किस वर्ष को घोषित किया गया? 2022 को, यानी 2022 को आसियान भारत मैत्री वर्ष के रूप में घोषित किया गया। 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाने की घोषणा की गई है किसके द्वारा? शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। कौन सी कंपनी भारत के पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाएगी? तो रिलायंस यहाँ पे बनाएगी। सत्रहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो इंडोनेशिया के बाली में शुरू हुआ है, इंडोनेशिया के बाली में शुरू हुआ है। अगला प्रश्न है कि वागला महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो वागला महोत्सव जो कि मेघालय में मनाया गया, वागला महोत्सव। सूचना अनुसार किसे सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया जाएगा? तो सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया जाएगा, यहाँ पे नाम याद रखेंगे कार्लोस सौरा। कार्लोस सौरा जो कि स्पेनिश एक फिल्म निर्देशक हैं, इसे याद रखेंगे। अगला प्रश्न कि जलवायु परिवर्तन जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा? तो डेनमार्क शीर्ष स्थान पर और भारत का स्थान आठवां है। भारत का स्थान आठवां, डेनमार्क इसमें टॉप पर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न ये है कि किस राज्य सरकार ने पेसा कानून, किस राज्य ने पेसा कानून को लागू किया है? तो यहाँ पे सातवां राज्य बना है मध्य प्रदेश, जो कि पेसा कानून को लागू किया है। ठीक है, पेसा कानून। अगला प्रश्न बनता है कि 16 नवंबर 2022 को किस देश ने अपना पहला विली जीन किंग कप जीता है? तो देखिए विली जीन किंग कप को जीता है स्विट्जरलैंड ने। यहाँ से प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि विली जीन किंग कप को पहले किस नाम से जानते थे? Fed Cup. और ये किस खेल से संबंधित है? तो ये टेनिस, यानी कि महिला टेनिस से संबंधित है, ये नाम याद रखेंगे। नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अरविंद वीरमानी को नियुक्त किया गया, अरविंद वीरमानी। अगला प्रश्न है कि किसने चंद्रमा के लिए एक मिशन पर आर्टेमिस फर्स्ट रॉकेट लॉन्च किया है? तो नासा ने इसको लॉन्च किया है। सी सी ई सी राजीव कुमार जो है, राजीव कुमार को किस देश के चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया? तो नेपाल यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। उत्तराखंड हाईकोर्ट को नैनीताल से कहाँ जो कि शिफ्ट कर दिया गया? तो नैनीताल से इसको हल्द्वानी में शिफ्ट कर दिया गया, हल्द्वानी में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की है? बाजरा मिशन की शुरुआत की गई है असम के द्वारा, असम के मुख्यमंत्री के द्वारा। 2022 में कच्चे इस्पात का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? भारत है। पहला जो कि चीन है, अभी बस जस्ट मैंने आपको बताया। पूर्वोत्तर ओलंपिक खेलों के दूसरे संस्करण कहाँ पर होगा? जो कि शिलोंग में होगा, दूसरा संस्करण शिलोंग में होगा। पहला जो कि इसमें स्थान किसे मिला? तो पहला स्थान इसमें मिला है मणिपुर को, ध्यान रखिएगा, मतलब कि लगातार दूसरी बार मणिपुर यहाँ पे टॉप पे रहा। और इससे पहले जो हुआ था वो मणिपुर में ही आयोजन किया गया था, यानी पहला जो संस्करण था मणिपुर में हुआ था और उसमें भी प्रथम विजेता मणिपुर ही रहा। और इसमें भी शिलोंग में जो आयोजन हुआ तो पहला विजेता मणिपुर ही रहा। इसका तीसरा जो संस्करण होगा वो नागालैंड में आयोजन किया जाएगा, ये याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट होने के अठारह नवंबर 2022 को किस देश ने excellence in leadership in family planning award जीता है? तो ये भारत ने जीता है।
अगला प्रश्न कि डॉक्टर सी वी आनंद बोस को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया? तो पश्चिम बंगाल का नियुक्त किया गया राज्यपाल, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न है कि कैम्ब्रिज डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 किसे नियुक्त किया गया? होमर को नियुक्त किया गया। जबकि हमने यहाँ पे कॉलिंस डिक्शनरी को देखा था, परमा क्राइसिस को देखा था वो, जबकि यहाँ पे कैम्ब्रिज डिक्शनरी के अनुसार होमर होगा, ठीक है, होमर। अगला प्रश्न है कि विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? तो 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। आईओए की एथलीट कमीशन का अध्यक्ष किसे बनाया गया? यानी कि इंटरनेशनल जो ओलंपिक एसोसिएशन है इसका एथलीट कमीशन का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो मैरी कॉम को बनाया गया। नेक्स्ट वन है कि किस राज्य के वन विभाग ने भारत का पहला एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया? तो तमिलनाडु ने पेश किया, ऊपर में हमने देखा था इस क्वेश्चन को। भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर कौन बनी है? तो लॉन्स नायक मंजू। लॉन्स नायक मंजू भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर बनी हुई है। अगला प्रश्न कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अमर सरकार पोर्टल, अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया? तो त्रिपुरा यहाँ पे करेक्ट आंसर बन जाता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा डोनी पोलो एयरपोर्ट, डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन किया? तो ईटानगर यहाँ पे करेक्ट होगा। एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश। सबसे कम उम्र के विश्व नंबर वन एटीपी खिलाड़ी कौन बने हैं? तो कार्लोस अल्काराज, कार्लोस अल्काराज ये इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 20 नवंबर 2022 को APEC यानी कि एशियन पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन होता है, आर्थिक नेताओं की बैठक कहाँ पर हुई? तो बैंकॉक में। इसका मुख्यालय सिंगापुर में पड़ता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा 600 मेगावाट के कामेंग जल विद्युत परियोजना, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, कामेंग जल विद्युत परियोजना समर्पित किया तो अरुणाचल प्रदेश, कामेंग जल विद्युत परियोजना अरुणाचल प्रदेश। मनिका बत्रा ने एशिया कप टेबल टेनिस में कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक। अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है कि मनिका बत्रा का संबंध किस खेल से है, तो टेबल टेनिस है, ये ध्यान रखेंगे। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को कहाँ गार्ड ऑफ ऑनर मिला है? गार्ड ऑफ ऑनर मिला है तो पेरिस में मिला है, गार्ड ऑफ ऑनर पेरिस में मिला है। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजन होगा? तो ये आपका गोवा में आयोजन किया जाएगा। तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में आयोजन किया जाएगा। 2022 का गांधी मंडेला पुरस्कार, गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 किसे सम्मानित किया गया? दलाई लामा को। एकदम वीवीआई प्रश्न है कि गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 किसे मिला? दलाई लामा। और जेसीबी साहित्य पुरस्कार किसे मिला? तो खालिद जावेद को मिला है, खालिद जावेद को, ये नाम याद रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि किसने छठा एटीपी फाइनल्स खिताब जीता है? तो नोवाक जोकोविच ने जो है जीता है, नोवाक जोकोविच ने। किस देश ने हसोंग सेवेंटीन, हसोंग सेवेंटीन या फिर मॉन्स्टर मिसाइल लॉन्च किया है? उत्तर कोरिया ने मॉन्स्टर मिसाइल या फिर हसोंग सेवेंटीन का लॉन्च किया है। इसके बाद अगला है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा परियोजना, शिक्षा पुरस्कार योजना, शिक्षा पुरस्कार योजना शुरुआत की है? उड़ीसा के सरकार ने शुरू किया मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना।
खादी और ग्रामोदय आयोग के सीईओ के रूप में किसने पदभार संभाला, कार्यभार संभाला है? तो विनीत कुमार यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, Vineet Kumar. Next question, Jaipur foot USA का पहला वैश्विक मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया? दानिश मंजूर को। जयपुर फुट यूएसए का पहला वैश्विक मानवता पुरस्कार, मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया दानिश मंजूर को। भारत और किस देश की नौसेना के बीच नसीम अल बहार, नसीम अल बहार अभ्यास होता है, शुरू हुआ है? तो ये ओमान के बीच, भारत और ओमान के बीच नसीम अल बहार होता है। ठीक है, Indian film personality of the year, Indian film personality of the year 2022 से किसे चुना गया, सम्मानित किया गया? चिरंजीवी को। ठीक है, चिरंजीवी को सम्मानित किया गया। इसके बाद अगला प्रश्न बनता है कि भारतीय सेना के दक्षिणी पश्चिमी कमान द्वारा शत्रुनाश अभ्यास, शत्रुनाश अभ्यास का आयोजन कहाँ पर किया गया? राजस्थान में किया गया, राजस्थान में किया गया। किसे प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार, डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो रवि कुमार सागर को, रवि कुमार सागर को। अनामलाई टाइगर रिजर्व में कहाँ पर जो कि जंबो ट्रेल्स लॉन्च किया गया? जंबो ट्रेल्स ये कोयम्बटूर में लॉन्च किया गया, कोयम्बटूर में। भारत को उर्वरक का शीर्ष आपूर्तिकर्ता कौन सा देश बना? तो ये रूस बना है। भारत को उर्वरक का शीर्ष आपूर्तिकर्ता देश रूस बना है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत किस स्थान पर है? तो आठवें स्थान पर है, ऊपर में देखे थे शीर्ष स्थान पर डेनमार्क था। ठीक है, भारतीय वायुसेना ने एयर फेस्ट 2022 कहाँ आयोजन किया है? एयर फेस्ट 2022 का आयोजन नागपुर में किया है, नागपुर में किया है। इसके बाद अगला है कि 23 नवंबर 2022 को कतर ने किस देश के साथ दुनिया की सबसे लंबी गैस आपूर्ति डील, गैस आपूर्ति डील पर हस्ताक्षर किया? तो चाइना के साथ, कतर ने चाइना के साथ किया। यूरोपीय संसद ने किस देश को आतंकवाद प्रायोजक देश घोषित किया? यूरोपीय संसद ने किस देश को आतंकवाद प्रायोजक देश घोषित किया? तो रूस को घोषित किया। इसके बाद अगला प्रश्न है अरिटापट्टी, अरिटापट्टी और मीनाक्षीपुरम, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अरिटापट्टी और मीनाक्षीपुरम किस राज्य का पहला जैव विविधता विरासत, जैव विविधता विरासत स्थल बना है? तो ये आपका तमिलनाडु बन जाएगा। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि किस बैंक ने पहली, पहला स्टिकर आधारित debit card F I R S T A P first app कह सकते हैं, ऐप लॉन्च किया है? तो ये हमारा I D, I D F C first bank होगा, I D F C first bank होगा। अगला प्रश्न कि संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार से किसे नवाजा गया? संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार से पूर्णिमा देवी वर्मन को, पूर्णिमा देवी वर्मन, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, एकदम वीवीआई है। मूंगफली महोत्सव कडलेकाई, कडलेकाई परी से कहाँ शुरू हुआ है? तो ये कर्नाटक में शुरू हुआ है। मूंगफली महोत्सव कडलेकाई परी से जो कि स्टार्ट हुआ है कर्नाटक में। संगाई महोत्सव तो आपको पता ही है, संगाई महोत्सव मणिपुर में मनाया जाता है। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि कहाँ के उपराज्यपाल ने वार्षिक युवा महोत्सव, युवा उत्सव सोनजल 2022, सोनजल 2022 का उद्घाटन किया? Jammu Kashmir is the right answer. चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 25 नवंबर 2022 को फिक्की द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो राजेंद्र पवार को, जो कि फिक्की द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि 26 नवंबर 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? प्रत्येक वर्ष संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है 26 नवंबर को। गणतंत्र दिवस 2023 के मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं Abdel Fattah al Sisi, Abdel Fattah al Sisi मुख्य अतिथि के तौर पे रहेंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा हर घर गंगाजल परियोजना, हर घर गंगाजल परियोजना स्टार्ट किया, जिसका प्रथम चरण शुभारंभ किया राजगीर में। ये आने वाले Bssc के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जो हम बिहार Current Affairs में देखेंगे, तो बस आप अभी फिलहाल इसको पढ़िए। अगला प्रश्न है कि किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2022, हरिमो शक्ति 2022 शुरू हुआ तो भारत और मलेशिया के बीच शुरू हुआ। भारत ऑस्ट्रेलिया सैन्य अभ्यास ऑस्ट्रा हिंद 2022 का कहाँ शुरू हुआ? ऑस्ट्रा हिंद 2022 राजस्थान में शुरू हुआ। ऑस्ट्रेलिया को हराकर के पहला डेविस कप किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया को हराकर के पहला डेविस कप कनाडा ने जीता है, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला। सूचना अनुसार किस राज्य के, किस राज्य में स्वच्छता के मामले में इंदौर के तर्ज पर सफाई व्यवस्था का मसौदा तैयार किया गया? तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश होगा, क्योंकि हाल ही में जो स्वास्थ्य सर्वेक्षण जो सॉरी स्वच्छ सर्वेक्षण जो रिपोर्ट आया था उसमें भी लगातार छठवीं बार इंदौर टॉप पे रहा, तो उसी के मसौदा पर उत्तर प्रदेश ने भी ऐसा घोषणा किया है, मसौदा तैयार करने की बात कही गई है। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा ये बनता है, स्टेफनी फारपार्ट, स्टेफनी फ्रा, फ्रापार्ट जो है पुरुषों के फीफा वर्ल्ड कप में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला बनी है, कहाँ की? फ्रांस की है, ठीक है, फ्रांस की। भारत का पहला नाइट स्काई अभ्यारण्य कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो जम्मू कश्मीर में स्थापित किया जाएगा भारत का पहला नाइट स्काई अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में। इसके बाद अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि 30 नवंबर 2022 को सूचना अनुसार भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनेंगी? तो ये पीटी उषा, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष पीटी उषा बनेंगी। और बताइए कि इनके आत्मकथा का नाम क्या है, इनकी आत्मकथा जो इनका नाम क्या है, आत्मकथा का नाम क्या है। अगला प्रश्न जो कि आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि 30 नवंबर 2022 को घोषणा अनुसार द्विवार्षिक एयर शो एयर, एरो इंडिया 2023 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये बैंगलोर में आयोजित किया जाएगा। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपने इस वीडियो को एंड तक देख लिया है तो आपको नवंबर से संबंधित सारे Current Affairs अच्छे से कवर हो जाएंगे। और अब हम इसका एक मास्टर वीडियो भी तैयार करेंगे जहां से आपको जनवरी से लेकर के नवंबर तक के सारे Current Affairs एक साथ देखने को मिल जाएगा। इसका पीडीएफ यानी ये जो पीडीएफ होगा आपको Telegram पर मिलेगा और बाकी महीने का भी पीडीएफ आपको Telegram पर ही डाला गया, आप जा करके वहाँ से एक एक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.